कि नमस्कार साथियों हमारे वाइरल वीडियो इस्टेडी में आपस वागत है और आज हम आप लोगों के लिए लाए हैं आधूनी भारत की बहुत ही अच्छी महराथन यंसी आर्टी लेवल की और पूरा वीडियो देखें लास्ट तक बहुत अच्छा लगने वाला है और संपूर्ण आधूनी भारत की पूरी एक वीडियो है आपने अगर देख ली उसके अलावार किसी की देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और पूरा वीडियो जरूरत देखें धन्यवाद हिंदूस्तार, हिंदूस्तार से लाएा हिंदूस्तार, सोने की चिरिया हाहा, डॉलड़, डॉलड़, चौना, हिंदूस्तार भारत को सोने की चडिया जिस जमाने में कहते थे वो बहुत पुराना जमाना था अरब और इरान के व्यापारी भारत से व्यापार करते थे फिर वे माल लेकर योरप के देशों में जाते थे इन व्यापारियों से जब यॉरप वासी सोने की चडिया का हाल सुनते तो उनके मूँ में पानी आ जाता था लेकिन उन्हें भारत पहुँचने का रास्ता नहीं मालुम था आखिर एक दिन कुलम्बस नामक यात्री भारत की खोच के लिए निकला लेकिन अफसोस उसने पश्चिम का रास्ता पकड़ लिया और वो जा पहुँचा अमरीका बस लगभग इन्ही दिनों पुर्तगाल से भी एक यात्री सोने की चडिया खोचने चला था 22 मई 1498 को उसका जहाज माला बार्तच पर कालीकट पहुँचा उस जहाज का कप्तान था वासकूडिकामा अनेक मुसीबतों से जूजता हुआ वो भारत पहुँचा था उस समय कालीकट में सामुरी नाम के राजा का शासन था इतिहास में उसको जैमुरेन के नाम से भी कहा गया है वासकूडिकामा सामुरी के दर्बार में गया उसने सामुरी को कीमती भेट दी सामुरी ने वासकूडिकामा का स्वागत किया वासकोटी कामा ने सामुरी के राज्य में व्यापार करने की इजाज़त मांगी जो तुरंथ ही मिल गई दो ही साल बाद यानी पंधरा सु ईसवी में पुर्तगालियों ने काली कट में एक कोठी बना ली तीन साल बाद उन्होंने कोठी की कलेबंदी कर ली वहाँ अपने सिपाहे नियुक्त कर दिये बहाना ये था कि ये काम वो अपनी रक्षा के लिए कर रहे हैं वहाँ एक फौजी अफसर अल्बुकर्क को किलेदार बनाया गया दरसल ये पुर्तगालियों की एक चाल थी सन पंध्रा सुच्छे में उन्होंने गोवा से बंगाल तक अपना व्यापार फैला लिया सत्रवी शताब्दी के प्रारंभ में हेक्टर नामक एक जहाज अंग्रेज व्यापारियों को लेकर भारत की ओर बढ़ने लगा इन्होंने सन सोला सो में महरानी इलिजबेट से आग्या लेकर एक व्यापारिक कंपनी बनाई थी इस्ट इंडिया कंपनी इस हेक्टर जहाज के कप्तान हॉकिन्स ने जहांगीर के दरबार में पहुँचकर सबसे पहले घुटनों के बल छुपकर जमीन चूमी और बादशा के प्रदी अपना आदर प्रकट किया इसके बाद उसने इंग्लेंड के बादशा जेम्स प्रथम का पत्र जहांगीर को दिया जहांगीर ने अंग्रेजों को भारत में व्यापार करने की आग्या दे दी तब सन 1615 में इंग्लेंड के बादशा ने सर टॉमस रो को मुगल दरबार में अपना पहला राजदूद बना कर भेजा धीरे धीरे अंग्रेजों ने अपना व्यापार फैलाया उन्होंने वुर्टगालियों की जड़ें कमजोर की उनके जहाजों को लूटना शुरू कर दिया औरंग्जेप के समय में तो उन्होंने कोठियां भी कायम कर ली और अपनी हिफाज़त के लिए किलेबंदी भी कर ली इसी बीच भारत में फ्रांसीसी भी आये उन्होंने भी अपना व्यापार फैलाया और जड़ें जमानी शुरू कर दी उस समय उनका मुखिया था दुमास औरंग्जेप के मृत्यों के बाद मराठों ने करनाटक पर हमला किया फ्रांसीसी कमपनी के मुखिया ने अपने सिपाहियों के जरीए करनाटक के नवाप की मदद की मराठे हार गए करनाटक और दिल्ली के बाश्शा दोनों ने खुश होकर दुमास को नवाप की उपाधी दे दी दो हजार सवारों का स्तेनापती भी बना दिया सन 1741 में दुमास की जगा डूपले नामक फ्रांसीसी कमपनी का हाकिम बन गया ये बहुत चतुर सेनापती था दरसल डूपले पहला यॉरप वासी था जिसके मन में भारत में यॉरपिय सामराच्चे कायम करने की बात आई डूपले ने उस समय के भारत की दो कमजोरियों का फाइदा उठाया एक तो ये कि यहां के देशी राजा नवाब आपस में लड़ रहे थे दूसरे ये कि उस समय राश्ट्रियता की भावना लोग भूल गए थे डूपले ने इसी फूट का फाइदा उठाया अंग्रेजों ने भी इस नीती का फाइदा उठाया उन्होंने न सिर्फ फ्रांसिस्यों को कमजोर किया बल्कि देशी राजाओं को लड़ाने और फिर उनमें से किसी एक की मदद करने की नीती अपनाई बाद में उस मदद लेने वाले राजा को भी उन्होंने अपने प्रभाव में ले लिया अब देखिए बंगाल में क्या हुआ ये बात है सत्रा सु पच्पन की उस समय बंगाल में नवाब अली वर्दी खां का शासन था अंग्रेजों ने अमी चंद नामक व्यापारी से मिलकर बंगाल पर हमला करने की तैयारी की लेकिन बंगाल के शासक अली वर्दी खां ने उनकी एक भी चालना चलने थी लेकिन अली वर्दी खां पूड़ा हो चुका था उसने एक दिन अपने नवासे सिराजुदौला को अपने पास बुलाया सिराजुदौला उस समय 24 परसका था और वही अली वर्दी खां का उत्राधिकारी भी था अली वर्दी खां ने सिराजुदौला से कहा बेटे मुल्क के अंदा यूरूपियन ओमों की ताकत पर नजर दखना फ्यासतों की खेलों चगणों के बहाने इन लोगों ने मुगल शेहनशाह का मुल्क और शेहनशाह की रियाया का धन माल चीद कर आपस में बाच लिया है इन तीनों यूरूपियन ओमों को एक साथ कमजूर करने का ख्याल ना करना अंदिसों की ताकत पर करनी है मेरे बेटे उन्हें किले बनाने या फौजों को रखने की इजाज़त ना देना अगर तुमने ये गल्टी की तो मुल्क तुमारे हाथ से निकल जाएगा अली वर्दी खां की मृत्यू दस अप्रेल 1756 को हुई और सिराजु दौला अपने नाना की गद्दी पर बैठा प्लासी की लड़ाई में अंग्रेजों के जीत से भारत में ब्रिजिश शासन की नीव पड़ गई इस जीत में सेनपती मीर जाफर की बड़ी महत्वपून भूमी का थी जिसने अपने मालिक सिराजु दौला के साथ विश्वास खात किया था अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बना दिया और मुर्शिदाबाद में सिराजु दौला के तख्त पर वो बड़ी शान से बैच गया इसके बदले मीर जाफर ने कमपनी को 24 परगने की जागिरदारी सौप दी लेकिन मीर जाफर अपनी गद्धी पर एक दिन भी चैन से न बैच सका वो एक कमजोर आयोग्य और ना समझ शासक सिद्ध हुआ वो अंग्रेजों के हाथों की कचपुतली बन कर रह गया क्लाइफ की इच्छा के खिलाफ वो कोई काम नहीं कर सकता था अंग्रेजों की बढ़ती हुई जात्तियों से तंग आकर मीर जाफर ने अपने नौजवान दामाद मीर कासिम को कलकत्ते भीजा ताकि वो अंग्रेजों से बाच्चीत करे और उनका दबाफ कुछ कम हो जाए लेकिन अंग्रेजों ने नई चाल जली और मीर कासिम को अपनी और मिला लिया ये तै किया गया कि मीर कासिम को वजीर बना कर उसे तमाम अधिकार दे दिये जाएं और मीर जाफर को खर्च के लिए कुछ रकम बत और पेंशन दे दी जाएं 20 अक्टूबर 1760 को सूरच निकलने से पहले मीर जाफर का महल अंग्रेजों की फोजों ने खेद लिया मीर जाफर को जब अंग्रेजों की नई चाल का पता चला तो वो किस तरह परिशान हुआ इसका एक चित्र अंग्रेज इतिहासकार कर्नल मालसन के शब्दों में उस सुभा को बूरे नवाब को उस दिन की अवश्य याद होगी जब उसने प्लासी के मैदान में अंग्रेजों का साथ दिया था और अपने मालिक पता रिश्टेदार सिराजु दौला के साथ विश्वास खात किया था मीर जाफर अवश्य इस समय सूचता होगा कि यदि प्लासी में मैं अपने उस बालक रिश्टेदार के साथ वफादार रहा होता जिसने अत्यंत हस्रत भरे शब्दों में मुझसे अपनी पगड़ी की लाज रखने की प्रार्थना की थी तो मेरी हालत कितने अच्छी होती जिस सत्ता को मैंने इतने नीच और खलत तरीके से प्राप्त किया था उससे मुझे क्या फैदा पहुँचा वे लोग जिनके हाथ मैंने अपना मुल्क बेचा था आज वे मुझे डरा रहे हैं जो गुस्ताख विदेशी प्लासी से अब तक मुझे पर हुक्म चलाते रहे और जो अब मुझे गद्दी से उतारने की धंकी दे रहे हैं यदि प्लासी में मैंने उनके नाश की वज़े बनने का यश प्राप्त कर लिया होता तो इस समय मेरे हाथों में असली हुकुमत होती मेरा नाम इज़द से लिया जाता और मेरा मुल्क बच गया होता आखिर मीर जाफर को अंग्रेजों के सामने खुचने टिकने पड़े और अंग्रेजों की मीव और मस्बूत होने लगी उन्होंने मीर कासिम से बंगाल के तीन जिले और लिलिये साथ ही तीन करोड रुपे का सोना आधि वसूल किया सन 1769 में दिल्ली की गद्धी पर मुगल बाश्शा शाह आलम बैठा अंग्रेजों ने अपनी चालों से शाहालन को अपनी ओर मिलाने की कोशिश शुरू कर दी उस समय सारे भारत पर अपनी हुकूमत जमा लेने के लिए अफगानों, मराठों और अंग्रेजों की बीच तिकोना संखश शुरू हो चुका था देश को विरेशी सत्ता के चंगुल से बचाने का उस समय एक ही उपाय था कि सभी देशवासी किसी एक शक्ति के मित्रत्व में संगठित हो जाते वो शक्ति थी मोगल समराठ किन्तु इसी बीच यानि 6 जनवरी 1701 को पानी पत के मैदान में अफगानिस्तान के शासक एहमद शा अब्दाली और मराठों की सेना के बीच घमासान लिद्ध हुआ मराठे तो हार गए पर अब्दाली को भी जीत के बावजूद काफी नुकसान उठाना पड़ा वो अफगानिस्तान लोट गया और इधर मराठे कमजूर हो गए बच रहे केवल अंग्रेज जिन्होंने अपना प्रभाव पढ़ाना शुरू कर दिया मुगल बाश्शा शाह आलम को 26 लाख रुपया देने का वादा करके इस बात के लिए मजबूर किया गया कि वो बंगाल, बिहार और उडिसा की दीवानी इस्ट इंडिया कमपनी को सौपतें मचपूर होकर शाह आलम ने अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उडिसा की दीवानी सौपती जिसका मतलब ये था कि माल गुजारी वसूल करने और दीवानी के मामले मिप्टाने का अधिकार अंग्रेजों को मिल गया सन 1765 से 1772 तक बंगाल में अंग्रेजों का ये शासन इतना भयानत था कि उसने बंगाल को चूस कर कंकाल बना दिया सारे बंगाल में तबाही, गरीबी, भुकमरी और अकाल फैल गए चारों और मौत नजर आने लगी सन 1772 में वारन हेस्टिंग्स कम्पनी का गवर्नर बन कर कलकत्ता आया इतिहासकार कहते हैं कि क्लाइफ में देश में अंग्रेजी राज की जो बुनियाद रखी थी वारन हेस्टिंग्स ने उसे और भी पक्का किया उसके सामने एक ही बात थी चाहे इमानदारी से हो या बेइमानी से जैसे भी हो जल्दी से जल्दी भारत की अधिक से अधिक दौलत को इंग्लिन भेश दिया जाए अब आईए महराष्ट की ओर चले इस्ट इंडिया कम्पनी की बढ़ती हुई ताकत और सत्ता के लिए मराठों की ताकत आँख का काटा बनी हुई थी इसलिए अंग्रेजों में एक चाल खेली उस समय पेश्वा की गदी पर रगुनात राओ बैठा हुआ था क्योंकि गदी का असली मालिक उसका भतीजा नारायन राओ अभी नाबालिख था अंग्रेजों ने रगुनात राओ को युद्ध का जूठा भय दिखा कर अपनी योर मिला लिया इस तरह मराठा दर्बार में उनका आना जाना शुरू हो गया किन्तु पेश्वा के दर्बार में उन दिनों एक बहुत दूर दर्शी और चतुर व्यक्ति मौजूद था जो अंग्रेजों की सारी चालों को समझ रहा था वो व्यक्ति था नानाफर नवीस वो समझ रहा था कि रागोबा मराठा सामराज्जी की नीव कमजोर कर रहा है पर रागोबा ने उसकी बात नहीं मानी तीस अगस्त सत्रा सुत्यहत्तर को रागोबा ने पेशवार नारायन राउ की हध्या करवा दी इस साज़िष में अंग्रेजों का पूरा-पूरा हाथ था रागोबा अंग्रेजों की हाथ की कट्पुत्ली बन चुका था नाना फर्ण वीस ने मराठा राज्जे को अंग्रेजों के चंगन से बचाने की भर्सिक कोशिश की इतिहास कर कहते हैं के नाना फर्णवीस ने करनाटक के वीर हैदर अली से मिलकर जिस तरह अंग्रेजों की चालों को नाकाम करने की कोशिश की थी उसमें अगर उसे सफलता मिल जाती तो उस समय देश से विदेशी सत्ता का अंथ हो गया होता किन्तु अपने ही लोगों ने उसे धोखा दिया करनाटक के दो वीरों की कहानी भारतिये स्वतंतृता संग्राम के इतिहास में बड़े सम्मान से लिखी कई है ये वीर थे हैदर अली और उसका बेटा टीपू सिल्तान हैदर अली एक मामूली फकीर का बेटा था हैदर अली ने बश्पन से ही घुरसवारी, निशानाबाजी, हथियार चलाना और लड़ाई के तौर तरीके सीख लिये थे बड़ा होकर हैदर अली मैसूर की फोच में भरती हो गया हैदर अली की वीर्ता और साहस ने कुछ ही समय में उसे मैसूर का प्रधान सेनपती बना दिया उस समय रियासत का प्रधान मंत्री एक मराथा सरदार खांडे राव था उसने मराथों से चुपचाप मिलकर मैसूर पर हमला करवा दिया इस युद्ध में हैदर अली ने विजय पाई और खांडे राव के विश्वास खात का सब को पता चल गया मैसूर के महराजा ने प्रधान होकर हैदर अली को अपना प्रधान मंत्री बना लिया उधर अंग्रेस भला ये कैसे के सहिन कर सकते थे कि हैदर अली की ताकत बढ़े उन्होंने हैदर अली से छेड़ चाड़ करनी शुरू कर दी करनाटक के कई किले खाली करवाए गए और उन्हीं जीत लिया गया हैदर अली के बेटे फटे अली टीपू की उम्र उस समय अठारा वर्ष की थी तब भी अपने पिता के साथ युद्ध के मैदान में वो मौजूद रहता था करनाटक को अंग्रेजों से खाली कराने और उस पर अधिकार करने के बाद हैदर अली ने टीपू को पाँच हजार से canciónकों के साथ मदरास की उर भीजा जहां अंग्रेजों का जमाफ था टीपू ने मदरास के किले से पाँच मिल दूर सेंट टॉमस की पहाड़ी पर पब्जा कर लिया और आसपास के अंग्रेजी इलाके को अपने अधीन कर लिया इसके बाद कुछी दिनों बाद हैदर अली भी अपनी सेना लेकर मदरास की ओर बढ़ा मदरास में अंग्रेजों का क्या हाल हुआ इसका रोचक विवरण एक फ्रांसीसी इतिहासकार में प्रस्तित किया है वो लिखता है मदरास विजय के अफसर पर हैदर ने अंग्रेजों से कह कर मदरास के सेन्ट जॉज के किले के सदर फाटक पर एक चित्र बनवाया जिसमें हैदर एक शामियाने के नीचे तोप्यों के धेर पर बैठा है पीछे की ओर सेन्ट जॉज का किला है जिसकी फसील पर गवर्नर और उसके अंग्रेज साथी घुटनों के बल बैठे हुए हैदर की ओर अपने हाथ बढ़ा रहे है अंग्रेज दूत, डूपले और गोश्यार हैदर के सामने जमीन पर घुटने टेके बैठे हैं डूपले की नाक की जगे हाथी की सी सूंट बनी हुई है हैदर उसकी सूंट को पकड़े हुए है जिसमें से अशर्फियां खनाखन गिर रही है दूसरी और पराजित अंग्रेज सिनापती जनल स्मित संधी पत्र हाथ में लिये हुए अपने हाथ से अपनी तलवार के दो टुकड़े कर रहा है अंग्रेजों की इस हार का असर ये हुआ कि इंग्लिन में इस्ट इंडिया कंपनी के हिस्सूं की दर गिर कर 40 प्रतिशत रह गई हैदर और टीपू की विज़े की खबरें पहुँचते ही इंग्लंड में कंपनी की साख गिरने लगी इसके बाद हैदर अली ने नानाफर नवीज के साथ मिलकर जिस तरह अंग्रेजों को मात दी थी उससे अंग्रेज घबरा उठे थे लेकिन 6 दिसंबर 1782 की रात को हैदर अली की अचानक मृत्ति हो गई जिससे नानाफर नवीज की सारी आशाएं चूर चूर हो गए जबकि अंग्रेजों के लिए हैदर अली की बृत्तिव वर्दान साबित हुई हैदर अली के बाद उसका बेटा टीपू सुल्तान करनाटक का शासक बना अंग्रेजों ने उसे भी चैन से न बैठने दिया उसको बदनाम किया उसके साथ धोखा किया और उसे युद्ध में उलजाय रखा लेकिन टीपू भी अंग्रेजों के लिए बड़ी दहशत था अंग्रेज उसके नाम से खौफ खाते थे किंट्वंत में वो भी अपने ही लोगों के विश्वास खात का शिकार हुआ अपनी अंतिम सांस तक वो बहुत बहादुरी से लड़ा वो कहा करता था दो दिन शेर की तरह जीना जादा अच्छा है बजाए दो सो वर्ष भेड की तरह जीने के श्रीरंग पट्टम स्थित टीपू के कबर आज भी उसके साहस और वीरता के गुणगाती है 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 de londbernkell के बाश्चा शाया आलम के समय तक अंग्रेज अपनी वा बाश्चा की प्रजा कहा करते थे me गवजनर जन्नल की मुहर पर भी डिली संभांठ का विशेश सेवक शब्द लिखे रहते थें जब भी कोई अंग्रेज अफसर चाहे वो गवजनर जन्नल ही क्यों नहूं शाह आलम के दर्वार में जाता था तो अदब के साथ खड़ा होता था और उन्हें भेंच देता था सन 1785 में महराजा माधोराव सिंधिया ने दिल्ली पर अपना प्रभाव जमा लिया था मुघल समराट के सारे अधिकार माधोराव सिंधिया के पास आ गए थे और इसके बदले शाह आलम को केवल 6 लाख रुपया सालाना दिये जाने लगे शाह आलम सिंधिया परिवार के वैवार से कितना खुश था इसका परिचय समराट की एक कविता से मिलता है जिसका अर्थ है माधुजी सिंधिया जो मेरे जिगर का टुकडा और मेरा बेटा है मेरे दुखों को दूर करने में लगा हुआ है कमपनी के जर्नल माक्विस विलिज ली ने फूट डाल कर अपना काम निकालने की नीती में अब तक काफी सफलता पाई थी यहाँ भी उसने यही किया मुगल बाश्शा शाह आलम को उसने मराठों के खिलाफ भड़काया और इस तरहा दिल्ली मराठों से खाली हो गए अधिये 12 लाख रुपए सालाना दिये जाने लगे अधर अवथ में अंग्रेजों ने नवाब वजीर अली को कैद करके बनारस भीज दिया और उसकी जगा साधत अली को नवाब बना दिया साधत अली और अंग्रेजों के बीच चिर्स थाई दोस्ती की संधी लिखी तई लेकिन जल्दी ही अंग्रेजों का दबाव बढ़ने लगा साधत अली के सभी अधिकार और आमदनें के जरिये छीने जाने लगे नवाब साधत अली ने कमपने के रेजिजिटन्ट मिस्टर स्टॉक के जरिये जरिये जैनल वेलिसली को एक पत्र भेजा जिसमें कहा गया था कि कमपने सरकार अपनी ही शर्दों को तोड़ रही है लेकिन वेलिसली ने कहा नवाब का ये खत इतने गुस्ताखी बरे शब्दों में लिखा हुआ है कि मैं इसे लेने से इंकार करता हूँ ये खत नवाब को वापस कर दिया जाए और अगर नवाब ने फिर भी इसी तरह अंग्रेश सरकार की इंसाफ पसंदी और इमांदारी पर शक जाहर किया तो उसे सजा दी जाएगी अंग्रेश चाहते थे कि किसी तरह वराच्छों को कमजोर कर दिया जाए महराजा दौलत राव सिंधिया और जस्वन्त राव होल कर दो ऐसे वीर थे जो उनकी आँख का काटा बने हुए थे अंग्रेशों ने जब इन दोनों के खिलाफ चाले चली तो ये दोनों एक हो गए इस पर अंग्रेश खबरा गए उन्होंने पहले दौलत राव सिंधिया से संथी की और तापती और चंबल के बीच में सिंधिया ने जो इलाका जीता था वो उनका ही मान लिया गया चंबल नदी महराज सिंधिया के राज्य की सीमा मान ली गई इसी तरह जस्वंत्राव होलकर से भी संथी कर ली गई ताप्ती और गोदावरी के दक्षन का सारा इलाका होलकर को वापस दे दिया गया दक्षन भारत में एक वीर जाती थी पिंडारी अंग्रेज इतिहास लेखकों ने वीर पिंडारीयों के चरित्र पर अनेक जूटे इलजाम लगाए और हुने डाकू और लुटेरा कहकर बदनाम किया है लेकिन सच्चाई ये है कि पिंडारी दक्षन भारत की एक पठान जाती थी पिंडारी दक्षन भारत के राजाओं के सेवा में सवार हुआ करते थे इनके पास अपने घोड़े होते थे नसरु खाँ पिंडारी शिवाजी का एक विश्वस्त जमादार था होलकर और सिंधिया की सेनाओं में भी हजारों पिंडारी युधा और सरदार मौजूद थे हीरा खाँ पिंडारी और बुरान खाँ पिंडारी माधोजी सिंधिया के दोविश्वस्त और युग्य सेनापती थे दौलत राव सिंधिया की सेना में भी सरदार्श चीतु खां और करीम खां पिंडारी थे जिन्हें नवाप की उपाधी मिली हुई थी होलकर राज्य में रहने वाले पिंडारी होलकर शाही और सिंधिया के राज्य में रहने वाले सिंधिया शाही कहलाते थे लॉट हेस्टिंग्स ने मराचों की ताकत को कम करने के लिए पिंडारियों को नश्ट करने का निर्ने लिया अंग्रेजों ने उन्हें लुटेरा और डाकू कहा उनमें फूट फैला दी और इस तरह आपसी जगड़ों में उल्चा कर उन्हें खत्म कर दिया गया दिल्ली में शाह आलम की मृत्यू के बाद उसका बेटा अकपर शाह गड़ी पर बैठा पर जैसी की अंग्रेजों की नीती थी उन्होंने उस से जो वादे किये थे उन्हें पूरा करने से वे मुकर गए अकपर शाह ने अपनी शिकायतों को इंग्लेंड के दर्बार में पहुचाने के लिए राजा राम मोहनरोय को भेजा पर वहाँ उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई अंग्रेजों का प्रभाव बराबर बढ़ रहा था कम्पनी ने माक्वेस अफ हेस्टिंग्स को कम्पनी का गवर्नर जर्नल नियुक्त किया उसने अपना पद संभालने के बाद एक नया काम शुरू किया भारत के उध्योग धंदों को नश्ट करना और भारत के धन से इंग्लिस्तान के उध्योग धंदों को बढ़ाना उद्योग धंदों का नाश किया जाए भारत की भयंकर दरिद्रता और गरीबी की कहानी यहीं से शुरू होती है सूरत में बनने वाले कपड़े और जुलाहों के साथ क्या होता था उसका हाल एक अंग्रेज लेखक रिचर्ड्स ने लिखा है अक्टों एक कपड़ा सिर्फ हमको बेचेगा कंपड़ी का रेजिदेंट वैपारी यही इसको खर देगा हम इसके जो कीमट देगा वेट में लेना पड़ेगा नहीं हम तुमको नहीं बेचेंगे इस कपड़े के हमको बहुत आम मिलते है क्या बहुत गरद कि झाने तरह के जुलाहूं ने अपना पेशा छोड़ा पर उन्हीं पесьशा चूड़नेसे भी रूका जाता था तो बंगाई में भी इसी तरह के जुलम जुलाहों पर हो रहे थे मगर वे उतना काम नहीं कर पाते थे जितना कमपनी के गुमाशते जबरदस्ती उन पर मर देते थे इसलिए उनका माल असबाब लेकर भी उसी जगा निलाम कर दिया जाता था कच्चे रेशम के धागे लपेटने वालों पर इतना जुलम किया जाता था कि कई जुलाहों ने उन जुलमों से तंग आकर हाथों के अंगूठे तक काट दिये जिससे रेशम का धागा ना बनाना पड़े धीरे धीरे भारत का कागस उद्द्योग, चीनी उद्द्योग, भारतीय जहाजरानी, लोहा उद्द्योग आदी सभी नश्ट कर दिये गए इस्ट इंडिया कंपनी और अंग्रेज सरकार की कोशिशों का ये फल निकला कि भारत संसार का एक गरीब देश बन गया भारत के प्राचीन उद्द्योग केवल इतिहास की बात बन कर रह गए लॉट हेस्टिंग्स ने जहां भारत के उद्द्योग नश्ट किये दौलत को लूटा वहीं ब्रिटिश सामराज्य बढ़ाने की उसकी भूग भी बराबर बढ़ रही थी वो मराठों की ताकत को खत्म करने के लिए आगे बढ़ा उस समय पूना में बाजी राव पेश्वा का शासन था अंग्रेजों ने दोस्ती के नाम पर उससे धोखा किया और युद्ध का बहाना ढूनने लगे तीस अक्टूबर 1817 को अंग्रेजों की सेना ने पूना के पास टेरा डाल दिया मराठों ने समझ लिया था कि अंग्रेज अब तक दोस्ती की जो बातें कर रहे थे वे सब जूट थी वे तो युद्ध ही करना चाहते हैं बापू गोखले पेश्वा की सेना के प्रधान सेना पती थे वे एक अत्यंत देशभक्त युद्ध कुशल और वीर सेना पती थे पाच नवंबर 1817 को खड़की के पास मराठों और अंग्रेजों की सेनाओं के बीच युद्ध शुरू हुआ लेकिन बाला जी पंतनात और यश्वंत राओ घोर पड़े जैसे विश्वाज खातियों के सामने बापू गोखले की सिना कहा टिकने वाली थी बापू गोखले अंत समय तक अंग्रेजों से मुकाबला करते रहे और वीर गती को प्राप्त हुए अंग्रेज जानते थे कि मराठ्य सरदार इतनी जल्दी पेश्वा के शासन का अंत नहीं होने देंगे इसलिए उन्होंने बाजी राओ के खिलाफ एक और चाल चली सतारा के नाबालिक राजा प्रताप सिंग की मा को उन्होंने वादा किया कि पूरे मराठ्य सामराज्य के वास्तविक अधिकारी के रूप में उसने ऐलान जारी कर दिया है सुनो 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 स्रीवाजी महराज के वंकसच स्टारा के राजा प्रताप सिंग के ऐलान सुनो अंग्रेज हमारा दोस्त है बाजी राओ पेश्वा से कोई किसी तरह का संबनत ना रखे और आम और खास का फर्ज है किस लडाई में उन्ग्रेजों की मदद करे इस ऐलान से बाजी राओ पेश्वा की स्थिती काफी कमजोर हो गई उसने मजबूर होकर अंग्रेजों की आधिन दास्मिकार कर ली दिल्ली में समराच अकबर शाह ने बहुत कोशिश की कि उसको खर्च की रकमजादा दी जाए लेकिन अंग्रेज उसे इसके बदले नीचा दिखाने की कोशिश करते रहे वे अकबर शाह का अपमान करने लगे इससे अकबर शाह और उसके साथियों में अंग्रेजों के लिए नफरत बढ़ने लगी सन अठाला सो सैंटीस में अकबर शाह की मृत्ती हो गई उसका बेटा बहादुर शाह अपने पिता के सिंगासन पर बैठा समराथ बहादुर शाह ने भी अपने खर्श की रखम को बढ़ाना चाहा लेकिन उसे जवाब मिला अगर आप अपने बचे खुचे अधिकार कमपनी को सौप दे तो आपके खर्श की रखम बढ़ा दी जाएगी लेकिन बहादुर शाह ने इसे नहीं माना इससे जहां बहादुर शाह के दिल में अंग्रेजों के प्रती नफरत बढ़ी वहीं अंग्रेज इस कोशिश में लग गए कि किसी तरह दिल्ली की बादशाहत कोई क्यों न खत्म कर दिया जाए बहादुर शाह ने ये भी चाहा कि बेगम जीनत महल के पुत्र जमाबख्त को युवराज नियुक्त कर दिया जाए बेगम जीनत महल एक योग के बेगम थी उनमें संगटन शक्ती बड़ी जबरदस थी इसलिए अंग्रेज उन से घबराते थे और उनकी कोई बात मानने के लिए तयार न थे जाहिर है कि बेगम जीनत महल के शहजादे जमाबख्त को वो कैसे युवराज बनने देते बाच्शा बहादुर्शा ने अपने शहजादों के दस्तखतों से अंग्रेजों को खत भिजवाया कि वे चाहते हैं कि शहजादे जमाबख्त को युवराज बना दिया जाए इस पर अंग्रेजों ने एक नई चाल खेली उन्होंने एक शहजादे मिर्जा कोयाश को अपनी ओर मिला लिया उससे ये समझाता कर लिया कि उसे केवल शहजादा कहा जाएगा वो दिल्ली का किला खाली कर देगा और सिर्फ 15,000 रुपए मासिक पेंशन लेगा अंग्रेजों ने सन 1856 में बहादुर शाह को भेट और नजर देना बंद कर दिया उन्होंने गवर्ना जनरल की मोहर पर से दिल्ली समराट का विशेश सेवक शब्द निकाल दिये बाश्या की खुले आम उपेक्षा होने लगी कमपनी का जो सिक्का बाश्या के नाम पर ढ़ाला जाता था वो भी बंद कर दिया गया बहादुर शाह के साथ होने वाले इस दुर्वैवार का फल ये हुआ कि बहादुर शाह और दिल्ली के जनता में वित्रो के चिंगारी भड़क उठी इसी चिंगारी ने 1857 में ज्वालाओं का रूप ले लिया था 1857 जबकि भारतिय स्वतंत्रता संग्राम शुरू हुआ लेकिन ये संग्राम किसी एक खटना का परिणाम न था बलकि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के बढ़तेवे प्रफाव और अंग्रेजों द्वारा किये जा रहे जुल्मों का फल था एक और दिल्ली के संब्राच बहादुर्शा सफर के मन में अंग्रेजों के प्रती खोर भ्रणा बैट चुकी थी तो दूसरी तरफ वो हर समय इसी चिंता में जूबे रहने लगे कि किस प्रकार मुल्क से अंग्रेजों को निकाला जाए उधर अवत में नवाब वाजिद अलिशा का शासन समाप्त करने के लिए अंग्रेजों ने वाजिद अलिशा को बहुत बदनाम किया सच तो यह है कि वाजिद अलिशाने कद्दी पर बैठते ही सेना को सुधारने के लिए बड़े कड़े नियम बनाए थे वे रोज सवेरे अपनी सेना से कवायत करवाते थे और खुद भी घोड़े पर मौजूद रहते थे कमपनी के अफसरों को नवाब की हरकते भला कैसे पसंद आती? लॉट डलहाउजी की आग्या से लखनव का रेजिजेंट आउटरम वाजी दली शाह से मिलने आया है नवाब साहब कमपनी के गवर्नर जनरल लॉट डलहाउजी चाहते हैं कि आप इस कागरश पर दश्टखत कर देंगे क्या लिखा है इसमें? आप खुच पढ़ दीजी मैं वाजी दली शाह खुशी से अपनी सल्पनत कमपनी को देने के लिए प्राजी हूँ? नहीं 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 अरगस नहीं आपका भलाई इसी महरे कि आप दश्टखत कर दें कमपनी सरकार से जगड़ा करना अच्छा नहीं ले जाए इसे और कमपनी सरकार को हमारा फैसला सुनाती चीए तीन दिन बाद कमपनी की सेना लखनव के महल में जबरदस्ती खुस गई महलों को लूटा गया बेगबो का अपमान किया गया वाजिद अली शाह को कैद करके कलकत्ते भेश दिया गया और पूरे अवत पर कमपनी का कबजा हो गया लोट डलहाउसी की अपहरन नीती ने भी 1857 की क्रांती के बीच पोई थे डलहाउसी ने भारतीय नरेशों पर ये पाबंदी लगाई थी कि अगर उनके अपना पुत्र न हो तो वे कमपनी की मन्जूरी के बिना किसी को गोद लेकर राच्चे का उत्र अधिकारी नहीं बना सकती अपनी इस नीती के जरिये डलहाउसी ने किसी न किसी बहाने से बहुत से रियासतों को कमपनी के अधिकार में ले लिया था सतारा, पंजाब, नागपुर, सिक्किम, संबलपुर आधी रियासते इसी तरह ली गई किन्तु सबसे विस्फोटक स्थिती उत्पन हुई जासी में जासी के राजा गंगादर राओ की मृत्यू 21 नवंबर 1853 को हुई मृत्यू से पहले उन्होंने अपने ही कुल के एक बालक दामोदर राओ को गूद लिया था और कमपनी को इसकी सूचना दी थी लेकिन लोड डलहाउसी तो जासी को हडपना चाहता था 13 मार्च 1854 को एक एलान द्वारा जासी की रियासत जबरदस्ती कमपनी के राज में मिला ली गई जासी की रानी लक्षमी बाई ने डलहाउसी के आदेश का कड़ा विरोध किया उधर दक्षण में पेश्वा बाजी राओ के गोदलिये पुत्र नाना सहाब के साथ भी कमपनी सरकार कुछ कम अन्यायना कर रही थी इससे नाना सहाब के दिल में अंग्रेजों के लिए ख्रणा पैदा हो गई 1857 की स्वतंत्रता करांती का एक कारण ये भी था कि अंग्रेजों ने भारतियों के धार्मित मामलों में हस्तक शेप करके लोगों को अपने खिलाफ कर लिया था इससे चारों और असंतोश फैल चुका था देश के तमाव वीर नेता वित्रोह के लिए तयार थे जासी की रानी लक्ष्मी बाई, तात्या टोपे, बिहार केसरी बाबू कुवर सिंग, नाना साहब पेश्वा सभी के दिल में क्रांती की आग सुलक चुकी थी बहादुर्शा जफर ने देश के इन तमाम लोगों से संपर्क किया और क्रांती के लिए उन्हें तयार किया उधर बिठूर में नाना साहब के सलहकार अजीमुला खा ने क्रांती के लिए एक गुप्त संगठन बनाया और इस तरह दिल्ली के बादशा बहादुर्शा जफर के छंडे के नीचे मिलकर विद्रोह करने का निश्चे किया इस विशाल गुप्त संगठन के लिए धन की कमी न थी बैरकपुर से बेशावर तक और लखनव से सतारा तक हजारों राष्ट्रिय फकीर और साथु खूम खूम कर एक एक गाउं और एक एक पल्टन में स्वतंतुरता संग्राम का प्रचार करने में जुट गए थे उस समय क्रांती के पाच मुख्य केंद्र थे दिल्ली, बिठूर, लखनव, कलकत्ता और सतारा क्रांती के इस प्रचार में तमाशा, पवाडो, लावनियों और कचपुतलियों, नाचकों आधी का सहारा भी लिया गया फकीर और साधु प्रचारकों को सवारी के लिए हाथी और मदद के लिए सिपाही दिये गए थे सन 1857 के शुरू के दिनों में नाना सहाब और अजिमुल्ला खां तीर थियात्रा के बहाने बिठूर से निकले नाना सहाब का भाई बाला सहाब भी उनके साथ था सबसे पहले ये लोग दिल्ली पहुचे लाल किले के दीवाने खास में समराच बहादुर्शा बेगम जीनत महल और दिल्ली के मुखे नेताओं के साथ इन लोगों की गुप्त मंत्रनाएं हों इसके बाद नाना सहाब, अमबाला, लखनव, कालपी होते हुए बिठूर पहुचे सन 1857 की क्रांती के लिए नेताओं ने अपने संगठन के दो मुखे चिन तै किये थे कमल का फूल और रोटी कमल का फूल उन सब पल्टनों में घुमाया जाता था जो इसमें शामिल थी किसी एक पल्टन का सिपाही फूल लेकर दूसरी पल्टन में जाता था उस पल्टन भर में हाथो हाथ वो फूल सबके हाथों से निकलता था जिसके हाथ में वो सबसे अंत में आता था, उसका करतवे होता था कि वो अपने पास की दूसरी पल्टन तक उस फूल को पहुँचा दी इसका गुप्त अर्थ ये लिया जाता था कि उस पल्टन के सब सिपाही क्रांती के लिए तयार है इस तरह से हजारों कमल पेशावर से बैरकपुर तक तमाम बल्टनों में खुमाए गए रोटी को एक गाउं का चौकिदार दूसरे गाउं के चौकिदार के पास ले जाता था उस चौकिदार का करतव्य होता था कि वो उस रोटी में से थोड़ी सी खुद खाकर बाकी गाउं के दूसरे लोगों को खिला दे फिर गेहूं या दूसरे आठे की उसी तरह की रोटीयां बनवा कर वो अपने पास के गाउं तक पहुँचा दे इसका मतलब ये होता था कि उस गाउं की जनता राष्ट्रिय क्रांती में भाग लेने के लिए तैयार है नाना सहाब की यात्रा के दौरान ही सारे देश में क्रांती का दिन 31 मई तै किया गया था किन्तु इस तिथी की सूचना हर केंद्र के केवल मुख्ये मुख्ये नेताओं को और हर पल्टन के तीन तीन अफसरों को दी गई थी बाकी लोगों से कहा गया था कि वे अपने नेताओं के संकेत का इंतजार करें उधर बैरकपुर्शावनी में एक विस्पो टक खतना हुई अरे पंडिजी जरा अपना लोटा तो देदो पानी पीना है मैं अपना लोटा कैसे दे सकता हूँ अशुद नहीं हो जाएगा अरे अब जात पात का घमंड छोड़ो पंडिजी तुम्हें शायद मालूम नहीं है अब तो तुम्हें अपने दातों से गाय और सुवर की चर्बी काटनी होगी हाँ चा बकते हो सही कह रहा हूँ पंडिजी अब जो नए कार्थूस बने हैं उनमें जान भूज कर ये दोनों चीज़ें लगाई जा रही है हाँ गाय और सुवर की चर्बी लगे कार्थूसों ने उस समय की हिंदुस्तानी फौज में चिंगारी का काम किया फरवरी 1857 में बैरकपूर चावनी के 19 नंबर पल्टन के सिपाहियों को नए कार्थूस दिये गए सिपाहियों ने उन कार्थूसों को इस्तेमाल करने से मना कर दिया 19 नंबर पल्टन में एक सिपाही था मंगल पांडे वो इस खटना से बहुत भरा हुआ था 29 मार्च 1857 को पल्टन को परेड मैदान पर बुलाया गया अभी पल्टन आकर खड़ी हुई थी कि अपनी भरी हुई बंदूक लेकर मंगल पांडे सामने कूट पड़ा और चिला चिला कर कहने लगा भाईयों आओ आप पीछे क्यों रहते हो आओ मैं आपको धर्म की सोगन दिराता हूँ आजादी पुकार रही है कि हम फोरण अपने धोगे बाद दुश्मनों पर हमला बोल देए रुकने का समय नहीं है सार्जन्ट मेजर ह्यूसन ने आदेश दिया कि मंगल पांडे को गिरफतार कर लिया जाए पर सिपाही एक बार मंगल पांडे को देखते और एक बार अंग्रेज अफसर को अगले ही क्षण मंगल पांडे की बंदूक से गोलिया चलते हैं मेजर ह्यूसन की लाश वहीं गिर पड़ी लेफटनेंग बॉग भी मरा नहीं था उसने मंगल पांडे पर प्रिस्तों से कर पर मंगल पांडे बच गए इसके बाद मंगल पांडे तलवार निकाल कर बॉग पर तूट पड़े और उसे मार दिया थोड़ी देर में एक और अंग्रेज अफसर आया उसने पांडे पर हमला करना चाहा तो एक सिपाही ने बंदू का कुंदा उसके सर पर दे मारा सारे सिपाही चिल्ला उठे इसके बाद एक बड़ा अफसर जनल हियर्स गोरे सिपाहियों को लेकर आया मंगल पांडे कह रहे थ लेकिन सिपाही कुछ नहीं बोले जब मंगल पांडे ने देखा कि सिपाही कुछ नहीं कर रहे हैं और वो अंग्रेज सनीकों से खेर गया है तो उसने अपने सीने में बंदूग दाख ली और वहीं गिर पड़े पर मरें नहीं मंगल पांडे को गिरफ़तार कर लिया गया और अस्पताल में उनका इलाज हुआ 6 मई 1857 मेरच छावनी में 90 हिंदूस्तानी सवारों की एक कंपनी को प्रयोग के तोर पर नए किसम के कार्दूस दिये गए ये वो ही कार्दूस थे जिनके बारे में कहा गया था कि इन में गाए और सुवर की चर्बी लगी है इन कार्दूसों को दाट से काट कर चलाना था 90 में से 85 सिपाहियों ने उन कार्दूसों को इस्तिमाल करने से मना कर दिया इन 85 सिपाहियों का कोट मार्शर हुआ अग्या ना मानने के जुर्म में उन्हें 8 से 10 साल कैद की सजा सुनाई गई 9 मई की सुबा उन 85 बंदी सिपाहियों को परेज मैदान में लाकर खड़ा किया गया उनके सामने गोरी फौज और उसके साथ तोप खाना भी खड़ा किया गया इस दृश्चे को दिखाने के लिए छावने के बाकी सिपाहियों को भी बुलाया गया ताकि वो भी सबक ले बंदी बनाये के सभी 85 सिपाहियों की वर्दियां उतरवा ली गई बेडियां डाल दी गई इस तरहा अपमानित करके उन्हें जेल खाने ले जाया गया अपने साथियों के साथ हुए इस जुल्म को देखकर वहां खड़े भारतिय सिपाही भीतर ही भीतर दुख और घुसे से परिशान हो उठे उसी दिन शाम को जब मेरत च्छावनी के बागी सिपाही बाजार में घुमने गए तो सभी ने उन्हें नफरत के निगाह से देखा लो ये आ गए बड़े सूर्मा अंरेजों के गुलाम इनके भाई जेल में बंद है और ये यहां मूछे दानकर मक्हिया मारने आये है सिपाहियों के लिए ये अपमान बरदाश्ट करना मुश्किल हो गया बैरकों में उसी रात गुप्त सभाई हुई ना कोई सो सका ना किसी को चैन आया नौ मई की ही रात को सिपाहियों ने दिल्ली के नेताओं को खबर भीश दी कि हम विद्रोह कर रहे हैं और कल या परसों तक दिल्ली पहुँच रहे हैं अब हमारे लिए 31 मई तक रुखना मुश्किल है 10 मई 1857 उस दिन रवीवार था मेरट शहर के अंदर नगर निवासी और हजारों हत्यार बंद ग्रामवासी के खटा हो रहे थे उधर च्छाबनी में वो सुभा आई जिसका क्रांतिकारी सिपाही सारी रात बेताबी से इंतजार करते रहे थे उनका दल सबसे पहले जेल खाने की और बढ़ा उन्होंने जेल की दीवार तोर दी और जेल में खुस गए उन्होंने बंदी बनाये सिपाहियों की बेड़ियां काच और उन्हें मुक्त किया जेल की जेलर भी ख्रांतिकारियों से मिल गए थे उन्होंने ना तो कोई विरोध किया और ना अंग्रेज अबसरों को खबर ही दी इसके बाद सारे ख्रांकिकारी सिपाही अंग्रेजों का खात्मा करने के लिए दोड़ पड़े हिंदू, मुसल्मान, पैदल, सवार और तुप खाने की सिपाही सभी विक्रोही वोटे सब तरफ एक ही नारा गूँच उचा उस दिन मेरच में बहुत से अंग्रेज मारे गए बंगलों, दफ्तरों और होटलों में आग लगा दी गई शहर और छावनी दोनों जगा भयंकर वित्रोह छड़ चुका था तारों को काट दिया गया था और रेल्वे लाइन पर क्रांतिकारी सिपाहियों का पहरा लगा था 11 मई 1857 की सुबह आठ बजे क्रांतिकारियों का दल दिल्ली पहुचा वे दस तारीख की रात को ही मेरट से चल दिल्ली के प्रांतिकारी नेताओं को तो उनके आने की ख़बर थी लेकिन अंग्रेज अफसरों को कुछ भी पता नहीं था जैसे ही अंग्रेज पहुची अफसर करनल रिपले को ख़बर मिली वो 54 नमबर देशी बल्टन को लेकर मुकाबले के लिए आगे बढ़ा अपने भरती सिपाहियों को मुकाबले में देखकर मेरच के क्रांतिकारियों ने हर हर महादेव अल्ला हु अक्पर अंग्रेजी राज का नाशू पहादोशा जफर की जै ऐसे नारे लगाए अपने सामने खड़े आजादी के दिवाने सिपाहियों को देखकर 54 नमबर बल्टन के दिल में भी राश्ट्रियता जाग उचे वे मेरच के सिपाहियों से लड़ने की बजाए गले मिलने लगे करनल रिफले ये देखकर घबरा गया वो भागना चाहता था पर क्रांतीकारी सिपाहियों ने उसे मार दिया अब दिल्ली और मेरच के क्रांतीकारी सिपाहियों ने कश्मीरी दर्वाजे से दिल्ली में प्रवेश किया उधर बहादुर्शाज जफर और बेगम जीनत महल ने सोचा कि अब 31 मई तक इंतजार करना ठीक ना होगा अगर अंग्रेजों को मौका मिल गया तो वो क्रांती को दबा देंगे शाम तक मेरच की पैदल सेना और तो खाना भी दिल्ली पहुँच गया लालकले में पहुचकर ख्रांतीकारी सेना ने बहादुर्शाज जफर के नाम 21 तोपों की सलामी दिए बहादुर्शा के पास पहुचकर ख्रांतीकारी सिपाहियों ने उन्हें सलान चिया और मेरच का हाल सुनाया मेरा खजाना खत्म हो चुका है मैं आप लोगों को तनुखाई कहां से दूगा हम लोग हिंदुस्तान भर के अंगरेजी खजाने लाला कर आपके ख़द्मों में डाल देंगे अगर आप लोगों में पुरवानी का इतना होसला है तो मैं आपका साथ दूगा वैसे आप जानते हैं कि मैं बूढ़ा और कम्जोर हूँ इसलिए आपको अपना रहनुमा तो चुना ही होगा बहादुर्शाह जफर की जाओ बहादुर्शाह जफर की जाओ एक बार फिर लाल कले पर बहादुर्शा जफर का हरा और सुनेहरा जंडा फैरा उठा इसके बाद ख्रांपी कारियों ने अंग्रेजों के तमाम हजाने, बैंक, इमारते आगी अपने कब्जे में दे लिए जहां जो अंग्रेज मिला उसे पत्ल कर दिया थै 11 मईए से 16 मईए तक दिल्ली में अंग्रेजों का गतल आमने, तरिया गंच के तमाम अंग्रेजी बंगले चला दिये गए अब बारी थी दिल्ली के शस्त्र भंडार की जिसमें करीब 9 लाख कार्तूस, 10 हजार बंदूके और बहुत सा गोला बारूट था यहाँ पर 9 अंग्रेज सिपाहीं का पहरा था वे किसी भी हलग में ये शस्त्र भंडार प्रांतिकारी सेना को सौब्मे को तयार नहीं थी आखिर प्रांतिकारी सेना ने उन पर आख्रुमण कर दिया वे 9 अंग्रेज सिपाही जादधे ठीक न सके उन में से एक अंग्रेश सिपाही ने शस्त्र भंदार में आग लगा दे इससे इतना भयानक विस्पोच हुआ कि वे नौ अंग्रेश सेनिक, 25 हिंदुस्तानी और करीब 300 दिल्ली वासी मारे गए 16 मई 1857 को बिल्ली शहर कमपनी के हाथों से पूरी तरह आजाद हो गया और समराच बहादुशा जफर का शासंस थापित हो गया बहादुशा जफर ने सबसे पहले बरेली के बहादुर बख्त खां को सेना की कमान सौपी और उसे प्रधान सेना पती बनाया इस मौके पर बहादुशा ने बख्त खां से कहा बहादुर मुझे तुझ पर बड़ा भरोसा है मुझे तुम खुदा हवाले करो और यहां मैदान जंग में कुछ करके दिखाओ इसके बाद बहादुर शाह जफर ने देशवासियों के नाम एक पैगाम प्रसारित किया मेरी ये दिली खुआहिश है कि जिस कीमत पर और जिस जर्ये से भी हो सके फिरंगियों को हिंदुस्तान से बाहर निकाल दिया जाए लेकिन इस मकसद को पूरा करने के लिए जिस इंतलाब जंग की शुरुआत की गई है वो तब तक फत्हयाब नहीं हो सकती जब तक कि कोई ऐसा शखस जो इस तहरीक के तमाम बार को अपने कंधों पर उठा सके और तमाम का नुमाइंदा कहला सके मैदान में आकर इस इंतलाबी जंग की गयादत अपने हाथ में न ले ले बहादो शाह ने ये भी ऐलान किया अंग्रेजों को मुलक से निकाल दिये जाने के बाद अपने जाती फाइदे के लिए हिंदुस्तान पर हकुमत करने की बाखुदा मेरी जरा भी ख्वाहिश नहीं है याद रखें खुदाने इंसान को जितनी भी नेमते अता की है उसमें सबसे बड़ी बरकत आजादी है इसलिए हमें हर खीमत पर अपनी आजादी की हिफाज़त करनी है मैं खुदा को हाजर नाजर जान कर आप से ये भी वाइदा करता हूँ कि मुलक से अंग्रेजों के निकाल दिये जाने के बाद क्रांती की चिंगारी सारे देश में फैल चुकी थी दिल्ली के सेनापती ने तमाम देश के बहादुर फोजों को संगछित करने के लिए खत भीजे उन खतों में लिखा गया था भाईयों दिल्ली में अंग्रेजों के साथ जंग हो रही है खुदा की दुआ से हमने अंग्रेजों को जो पहली शिकस्त दी है उससे वो इतना घबरा गये हैं जितना किसी दूसरे मौके पर इन शिकस्तों से भी न घबरा दी बेशुमार हिंदुस्तानी बहादुर दिल्ली में आ आ कर जमा हो रहे हैं ऐसे मौके पर अगर आप खाना वहां खा रहे हैं तो हाथ यहां आकर थोईए शाहों का बाद्शा जहां पना हमारा दिल्ली का शहिंशा आपका इस्तक्माल करेगा और आपकी खिद्मत का सिला देगा हमारे कान इस तरह आपकी तरफ लगे हुए हैं जिस तरह रोज़ेदारों के कान अजान देने वालों की तरफ लगे रहते हैं हम आपकी तोपों की आवाज सुनने के लिए बेचैन हैं हमारी आँखें आपके दीदार की प्यासी उसी तरह सरक पर लगी हुई है जिस तरह कासित की आँखें लगी रहती है आई ही आपका फर्ज है फॉरन आई ही हमारा घर आपका घर है दिल्ली आजाद हो चुकी थी और 11 मई से 31 मई 1857 तक दिल्ली की खरांती की खबर बिजली की तरह सारे देश में फैल गई पर दूसरे शहरों के एक रांती कारी नेता ये निश्चे नहीं कर पाए कि वो अपने यहाद तुरंत करांती शुरू कर दे या 31 मई तक इंतजार करें फिर भी ये लप्टें तो करांती की लप्टें थी बगावत की लप्टें फैली तो फैलती चली गई बुलंद शहर चावनी में नौ नंबर पल्टन के सिपाहियों ने एक करांती के प्रचारक को पकड़ लिया इस प्रचारक को पल्टन के मुख्याले अलिकड़ लाया गया अंग्रेज अफसरों ने उसे फांसी की सजा दी 20 मई 1857 शाम का समय था देशी सिपाहियों के सामने उस प्रचारक को फांसी पर लटका दिया गया ये देखकर देशे सिपाहियों में क्रोध भड़ा कुछा अंग्रेज डर के मारे काप उठे अगर तुम लोग अपनी जाल बचारा चाहते हो तो फांसी अलिकड़ छोड़ दो और 20 मई की रात को ही अलिकड़ अंग्रेजों से खाली हो गया अलिकड़ पर हरा छंडा फैराते हुए क्रांतिकारी सिपाही खजाना और गोला बारूद लेकर दिल्ली की ओड़ चल पड़े फिर क्रांति की लप्टें मैंपुरी होती हुई इटावा पहुँची इटावा के कलक्टर हुँम ने पुलिस और जनता के प्रतिनिधियों से मदद मांगी कि क्रांतिकारीों को दबाया जाए पर उसे कोई जवाब नहीं मिला अंत में इटावा में मौजूद अंग्रेज सिपाहियों ने क्रांतिकारीों को दबाने की कोशिश की और लड़ाई छड़ गई अंग्रेज सिपाहियों के साथ मेजिस्ट्रेट मिस्टर डेनियल भी मारे गए बचे होए अंग्रेज किसी तरह जान बचा कर भागे मिस्टर हिूम तो महिलाओं के वेश में भागे अब बगावत की लप्टें बरेली पहुँच गए यहां क्रांति की उचना बना रहे थे नवाब खान बहादुर खान बड़ी होश्यारी से, साफधानी से, चुपचा 31 मई 1857 की सुभे, ठीक 11 बचे, तोप छूटी और 68 नंबर पल्टन ने क्रांति का बिगुल फूँग दिया अंग्रेजी जंडा उतारा गया, हरा जंडा फैराने लगा बरेली की क्रांति में अफसरों सहित अनेक अंग्रेज मारे गए केवल 32 अंग्रेज अपनी जान बचा कर भाग सके खान बहादुर खान पूरे रुहेल खंड के सुभेदार बने और बख्त खान प्रधान से न बती खान बहादुर खान ने जनदा के नाम एक ऐलान जारी किया हिंदुस्तान के रहने वालों आजाबी का पातिन जिसका बहुत अर्से से इंतदार था आप पहुंचा है मुसल्मानों अगर तुम पुरान की इज़त करते हो हिंदुों अगर तुम कौम आता की इज़त करते हो तो अब अपने छोटे छोटे छगड़ों को भूल जाओ और इस पाप चंड में शामिल हो जाओ एक चंडे के नीचे लड़ो और खून की नदियों से अंगरेजों का नाम हिंदुस्तान से ठोड़ा लो उधर दिल्ली पर बहादुर शाजफर का शासन हो चुका था उनके बुलावे पर बरेली के बहादुर वक्त खान भारतीय सेना के सेनापती बनने के लिए चल पड़े उनकी सेना के साथ शाजहापुर, बदाईउं और मुरादाबाद से आई देशी पल्टने तोपें और हजाना था तीन जून को आजम गड़ में सत्रा नंबर की पल्टन ने क्रानती शुरू कर दी लेकिन उन्होंने अंग्रेजों को मारा नहीं, बल्कि उनके वहां से चले जाने का बंदुबस्त करके इमारतों, खजानों और गोला बारूत पर कबजा कर लिया 4 जून 1857 को ये चिंगारी बनारस पहुंची अंग्रेज अफसरों ने तै किया कि देशी सिपाहियों से उनके हथियार रखवा लिये जाएं उन्हें परेट ग्राउंड बुलाया गया अंग्रेज अफसरों ने जैसे ही देशी सिपाहियों को हथियार रखने का आदेश दिया कि इन सिपाहियों ने अंग्रेजों पर हमला बोल दिया अंग्रेजों ने सिख फल्टन को मुकाबले के लिए आगे किया लेकिन मुकाबला तो दूर वो अपने भाईयों से गले मिलने लगे जब मुकाबला ही नहीं तो लड़ाई कैसी अंग्रेजों को शान्ति पूर्वक बनारस से जाने दिया गया इलाहबाद तो पास ही था ये लपटें वहां भी पहुँच गई इलाहबाद के किले में गोला बारूद और हत्यारों का बहुत बड़ा भंडार छे नंबर की देशी पल्टन और मुठी भर अंग्रेज सिपाही थे देशी सिपाही क्रांती के लिए तयार थे पर उन्होंने बड़ी चालाकी से अंग्रेजों को बहकावे में रखा हम तो आपके साथ है हुजूर हुजूर हमें दिल्ली भेज दीजिए 6 जून 1857 के सुभे एक बार फिर अंग्रेज अपनी तसल्ली के लिए देशी सिपाहीयों से में उन्होंने बड़े स्निह से अंग्रेजों को गले लगाया उसी रात जब अंग्रेज खाना खा रहे थे कि अचानक बिगुल की आवास कूँचुठी अंग्रेज खबरा उठे इस वक्त ये बिगुल की आवास कैसी बैरकों से सिपाही अपने हथियार लेकर निकल पड़े चारों और भगदर मच गई इलहबाद में क्रांती शुरू हो चुकी थी बहुत से अंग्रेज मारे गई उनके बंगले चल गई साथ जून 1857 इलहबाद कोदवाली पर हरा जंडा फैराने लगा शहर में हरे जंडे का जुलूस देखने लायक था जनता में इतना उत्सहा आ गया कि छोटे छोटे बच्चे भी हरे जंडे का जुलूस निकालने लगे क्रांतिकारियों ने कैदियों को जेल से मुक्त कर दिया सरकारी खजाने पर भी उनका अधिकार हो गया रेल और तार विवस्था ठप पड़ गई रेलवे स्टेशन पर क्रांतिकारियों का पहरा था इलहाबाद के स्वाधीन होते ही आसपास के गाउं में भी हरा जंडा फैरा उठा अंग्रेजों के बनाये जमिदार हटा दिये गए और उनकी जगे पुराने खांदानी जमिदार फिरा गए अंग्रेज इतिहासकार मानते हैं कि उस समय इलहाबाद में कोई भी ऐसा न था जो उनके खिलाफ न हो गया हो बच्चे बच्चे में क्रांति की भावना जाग चुकी थी लेकिन इलहाबाद किले पर अभी तक क्रांतिकारियों का कबजा न हो सका था क्योंकि वहां मौजूद कुछ भारतिय सिपाही अंग्रेजों की मदद कर रहे थे आखिर प्रमुख लोगों ने मिलकर मौलवी लियाकत अली को शासन का कामकाच संभालने के लिए इलहाबाद का सूबेदार बनाया मौलवी लियाकत अली बहुत नेक इंसान थी सब लोग उनका बहुत आदर करते थे मौलवी सहाब ने खुसरोबा को अपना केंदर बनाया वो दिल्ली के समराट बहादुशा जफर को बहां के हालात की खबर भीशते रहे और इलहाबाद के किले में मौजूद देशी सिपाहियों को क्रांती में शामिल होने के लिए पैगाम भीशते रहे लेकिन इन सिपाहियों ने अंग्रेजों का ही साथ दिया इस तरह इलाहबाद के किले को छोड़कर सब चके क्रांतिकारियों का अधिकार हो चुका था दिल्ली की क्रांति की खबर देश के कोने कोने में कैसे पहुंची इसे एक अंग्रेज लेखक के शब्दों में ही कहना ज्यादा प्रामानिक होगा गदर का एक आश्चर्य जनक पहलू ये था कि दूर दूर के स्थानों में सभी महत्वपूर्ण खबरें बड़ी तेजी से और प्रामानिक रूप से पहुंच जाती थी खबरें ले जाने का काम ज़्यादातर हर कारे करते थे जो इतनी तेजी से चलते थे कि हमें विश्वास ही नहीं होता यही कारण था कि दिल्ली की स्वाधिनता की खबर नाना साहब को 15 मई 1857 को मिली और कानपुर में अंग्रेजी सेना के सेनापती ह्यू वीलर को 18 मई को यानी पूरे तीन दिन बाल बिठूर में उस समय नाना साहब के दर्बार में उनके दो भाई बाला साहब और बाबा साहब नाना साहब का भतीजा राव साहब अजिमुला खां और प्रसिद्ध मराठा सेनापती तात्या टूपे मौजूद थे दिल्ली की कुरांटी की खब कानपूर में फैली तो हिंदूओं और मुसल्मानों की सभाई होने लगी धीरे धीरे स्कूलों के लड़के बाजारों में आम लोक और गली महलों में भी स्वतंत्रता कुरांटी की बातें शुरू हो गई छावनी में सिपाहियों में भी कुरांटी की गुप्त बाचीद शुरू हो गई फिरंग्यों के खिलाफ उनकी बाहें फड़कने लगी लेकिन नाना साहब 31 माई तक कुछ भी नहीं करना चाहते थे उधर अंग्रेज सिनापती वीलर को पूरा विश्वास था कि नाना साहब तो अंग्रेजों का ही साथ देंगे इसी उम्मीद से उसने उन्हें संदेश भीजा कि वो आएं और कानपूर की रक्षा में मदद करें लेकिन दूसरी तरफ वीलर ने अपनी रक्षा के लिए गंगा के दक्षण में एक नया किला भी बना लिया था और पूरी किले बंदी भी कर ली थी कानपूर में क्रांती की बातों से ही अंग्रेजों में इतनी देशत थी कि किसी जूटी अववाह पर भी शहर के सब अंग्रेज अपने बीवी बच्चों को लेकर भागते और वीलर के किले में छिप जाते 22 मई 1857 को नाना सहाब अपनी सेना और तोपों को लेकर बिठूर से कानपूरा गए उन्होंने नवाब गंज में अपना डेरा जमाया तीन हजार देशी और एक सौ अंग्रेज सिपाहियों के सेना पती वीलर ने बिना किसी विरोत के खजाने की चाबियां और तोप खाना उन्हें सौप दिया नाना सहाब ने खजाने की रक्षा के लिए अपने 200 सिपाही पहरे पर लगा दिये उस समय कानपुर की देशी सेना के मुखे नेता थे सूबेदार टीका सिंग और सूबेदार शमसुद्दीन खांग चार जून की आधी रात को तीन फायर हुए यही क्रांति की शुरुआत की सूचना थी सबसे पहले सूबेदार टीका सिंग घोड़े पर सवार होकर आगे बढ़े फिर देशी पल्टन के हजारों घुरसवाद और पैदल सिपाही मैदान में निकल आए अंग्रेजों की इमार्तों में आग लगा दी गई उनके जंडे को हटा कर हरा जंडा पहरा दिया गया पाँच जून को नाना सहब की सिना भी क्रांती सिना से मिल गई सब तरफ उनका कबजा हो गया पाँच जून को कानपूर में दिल्ली समराथ बहादोशा जफर के जंडे का जलूस बड़ी धूंधाम से निकाला गया नाना सहाब को कानपूर का शासक चुना गया नगरवासियों ने उनकी जैजैकार की और सब ने नाना सहाब का साथ देने का वचन दिया छे जून को सवेरे नाना सहाब ने वीलर को खबर भीजी कि आज आप किला हमारे हवाले कर दीजिए वरना हम हमला करेंगे लेकिन वीलर यूं मानने वाला नहीं था उसने किला खाली करने से इंकार कर दिया साथ ही मोर्चे की पूरी तैयारी भी की छे जून की शाम नाना साहब ने अंग्रेजों के किले पर हमला बूल दिया उस समय कानपुर के लगभग सभी अंग्रेज, स्त्री पुरुष और बच्चे किले में मौजूग थी दोनों और से तोपे चलने लगी दोनों और के सिपाही मरने लगी, घायल होने लगी इस संघर्ष के दौरान कानपुर की जनता का होसला बढ़ा हुआ था महिलाएं भी बड़े उत्साह से जुटी हुई थी क्रांतिकारी सेना को गोला बारूद और खाना पहुँचाने के साथ साथ घायलों की सेवा भी कर रही थी इसमें कानपुर की एक विश्या अजीजन ने तो कमाली कर दिया एक अंग्रेज इतिहास का लिखता है कि अजीजन हतियार बांधे घोडे पर सवार बिजली की तरह दोरती फिरती थी दन दनाते तोप के गोलों और बरस्ती हुई आग की परवार ना करके वो तोप्चियों को गोला बारूत पहुँचाती सिपाहियों को खाना खिलाती दूद फिलाती और उनका होसला बढ़ाती अजीजन निरभः होकर चाबनी में घायल सिपाहियों की सेवा भी करती क्रांती सेना का आक्रमन इतना जबर्दस्त था कि किले के अंदर अंग्रेजों की लाशों के धेर लग गए उन्हें दफनाने तक की जगा नहीं बजी जो जिन्दा थे उनका बुरा हाल था किले में केवल एक ही कुआ था जो गोले गिरने से तूट चुका था अंग्रेजों को पीने का पानी मिलना भी मुश्किल हो गया था कई अंग्रेज, हैजा, पेचिश और बुखार के कारण बीमार पड़ गए उधर नाना साहब ने शहर के तमाम खास लोगों की सभा बुलाई और उनकी सलाह से शहर का शासन चलाने का इंतजान किया हुलास सिंग को मुख्य नाय थीश बनाया, फोज को रसत पहुंचाने की जिम्मेदारी मुल्ला को सौपी दीवानी के मुकदमों के लिए ज्वाला प्रशाद, अजीमुल्ला खां और बाबा साहब की अदालत बनाई गई अंग्रेज इतिहासकार एम टॉम्सन ने लिखा है के नाना सहथ की शासन विवस्था में नगर में पूरी तरह शान्ती थी 18 जून और 23 जून को अंग्रेजों से फिर घमासान युद्ध हुए आखिर वीलर ने घुटने टेक दिये 25 जून को कले के ऊपर सुलह का प्रतीक सफेद छंडा लहरा दिया तोपो ने गोले उगलना बंद कर दिया अंग्रेज आत्म समर्पन करने के लिए तैयार हो गए 26 जून को दोनों और के प्रदिनिदियों की बात चीत हुई वीलर ने जैसे ही अंग्रेजी में बोलना शुरू किया अजिमुल्ला खाने उसे टोक दिया हालांकि वो अंग्रेजी अच्छी तरह जानते थे फिर बात चीत हिंदुस्तानी में ही हुई 27 जून को किले पर बहादुशा जफर का हरा जंडा लहराने लगा अंग्रेजों को हाथियों और पालकियों में बिठा कर गंगा घाट की और भीश दिया गया 28 जून 1857 कानपुर्णगर च्छावनी और आसपास के तमाम इलाके से अंग्रेजों का नामुनिशान मिठ चुका था नाना साहब ने इस मौके पर एक बड़ा दर्बार किया जिसमें छे पैदल पल्टने, दो खुरसवार पल्टने, जमिदार और हजारों की तादाद में जनता आई सबसे पहले समराच बहादुशा जफर के नाम पर 101 तोपों की सलामी हुई इसके बाद नाना साहब को 21 तोपों की सलामी दी गई नाना साहब ने इस मौके पर सब को धन्यवाद दिया साथी फौज में एक लाख रुपे इनाम की रुपे बाटे गए इसके बाद नाना साहब बिठू राए जहां वो एक चुलाई 1857 को पेश्वा की गद्धी पर बैठे उनका विदिवत राच दिलक हुआ और नाना साहब धुंदोपंत पेश्वा बन गए 1857 की क्रांती की तैयारियां जहासी में भी शुरू हो गए थी जहासी की जनता अपनी रानी लक्ष्मी बाई के साथ हुए अन्याय और अपमान पौन वहवार का बदला लेने के लिए बेचैन थी रानी महल में हर रोज गुप्त सभाई मंत्रणाय हो रही थी आखिर चार जून 1857 को जहासी में बारा नंबर देशी पल्टन के हवलदार गुर्बक्र सिंग ने वित्रो की तलवार निकाल ली क्रांतिकारी सेना ने तोब खाने और खाजाने पर कबजा कर लिया इसके बाद रानी लक्ष्मी भाई हथियारों से लैस होकर निकल पड़ी और उन्होंने क्रांतिकारी सेना का नित्रित्व संभाल लिया जहासी में चारो ओर विद्रोही सेना फैल गई और अंग्रेजों के हाथ से सत्ता छीम ली गई साथ जून को क्रांतिकारी सेना ने जहासी के कले पर हमला किया इस हमले का नित्रित्व कर रहे थे रिसालदार काले खां और तहसीलदार मुहम्मद हुसेन कले के अंदर मौजूद हिंदुस्तानी सिपाहियों ने भी विद्रोह कर दिया कले के भीतर और बाहर संघर्ष शुरू हो चुका था आठ जून को रिसालदार काले खां के हुक्म से कले के अंदर मौजूद सरसट अंग्रेज पुरुष स्त्रियों और बच्चों को मौत के घाट उतार दिया गया अंग्रेज इतिहासकार स्वैम मानते हैं कि इस हत्याकांड में रानी लक्ष्मी भाई का कोई हाथ नहीं था और नहीं उन्होंने इसकी इजाज़त दी थी आठ जून 1857 को जहांसी कंपनी सरकार के चंगुल से मुक्त हो गई गद्धी का उत्तरा धिकारी दामोदर राओ चूंकि बालिक नहीं था इसलिए रानी लक्ष्मी भाई ने जहांसी का शासन संभला जहांसी में जगे जगे घोशना की गई खलक्त खुदा का मुल्क बाच्शाह का हुक्म रानी लक्ष्मी भाई का रानी लक्ष्मी भाई ने बड़ी सूज पूज और समश्तारी से शासन संभला वो दर्बार में एक विशेश कक्ष में बैठती थी उस कक्ष के बाहर सोने के काम की चिके पड़ी रहती थी द्वार के बाहर दो द्वार पाल चुस्त पोशाकों में खड़ी रहते दिवान लक्ष्मन राओ राज्य के आवशक कागस पेश करते और रानी उस पर अपना निर्णय सुनाती रानी लक्ष्मी भाई की पोशाक भी पुरुशों जैसी हो गई थी वो पाजामा और गहरे नीले रंग का कोट पहनती थी टोपी पर एक सुन्दर पगड़ी बंदी रहती थी कमर में जरी के काम का दुपट्टा बंधा होता और उसमें एक तलवार लटकती रहती उसके साथ ही दमिश्क की बनी नकाशीदार चांदी मड़ी पिस्तॉल भी लटकती रहती थी जहांसी के किले पर अब स्वाधीनता का हरा चंडा लहराने लगा था रानी लक्षमी बाई ये भी जानती थी कि उन्हें जहांसी की आजादी की रक्षा के लिए हर वक्त तयार रहना चाहिए वो सेना तयार करने लगी लोगों को युद्ध का प्रशिक्षन दिया जाने लगा पुरुशों के साथ साथ कई स्त्रियां भी युद्ध कला और शस्त्र संचालन की कला सीखने लगी इनमें रानी की दो सहलियां सुन्दर और मुंदर भी थी रानी ने क्रांतिकारी सिपाहियों के नेताओं से भी संपर्ग बनाए रखा और उनकी खबरें प्राप्त करती रही उधर अवद में भी क्रांति की पूरी तयारिया थी इतिहासकार लिखते हैं कि क्रांति की तयारिया जितनी अच्छी आवद में थी उतनी देश में कहीं नहीं थी हाजारों मौलवी और हाजारों पंडित स्वाधीनता के युद्ध के प्रचार में लगे हुए थी वो एक-एक बैरत में जाकर सिपाहियों से बाचीत करते हर गाओं गली मौहले में जाकर पंडित्ची और मौलवी सहब आजादी की लड़ाई के लिए जनता को तयार कर रहे थे लखनव में 13 मई को मिरट की क्रांति की और 14 मई को दिल्ली की क्रांति की खबरें आई सर हेंड़ी लॉरेंस लखनव में पूरे आवत का कमिशनर था उसने क्रांति की खबरें मिलते ही मुकाबले की तैयारी शुरू कर दी लखनव में रहने वाले अंग्रेज परिवारों की सुरक्षा के लिए उसने लखनव के पास मच्छ भवन में और रेजिटेंसी में कलेबंदी शुरू कर दी ताकि जरूरत पढ़ने पर सभी अंग्रेज और उनके परिवार वहां शरण ले सके अंग्रेज महिलाओं और बच्चों को तो वहां पहले ही पहुँचा दिया गया था 30 मई 1857 की रात ठीक 9 बजे तोप छूटी क्रांती आरंफ होने का यही संकेत था 61 नंबर की पल्टन सबसे पहले बंदू के लेकर निकल आई उसने अंग्रेजों के बंगले जलाए और जो भी अंग्रेज मिले उन्हें मार दिया गया सन 1857 में पंजाब की सबसे बड़ी च्छावनी लाहॉर के पास मियामीर में थी मियामीर में गोर्य सिपाहियों की तुल्न में हिंदुस्तानी सिपाही चार गुना ज़ादा थे अंग्रेजों के खिलाफ क्रांती के प्रचारकों ने क्रांती की चिंगारियां पेशावर, लाहॉर, अम्रिटसर, जालंधर, फिल्लॉर, फिरोसफुर, आदी सभी स्थानों में पहुँचा दिने पंजाब के हिंदुस्तानी सिपाहियों की यूजना ये थी के सबसे पहले मियामीर के सिपाही लाहॉर के खिले पर चठाई करेंगे इसके बाद पेशावर, अम्रिटसर, फिल्लॉर और जालंधर की पल्ट ने एक साथ क्रांती आरंप कर देंगी मियामीर में रॉबर्ट मॉंट गुम्री अंग्रेज सेनापती था वो बहुत चतुर और चालाग था उसे जैसे ही मेरट और दिल्ली की घटनाओं की जानकारी मिली वो तुरंत साथान हो गया तब ही उसके एक गुप्तचर ने खबर दी के मियामीर के हिंदुस्तानी सिपाही भी क्रांती करने वाले हैं 13 मई 1857 को मियामीर के परेज मैदान में मॉंट गुम्री ने एक हजार हिंदुस्तानी सिपाहीों को बुलाया इसके तुरंत बाद तोप खाने सहित गोरे सनिकों का दल आ गया और उसने हिंदुस्तानी सिपाहीों के दल को खेब लिया मॉंट गुम्री ने हिंदुस्तानी सिपाहीों को आदेश दिया कि वो अपने अपने हथियार नीचे रखते अंग्रेजों की सेना और तोप खाने से खिरे हिंदुस्तानी सिपाहीों ने मचबूर होकर हथियार रख दिये और चुप चाप अपनी बैरकों में चले गए नाहोर के एक किले में मौझूद हिंदुस्तानी सिपाहीों से हथियार रखवाने के लिए एक गोरी पल्टन भीजी गई उसने वहाँ की सिपाहीों से हथियार रखवा कर किले के बाहर पैरकों में भीज दिया उधर पेशावर में 24, 27, 51 नंबर की पैदल और 5 नंबर की सवार पल्टने 22 मई 1857 को ख्रांती का बिगुल पूपने को तयार थी मियामीर की घटना का समाचार पाते ही अंग्रेज अफसरों ने गोरी सिना के चार दल पेशावर फेजे और 22 मई की सुभा देशी पल्टनों से हथियार रखवा लिए 22 मई की शाम अंग्रेज सनिक साथान थे कि कहीं छागदी या नगर में विद्रूह न हो जाए किन्त उसी रात कुछ निहत्य हिंदूस्तानी सिपाही नगर की ओचा रहे थे उन्हें अंग्रेज सिपाही ने पकड़ लिया उसी रात 14 हिंदूस्तानी सिपाहीं को हासी पर लटका दिया गया ताकि बाकी सिपाही उनसे सबक लिए बैरकों के बाहर तोपर लगा दी गई कोई भी हिंदूस्तानी सिपाही बाहर नहीं निकल सकता था जिसने हिम्मत की उसे तोप के मूँ से बांध कर उड़ा दिया गया पेशावर के पास होती मर्दान में 55 नंबर पैगल पल्टन थी इसके सेनपती कर्नल स्पाटिश वुट को भरूसा था कि उसकी पल्टन विद्रो नहीं करेगी किन्तु पंजाब के अंग्रेज अबसुरों ने उन पर दबाब डाला कि पल्टन से हथियार रखवा लिये जाए इस पर दुखी वुकर कर्नल स्पाटिश वुड ने आत्मात्या कर लिए पोती मरदान की 55 नंबर पैगल पल्टन से हथियार रखवाने के लिए पेशावर से अंग्रेजों की सेदा आए 55 नंबर पैगल पल्टन कले से भाभ निकली अंग्रेजों की सेदा भारी संख्याए में थी उन्हें कोई 1500 हिंदुस्तानी सिपाहियों को मार डाला जो हिंदुस्तानी सिपाही पकड़े गए उन्हें बाद में तोपो के मुँझ से बांध कर उड़ा दिया गया इस प्रुदय विदारग गुरुष्य का वर्णन अंग्रेज इतिहासकार जोज बिकर्स ने किया है एक चौरस मैदान के तीन ओर पोज़ खरी थी और चौथी ओर दस तोपे थी पहले दस हिंदुस्तानी सिपाहियों को लाकर तोपो के मुझ से बांधा गया और फिर तोप खाने के अफसर में अपनी तलवार हिलाई एक साथ दस तोपो की गरज सुनाई दी और धुरे के साथ सिपाहियों के हाथ पाऊं सिर चारों और उर्ते हिले दिखाई दिये ये दृष्य चार बार दोड़ाया गया फिरोसपुर में कम्पनी सरकार के गोला बारूत के बहुत बड़े भंडार की रतवाली हिंदुस्तानी सिपाही करते थे उन सिपाहियों के इरादे जानने के लिए अंग्रेजों में उन्हें परेट पर बुलाया फिर उसी दिन कुछी घंटों बाद फिरोसपुर के भरतिये सिपाहियों ने क्रांती शुरू करती अंग्रेजों में स्वायम गोला बारूत का भंडार जला दिया जालंधर, फिल्लोर और लुध्यान की देशी बलजने चुपचाप क्रांती की तैयारी कर रही थी 9 जून 1857 को आधी रात के समय जालंधर की देशी पल्टन ने क्रांती का एलान गर दिया वहां माजूद अंग्रेज सेना की सिपाही और अबसर खबरा गए क्रांती का री सेना बड़ी शान से लुध्याना की और रवाना हो गई जालंधर की सेना का एक सिपाही फिल्लोर पहुचा और उसने क्रांती की सूचना दे दी और वो आकर जालंधर की क्रांती कारी सेना से मिल गए अब दोनों सेनाएं लुध्याना की ओर बढ़ें लुध्याना के अंग्रेज अपसरों ने सतलच पर बना कष्टियों का पुल तोर दिया क्रांतिकारी सेना ने राट के समय उस पुल से कोई तीन किलोमीटर दूर से सतलच को पार करना चाहा लेकिन पीछे से अंग्रेजी सेना ने हमला कर दिया घमासान युद्ध हुआ अंत में क्रांतिकारी सेना विजई हुई सन 1857 में राजिस्थान के सभी राज्जों में अंग्रेजों का प्रभुत्व था मारवार, मेवार, जैपुर, जोधपुर और कोटा में कम्पनी के गवर्नर जर्नल के प्रतिमिधी मौचूद थे इन सब के ऊपर था एजेंट टू गवर्नर जर्नल जो अजमेर में रहता था उस समय राजिस्थान में अंग्रेजों की छे चावनिया थी ये चावनिया नसीराबाद, मीमच, देवली, ब्यावर, एरनपुरा और खेरवाड़ा में स्थित थी इन चावनियों में पाँच हजार भारबिय से निक थे देश के अन्य भागों की तरह राजिस्थान में भी शेहरों और छावनियों में साधू और फकीरों के वेश में क्रामती की प्रचारक आई उन्होंने सेनिकों में चर्वी वाले कार्थूसों के खिलाफ प्रचार किया और विद्रों की भावना जगाई चर्वी वाले कार्दूसों की बात सेनिकों में बिजली की तरह फैल गई अंग्रेज अपसरों में जट पट देशी सिपाहियों से कार्दूस वापस ले लिए सिपाहियों का शक और भी पक्का हो गया तब ही एक और अप्पाउ जंगल की आग की तरह फैली कि सिपाहियों को खाने के लिए जो आटा दिया जाता है उसमें हड्डियों का चूरा मिलाया जाता है इन बातों को लेकर भारतिय सिपाहियों में वित्रों की आग सुलगने लगी वो आपस में गुप्त मंद्रणाएं करने लगे नसीरबाद में मेरट की बगावत की खबर मिलते ही अंग्रेज अबसरों ने छावनियों के चारों ओर गोले भरवा कर तोपे रखवा दी अब तो भारती सिपाही और भी परशान हो गए कई जगा सिपाहियों ने अपने अंग्रेज अफसरों से उनके बदलते वहवार का कारण पूछा साहब क्यों सत्यारियां हमें दबाने के लिए की जा रही है वह तुम लोग के अच्छा आजमी है यह से तुमारी भलाई के लिए है कोई बात सच है आखिर 28 मई 1857 को दोपहर तीन बचे पंद्रवी इंफेंट्री के सिपाहियों ने क्रांटिका के गुल फूप दिया वो अपने अपने हथियार लेकर बैरकों से बाहर निकल आई तुपों पर तैनाथ भारतिय सिपाहियों ने जरा सी भी देर नहीं की उन्होंने च्छाबनी पर अंग्रेजों के हमले को विफल करने के लिए तोपों के मूँ मोर दिये प्रांटिकारी सिपाहियों का उद्देश्य था हथियार और खजाना अपने पज़े में लेकर बिल्ली की ओर बढ़ना जोधपूर और जैपूर में उनका रास्ता रोपने वाले अंग्रेजों को नूखी खानी पड़ी उधर नीमच के क्रांटिकारी चित्तोर, हम्मीरगड और बनेडा स्थित अंग्रेजों के ठिकानों पर हमला करते हुए बिल्ली की तरफ चल दिये निम्बाहिडा की जनता ने उन्हें गोजन रसद आदी दी उधर एरनपुरा की सेनिक टुकडी जब मारवार के रास्ते दिल्ली की ओर बढ़ी तो आउवा के छाकुर कुशाय सिंग भी उनके साथ हुई उन्हें बित्वुरा नामत स्थान में कर्नल हीत को हराया 18 सितंबर 1857 को राजिस्थान के एजन्ट टु गवर्न जनरल जोर्ज लोरेंस के साथ आउवा में एक बार फिट अप्ट रही जोर्ज लोरेंस हार गया और क्रांतिकारी दिल्ली की ओर बढ़ गए उदर भरतपुर में महराजा ने विद्रूही सिमा का रुख देखते हुए अंग्रेज अफसर मेजर मॉरिशन को सला दी कि वो भरतपुर छोड़कर चला जाए मजबूर मॉरिशन 8 जुलाई 1857 को चला गया 11 जुलाई 1857 को अलवर में भी विद्रूह छड़ गया अलवर और आसपास के गाउं की जनता भी सिपाहियों के साथ हो गई उसने आग में घी का काम किया जैपुर में नवाब विलायत खां, मिया उस्मान खां और सादुल्मा खां की क्रांति यूजना विफल हो गई और उन्हें बंदी बना लिया गया इसी समय टोक की सेना ने भी विद्रूह कर दिया नीमच से आए क्रांतिकारी सिपाहियों के साथ मिलकर नवाब से भंदसुल किया और फिर बिल्ली की ओर चल पड़े मेवार के असंतुष्ट सामन गुप्त रूप से राजस्थान की क्रांतिकारी सेनाओं की लगातार मदद करते रहे वहाँ विद्रोह भड़कने की पूरी आशंका थी क्रांतिकारी सिपाही जब दिल्ली पहुँचे तो अंग्रेजी सेना में दिल्ली पर घेरा डाला हुआ था क्रांति दल ने पीछे से हमला बूल दिया अंग्रेजों को हटना पड़ा राजस्थान में सन 1857 की क्रांति का एक महत्वपूर्ण केंद्र था कोटा पुलिटिकल एजिंट मेजर बर्टन ने महराव से कहा कि वो जैदयाल, रतंलाल और जियालाल नामक अधिकारियों को उसके हवाले करते हैं इस बात पर भारतिय सिपाहियों और अंग्रेजों में मार काट छड़ गई थे मेजर बर्टन और उसके दोनों बेटे भी मारे गई थे इतिहासकार लिखते हैं कि कोटा के क्रांतिकारी इतने जोश में थे कि उन्हेंने मेजर बर्टन का सिर कात कर पूरे शहर में थमाया किन्तु इसके बाद अंग्रेजों में कोटा के विद्रो को दबाने के लिए दमन चक्र चलाया था 1857 की क्रांतिकी लप्ते सारे देश में बराबर भेलती जा रहे हैं देश का मध्यभाग भी विद्रो की आग में चलने लगा था ग्वालियर, ललितपुर, छतरपुर, सागर, विजरागवकर, रीवा, दमो, जबलपुर, मंडला, रायपुर, रामगड आधी जगाहों पर क्रांति फैल गई जबलपुर के पास पुर्वा में राजा शंकर शाह ने अपनी कोठी सही क्रांति संचालन की योजना बनाई थी बावंदी रेजिमन की सिपाहियों का आना जाना बराबर बना हुआ था किन्तु किसी खद्दार ने ये बात अंग्रेजों तक पहुँचा दी 14 सितंबर 1857 को क्याप्टन क्लर्प ने अंग्रेज सिपाहियों के साथ राजा शंकर शाह और उनकी बेटे रगुनाद शाह को गिरफतार कर लिया चेक पक मुकदमा चला और दोना बाब बेटे को अगले ही दिन तोपों से बांद कर उडा दिया गया राजा शंकर शाह और उनकी बेटे रगुनाद शाह के बलिदान से सारे क्षेत्र में अंग्रेजों के प्रती ख्रणा फैल गई भारत ये सिपाहियों ने उसी रात विद्रो की खूशना कर दी इसी खटना से बेचैन होकर विजे रागवगण के राजा सर्यू प्रसाद में भी विद्रो की खूशना कर दी राजा सर्यू प्रसाद की उम्र उस समय सक्त्रा साई की थी उसके सिपाहियों ने अंग्रेजों के घुड़े छिन लिये बाद में रीवा से अंग्रेज से ना आई ख्रामतिकारी सेना से युद्ध हुआ पराजित होने के कारण राजा सर्यू प्रसाद फकीर का वेश बना कर वहां से निकल गए परन्तु अंग्रेजों में उन्हें सन 1864 में गिरफतार कर लिया जबलपुर में उन पर मुकद्मा चला और काले पानी की सजा दी गई किन्तु राजा सर्यू प्रसाद स्वाभी मानी व्यक्ती थे उन्हें में आत्मात्या कर ली और इस तरह एक और स्वत्रंतिता से नानी शहीत हो गया इनी दिनों बखेल खंड के स्वत्रंतितावीर ठाकुर रणमत सिंग ने अजेगर में अंग्रेजों का शासन खत्म किया और मौगार छावनी पहुँचे जहां क्रांतिकारी से ना उन से मिल गई ठाकुर रणमत सिंग उस समय के क्रांतिकारी नेता तात्या टोपे और कुवर सिंग से संपर्ग बनाये हुए थे ठाकु रन्मत सिंग का युद्ध केवल अंग्रेजों के खिलाफ ही नहीं था बलकि उन सभी राजाओं के खिलाफ भी था जो अंग्रेजों का साथ दे रहे थी बिलसाय नामक स्थान पर उन्हेंने जनर्नल केसरी सिंग को पराजित किया फिर लेफ्टिनन्ट औस्वर्न की सेना से क्योटी के किले में भयंकर भडंत हुई अनेग भारतिय वीर शहीद हुई औस्वर्न मारा गया विजई ठाकुर रन्मत सिंग रीवा में आकर अपने घावों का इलाज कराने लगी अंग्रेजों ने रीवा के महराजा रगुराज सिंग पर दबाद डाला कि वो रन्मत सिंग को गिरफ़तार कराने में मदद करें बिल्ली पर पूरी तरह क्रांतिकारियों का अधिकार था समराच बहादुर्शा जफर, बेगम जीनत महल, सेनपती बख्त खां और कुछ अन्य नेताओं की सलाह से शासन का काम चल रहा था लेकिन दूसरी तरफ बिल्ली के बाहर कमपनी सरकार की सेना का फारी जमान था वो बिल्ली पर दुबारा अधिकार करने की पूरी कोशिश कर रहे थी पर ख्रांतिकारी सेनाई उन्हें लगातार पीछे भेज रही थी बिल्ली पर अधिकार करने के लिए कमपनी की सेना को पाच दलों में बाटा था प्रधान सेनापती विल्सन के नित्रत्व में पहले तीन दलों ने कश्मीरी गेट से प्रवेश करने की तैयारी की चौथा दल लेकर मेजर रीट काबुली दर्वाजे पर पहुंचा और सबजी मंडी की तरब से बढ़ने की योजना बनाई आखिर 14 सितंबर 1857 को सुर्योदय होते ही जर्नल निकलसन कश्मीरी गेट के पास दीवार की और बढ़ा तभी इधर से क्रांती कार्यों ने गोले बरसाने शुरू कर दिये दीवार के नीचे अंग्रेजों की सेना भारी संख्या में मारी गई लेकिन जर्नल निकलसन ने इसकी परवा नहीं की एक जगा दीवार कुछ तूट चुकी थी निकलसन ने वहाँ पर सीड़ी लगवा दिवार कूट कर शहर के अंदर जाना चाहता था आखिर निकलसन गोलों और गोलियों की पहुचार की परवा न करता हुआ दीवार पर चड़ गया और शहर के भीतर जा पहुंचा उसके बाद तूँ भारी संख्या में अंग्रेज सेने का अंदर पहुँच गया कश्मीरी गेट पर घवासान लड़ाई शुरू हो गया आखिर अंग्रेज सेनिकों ने कश्मीरी गेट का एक हिस्सा उड़ा दिया इससे करनल कैंप बेल भी अपनी सेना लेकर शहर के अंदर आ गया सबजी मंडी के पास क्रांपिकारी सेना ने मेजर रीच की सेना का मुकार्ला किया वहाँ भी घवासान लड़ाई हुई करनल कैंप बेल की सेना जामा मस्जिद की ओर बढ़ी मस्जिद में उस समय कई हजार मुसल्मान जमा थे उन्हें पता चल गया कि अंग्रेज मस्जिद उलाना चाहते हैं वो सब अपनी तलवारे लिए मुकाबले के लिए निकल पड़े अंग्रेजे वे इंपर गोलिया चलाई काफी लोग मारे गए पर इस से उनका होसला नहीं चूटा इतिहासकार लिखते हैं कि मुसल्मानों ने जिस फूर्पी से आक्रमन किया उससे कंपनी के बंदूग भारी सिपाही खबरा गए उन्हें दुबारा बंदूगे बहने का मौका है नहीं मिला करनल केंट वेल भी खायल हो गया दिल्ली में हुए 14 सितंबर के संगराम के बारे में अंग्रेज लेखक मानते हैं कि सन 57 की क्रांटी का ये सबसे भयंकर संगराम था उस दिन कंपनी के 66 अफसर और 1104 सिपाही मारे गए जबकि करीब 1500 क्रांटीकारी शहीद हुए थे 15 से 24 सितंबर तक दिल्ली की चप्पा चप्पा भूमी पर क्रांटीकारीयों ने अंग्रेजों से संगर्ष किया इसके बाद दिल्ली का तीन चौथाई शहर अंग्रेजों के कबजे में आ गया जगा जगा इमार्तों पर फिर से बिटिश छंडा लहराने लगा उधर 19 सितंबर की रात सिनापती बख्थ खां समराच बहादुशा जफर से मिला उसने बाश्शा के हिम्मद बंधाई और कहा तो बिल्ली हाथ से निकल जाने पर भी अभी हमारा कुछ नहीं बिगड़ा है तमाम मुल्क में आग लगी हुई है आप अंग्रेजों से हार मत मानिए आप मेरे साथ बिल्ली से निकल चलिए आखरी जीत हमारी होगी ठीक है बहादुश तुम कल सबेरे हमें मिलो अधर बख्त खां गया और इधर इलाही बख्ष बाश्या के पास आया इलाही बख्ष बाश्या का समधी था परंतु धन के लोग में अंग्रेजों से मिलकर बाश्या को दिल्ली से बाहर जाने से रोख रहा था अगले दिन सविरे समराच बहादुशा अगले अगले दिन सविरे समराच बहदुशा मुझ से पर्शा हुमाइयों के मगवेimetा बख्ष भाको मही मिलने के लिए बुलाया गया मगबरे के पूर्वी दर्वाजे की तरफ यमुना नदी के किनारे बख्त खां की फौश पड़ी हुई थी पूर्वी दर्वाजे से ही बख्त खां बहादु शाह से मिलने के लिए आया बख्त खां दिल्ली से निकल कर क्या हम महफूज रह सकेंगे हज़ूर आपका इखबाल बुलंद है दिल्ली के तर छोड़िए मुल्क के तमाम मिलाखों में आपके लिए इज़त है और वहाँ आप महफूज रहेंगे लेकिन इलाही बख्त खां उसकी बातों में मत आयों हज़ूर वो फ्रंग्यों से मिला हुआ है मैंने अपनी पौश तैयार कर ली है आप फॉरन निकल चलिए कोई आपका बाल बाका नहीं कर सकता बख्त खां मुझे तुम पर पूरा यकीन है ठीक है मैं थोड़ी देर में तुम्हारे साथ चलूँगा बख्त खां के जाते ही इलाही बख्ष फिर पहुँच गया सारे मुल्क में फिरंगियों में मार काट मचा रखी है आज नहीं तो कल आप पर मुसीबते आ जाएंगी मेरी मानिये फिरंगियों से दोस्ते करने में ही भलाई है हुजूर बुरा बाश्शा अजीब पशोपेश में पढ़ गया अभी इलाही बख्ष अपने दाओं पेच चली रहा था कि बख्ष पहुच गया अरे ये फिर यहां टपका हुजूर मैं आपका रिष्टेदार हूँ बहला मैं आपसे क्यों दगा करूँगा लेकिन ये बख्ष अठान है मुग्लों से अपनी ओम का पुराना बदला चुकाना चाहता है और आपके साथ धोखा करेगा अच्छा तो ठेर अम मजद देत होके बास अभी तेरा फैसले की देता हूँ अरे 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 ठेहरो बहादूर ठेहरो ये क्या पागलपन है बहादूर मुझे तेरी हर बात का यखीन है और मैं तेरी हर राय को दिल से पसंद करता हूँ मगर जिस्म की ओवत ने जवाब दे दिया है इसलिए मैं अपना मामला तक्दीर के हवाले करता हूँ मुझे को मेरे हाल पर छोड़ दो और बिसमिल्ला करो हमारे फिक्र मत करो अपने फर्ज को अंजाम दो दाश्या की बातें सुनकर बख्थ खां का दिल चूट गया वो करदन नीची करके पूर्वी दर्वाजे से बाहर निकलाया फिर तो इलाई बख्ष को मौका मिल गया वो फॉरन कैप्टन हट्सन के पास पहुँचा साहब देर मत कीजी जहीं मौका है बख्थ खां को बात्शाह ने नराज करके भीज़ दिया है आप पश्चिन के दर्वाजे से चलकर फॉरन बात्शाह को गिरफ़तार कर लीजी साहब फिर इलाही बख्ष लपक कर बात्शाह के पास पहुँच गया पीछे पीछे हट्सन बाहदुशा को गिरफ़तार करने पहुँचा उसे देखकर हैरान रहे गए बात्शाह ने अब इलाही बख्ष की सारी चाल समझती थी उन्होंने नफरत से उसकी और देखकर कहा इलाही बख्ष क्या तुमने इसी लिए मुझे बख्ष वां के साथ जाने से रोका कैप्टन हट्सन ने समराच बाहदुर्शा जफर बेगम जीनत महल और शहजाद जमावख्ष को गिरफ़तार कर लिया और उन्हें लाकर लाल कले में गयद कर दिया इसके बाद फॉरल ही कंपनी के बड़े अक्सरों की मीटिंग थी कैप्टन हट्सन और जेर्मन बिलसन की राय थी कि समराच बहादुर्शा को फॉरल मार डालना चाहिए लेकिन कंपनी के बड़े अक्सरों ने कहा किस से देश के हालात और जादा बिगर सकते हैं इसलिए उन्हें पैद ही रखा जाए उदर हुमाईयों के मकबरे में बादशा के दो बेटे मिर्जा मुगल और मिर्जा अख्तर सुल्तान और पोता अबुबकर अभी मौजूद थे ये लोग तैय नहीं कर पाये थे कि वो किधर जाए इलाही बख्ष को जैसे ही ये बात मालुम हुई तो वो भाग कर कैप्टन हट्सन के पास पहुँचा उसने हट्सन से कहा आप फॉरन चलकर बादशा के बागी दो बेटों और पोतों को गिरफतार कर लिजी वो लोग भाग नहीं वाले हैं कैप्टन हट्सन तुरंट मकबरे में पहुँचा और तीनों शहजादों को गिरफतार कर लिया इलाही बख्ष ने उन्हें उस वक्त यही भरोसा दिलाया कि वो जैनल विलसन से उनकी जान बख्षवा देगा अब हट्सन तीनों शहजादों को बग्गी में बिठा कर शहर की ओर ले चला अंग्रेज सैनिक सवार बग्गी को घेर कर चल रहे थी सन 1857 की क्रांती का दमन कदमे में अंग्रेजों को लगातार सफलता मिल रही थी इसका मुख्य कारण था हमारी आपसी फूट और हमारे ही लोगों द्वारा अंग्रेजों की मदद जाजी के तिले पर लहराता स्वाधिनता का हरा चंदा अंग्रेजों की आंख का कांटा बना हुआ था छे जनवरी 1858 को सरहूरोस एक विशाल सिना लेकर मौचावनी से जाजी के लिए रवाना हुआ रास्ते में रायगड, सागर, बानपुर, चंदेरी आधी विजय करता हुआ वो बीस मार्च को जाजी के पास पहुचा जासी में उस समय मध्यभारत के क्राम्तिकारियों का केंद्र था और रानी लक्ष्मी बाई के साथ आसपास के अनेक वीर क्राम्तिकारी मौचुद थी रानी लक्ष्मी बाई को जैसे ही सर्हुरोस के आने की खबर मिली उन्होंने जहांसी के आसपास का तमाम इलाका खाली करवा दिया जिससे शत्रु को रसत आदिना मिले लेकिन कुछ राजाओं ने अंग्रेजों की इतनी मदद की कि उन्हें जहांसी तक पहुचने में कोई कचिनाई नहीं हुई उधर रानी जहांसी का होसला बुलंद था वो ना सिर्फ ख्रांती कारियों का नित्रत्व कर रही थी बल्कि हर काम के निकरानी भी खुद ही करती थी उनके साथ पुरुषबीर ही नहीं बलकि महिलाएं भी थी जो युद्धुकला में प्रशिक्षन ले रही थी और मोर्चे बंदी में बड़ी तेजी से काम कर रही थी 24 मार्च 1858 को जासी की प्रसित भुक्तू घंगरच ने अंग्रेजों की सेना पर गोले बरसाने शुरू किये 25 मार्च को अंग्रेजों ने भी जवाबी हम लगिया 26 मार्च को कमपनी की सेना में शहर के दक्षनी ठाटक पर इतनी जबरदस्त गोलाबारी की कि छासी की तोपों को दिया जाना पड़ा तब पश्चिमी ठाटक के तोपची घुलाम गौस खाने अपनी तोप का मूँ अंग्रेजी सेना की ओर कर दिया घुलाम गौस खान की गुलंदाजी के सामने कमपनी की सेना नहीं ठहर सकी और उसकी तोपें चुप हो गए गुलाम कॉस्का की इस बहादुरी से खुश होकर रामी ने उसे सोने का कड़ा इनाम दिया था 28 और 29 मार्च को भी जहासी की तोपो ने दुश्मन को भारी नुक्सान कोंग जाया किन्तु अगले ही दिन अंग्रेजों की तोपो ने नगर की दिवार का एक हिस्सा तोर दिया इससे जहासी की सेना का मनुबर थोड़ा कमजोर तो हुआ लेकिन रानी के नित्रत्र में रातों राट ग्यारा मिस्त्रियों ने कंबर ओर कर दिवार को ठीक कर दिया सवेरा होते ही जहासी की तोपे फिर गरजने लगी अंग्रेजों ने भी पूरी ताखोत सो अपना आक्रमन शुरू कर दिया दोनों और के लोग मारे गए फिर भी रानी लक्ष्मी बाई सभी मोर्चों पर खुद जाकर सेनिकों का होस्ता बरहा रहती पीन अप्रेयल को जहासी की स्थिती कमजोर होने लगी अंग्रेजों की विशाल सेना और गोला बारूत के आगे क्रामतिकारी सेना का टिक पाना मुश्किल हो गया फिर भी रानी घोडे पर सवार दोकर अपनी सेना के सिपाहियों और अपसरों के होस्ते बढ़ा रही थी और बिजली की तरह सभी मोर्चों पर पहुँचकर जरूरी आदेश दे रही थी उस दिन शहर के सदर दर्वाजे पर अंग्रेजों ने भारी मोर्चा बंदी की थी नगर की दिवार पर सिढ़ने अलगा ली थी और उनसे चड़कर अंदर आने की कोशिश हो रही थी किन्तु जहांसी की दिवारों से गोलों और गोलियों की इतनी जबरदस्त बोचार हुई कि अंग्रेजों की सेना को पीछे हट जाना पड़ा किन्तु उधर दक्षनी दर्वाजे पर किसी विश्वास खाती में द्वार खोल दिया और अंग्रेजों की सेना नगर में विजय का डंगा बजाती हुई खुस गए रानी ने किले की दिवार पर से नगर निवासियों पर कंपनी की सेना के जिल्म देखी उन्होंने तुरंट एक हजार सिपाही लिए और मुकाबले के लिए बढ़ी अब तलवारों और बंदूकों की लड़ाई शुरू हो चुकी था रानी ने इतनी बहादुरी से युद्ध किया कि अंग्रेजी सेना को पीछे हटना पड़ा किन्तु रानी के कई वीर सर्दार और बहादुर तोपची इस युद्ध में मारे गए उधर उत्तर दिशा का सदर दर्वाजा भी खुल गया और कंपनी की सेना वहाँ से आगे बढ़ने लगी रानी ने सोचा कि विश्वास घातियों के कुछक्र के कारण अब और यहां ठहरना संभब नहीं रह गया है इसलिए यहां से निकल कर कहीं और जाएं और वहां से क्रांती का संचालन करें उसी रात को रानी लक्ष्मी बाई ने जहांसी छोड़ने का निश्चे किया उनकी दो सहेलिया सुन्दर और मुंदर और दस पंद्रा सवार भी उनके साथ जाने को तैयार हो गए आधी रात के समय रानी ने अपनी पीट पर दत्तक पुत्र दामोदर राव को बांधा और कले की दिवार से हाथी की पीट पर कूत पढ़ी उनका प्यारा सफेद खुड़ा तैयार था साथ जाने वाले वीरभी तैयार थी अब रानी कालपी की ओर बढ़ी उदर लेटनेंट बोकर को जैसे ही पता लगा उसने रानी का पीछा किया सवेरगे हुने तक रानी मांडेर गाउंगोची जहां दामोदर राव को बूट पिलाया तक पीछा करते हुए लेटनेंट बोकर के आने की खबर हुई जब लिफ्टिनेंट बोकर और रानी का आमना सामना हुआ तो रानी ने अपनी तलवार के एक ही वार से उसे मार किराया अंध में उसके साथ ही भी सिर्वर पैर रखकर भागी सारा दिन और आधी रात तक लगातार दोरता हुआ रानी का घोड़ा कालपी पहुँचते पहुँचते ही गिर कर मर गया रानी को इससे बहुत दुख हुआ कालपी में उस समय नाना साहब के भतीजे राउ साहब और सिनपती तात्यकलों पे मौझूद थे रानी ने उनके साथ बैच कर सारी स्थिती पर विचार किया उधर बांदा के नवाब, शाहगर और बांपुर के राजा भी अपनी अपनी सेना लेकर कालपी आ गए सर्फिरोज अपनी सेना लेकर कालपी आ गया वहां रानी के नित्रत्व में क्रांतिकारी सेना ने घमासान युद्धु किया अंग्रेजों की सेना के होसले कमजोर पड़ गए किन्तु उन्होंने संगठत होकर फिर से हमला किया और क्रांतिकारी सेना को हार कर पीछे हटना पड़ा 24 मई को कम्पनी की सेना ने कालपी में प्रवेश किया रानी लक्ष्मी बाई अपने साथियों को लेकर कालपी से निकल दें उधर तात्या टोपे चुकचाप गौलियर पहुँचे और सिंधिया की सेना तथा गौलियर की जनता को क्रांती सेना का साथ देने के लिए तैयार कर लिया गोपाईपुर में तात्या टोपे ने रानी लक्ष्मीबाई और राव साहब को बताया कि गौालियर की सेना की मदद से हम कंपनी की सेना को हरा सकते हैं गौालियर पहुचने पर ख्राम्तिकारी सेना का बड़े हर्ष सिस्वागत हुआ गौालियर की ख्राम्तिकारी सेना ने पूरी मदद की तयारी कर रखी थी तीन जून 1858 को गौालियर के फूल बाग में बहुत बड़ा दर्बार कुआ इस दर्बार में रुहेला, राजपूत और मराचा पल्टने भी मौजूद थी नाना साहब के भतीजे राव साहब को पेश्वा का प्रतिनधी मान कर सम्मानिक किया गया तात्या टोपे को प्रधान सेना पती बनाया गया और बीस लाथ रुपए सेना में मांगे गया उधर सर्फियूरोज ने निश्चे किया कि इस समय तुरंट गौालियर पर हमला करना चाहिए उसे तात्या टोपे की संगठन शक्ती का सबसे जाधा डर था इधर राणी लक्ष्मी बाई ने राओ साहब आदी सभी को चेतावनी दी कि ये समय पुर्सक में बैठने का नहीं है बलकि सेना को मुकाबले के लिए संगठत करना जरूरी है किन्तु राणी की इस सलाह पर उन लोगों ने धान नहीं दिया आखिर सर्हिरोज अपनी सेना लेकर गॉालियर बहुंच गया क्रांती कारी सेना तैयार नहीं थी फिर भी तात्य टोपे ने आगे बंकर मुकाबला किया इनको क्रांती कारी सेना हार गया 17 जून 1858 को राणी लक्ष्मी बाई और सेना पती जर्नल स्मित का मुकाबला हुआ राणी की दोनों सहेलिया सुन्दर और मुंदर भी साथ थी स्मित ने कई आख्मान किये किन्तु राणी लक्ष्मी बाई ने हर बार उसे पीछे ख़देर दिया इतिहासकार लिखते हैं कि उस दिन सुभा से शाम तक राणी लक्ष्मी बाई घोड़े पर सवार युद्ध भुनी में अध्वुत वीर्ता के साथ लगती रही और विजई भी 18 जूम को जर्नल स्मिथ और अधित सेना लेकर फिर से गौलियर के पूर्वी भाटक पर पहुंचा उस दिन दरसल अंग्रेजों में कई मुर्चे खोल दिये थे इस बार जर्नल स्मिथ के साथ सर यूरोज भी था कहते हैं उस दिन सवेरे जब रानी अपनी दोनों सहीलियों के साथ शर्वत पी रही थी तो खबर आई कि कंपनी की सेना बढ़ी चलिया रही है बहुत बढ़ी फोज है रानी ने तुरंट शर्वत का कटोरा फीट दिया और युद्ध के लिए निकल पड़े एक अंग्रेज पर तक्षदर्शी लिखता है तुरंट सुन्दर रानी मैदान में पहुँच गए उसने बार बार तूपानी गती से सरहुरोज के सेना पर हमला किया लेकिन उसके सेम कि तादार लगातार कम हो रही थी आखिर रानी लक्ष्वी बाई चारों ओर से खें गया लेकिन रानी ने फिर भी मुकाबला किया उस समय रानी की दो सही लिया और दस पंदा सवारी शेश थी रानी तलवार से अपना रास्ता साथ करती हुई आगे पड़े अंग्रेज अ लेकिन आगे नाला आ गया और रानी का घुड़ा नया था उसने बहुत कोशिश की कि घुड़ा नाला पार कर जाए लेकिन घुड़ा अड़ गया तक तक पीछा करते हुए अंग्रेज सैनिक वहां पहुँच गया तभी एक अंग्रेज सैनिक ने पीछे से रानी के सिर पर वार किया सिर का दाहिना भाग अलग हो गया फिर भी रानी ने गूंकर एक वार में ही उस सैनिक को मार दिया कभी एक और बार हुआ और रानी खून से लख पर हो गया घोरे से गिरते गिरते भी रानी ने उस अंग्रेज सैनिक को भी मार दिया तब तक रानी लक्ष्मी भाई का वफादार नौकर राम चंदर राव देशमुक पहुँच चुका था घायल और बेहोश रानी को उठा कर वो पास ही एक साधू की कुटिया में ले गया ताकि उनका मुद्च शधीर अंग्रेजों के हाथ न लगी आवत में क्रांती का केंद्रु थी बेगम हजरत महल आवत की जनता ने उनके बेटे पिरजिस अदर को गद्धी पर बिठा दिया था वो अभी नाबालिक था इसलिए शासिन का काम बेगम हजरत महली संभाल रही थी अंग्रेज लेखक रसल लिखता है बेगम में अध्भुच सहस और युग गिता थी बेगम ने हमारे साथ अखंड युद्ध का एलान कर दिया था दूसरी तरफ सारे अवज ने शांती, कानून और विवस्ता कायम क अधर जर्नल हेवलोक कानपूर से लखनव की और बढ़ने के कई प्रेथ न कर चुका था लेकिन उसे सफलता नहीं मिल रही थी क्रांतिकारी सेना उसे आगे बढ़ने नहीं दे रही थी हेवलोक एक बार फिर 20 सितंबर 1857 को विशाय सेना लेकर लखनव की और बढ़ा इस बार उसके साथ नील, आउट्रम, कूपर और आयर जैसे चार अनुभवी जर्नल भी थे रास्ते में अवद की जनता ने जगा जगा कंपनी की सेना का विरूत किया किन्तु इस बार अंग्रेजों के होसले बढ़ी होगी उन्होंने जिस गाओं पर फरा जंडा फेरादा देखा उसे जला कर राख कर दिया, निवासियों को मार डाला 23 सितंबर को लखनव के पास आलम बाग में कंपनी की सेना और क्रांती कारी सेना में जम कर मुकाबला हुआ लेकिन तभी बिल्ली में दुबारा अंग्रेजी राज कायन हुनी की खबर आए इससे अंग्रेजों के होसले और बढ़ गए 25 सितंबर को अंग्रेजी सेना चार बाख के पुल के पास आप हुची क्रांती कारी सेना के साथ यहाँ भी खमासान युद्ध हुआ कंपनी सेना का भारी नुक्सान हुआ इसी दौरान इलाहबाद में दमन करने वाला मश्गूर सेना पती जर्नल मील मारा गया कंपनी की सेना लड़ते लड़ते रेजिडेंसी पहुँच गई इसका नित्रित गुर्ण हैब लॉक कर रहा था रेजिडेंसी में एक क्रांटिकारी सेना ने खेरा डाल दिया अंग्रेशों की सेना रेजिडेंसी में कैद हो गई आखिर ब्रिगेडियर ग्रांट एक बड़ी सेना लेकर आलमबाफ पहुँचा 14 नवंबर को आलमबाफ की ओर से ब्रिगेडियर ग्रांट ने और रेजिडेंसी की ओर से हेबलोफ और आउट्रम ने ग्रांटिकारीयों को दबाना शुन तुट 16 नवंबर को सर पॉलिड केमबल ने अपनी सेना के साथ शिकंदर बाफ परहमना किया क्रांटिकारियों ने यहां अद्भूत सहाथ दिखाया इसके बाद दिल खुश्बाख, शाह नजब, मोती महल आदी अनेक स्थानों पर 23 नवंबर तक युद्भू जारी रहा वेजिडेंसी में गैद अंग्रेश छूट गया, किन्तु लखनव शहर अभी तक क्रांटिकारियों के हाथ में था इसी बीच कानपूर पर तात्य टोपे के कबजे का समाचार मिलते ही कैम बिल कानपूर की ओरवाना हुआ उधर लखनव में जैनल आउट्रम मूर्चा समभाले रहा लखनव में उस समय क्रांटिकारियों के संगठन और नित्रित्व का काम क्रांटिनेता मौलवी एहमद शह देख रहे थे अंग्रेज इतिहासकार लिखते हैं कि फैजाबाद के मौलवी एहमद शहा में एक महान आंदोलन चलाने और विशाल सेना का नित्खत्व करने की अद्भुतियों के दादे आलम बाग पर जितनी बार भी नब्धुगवे मौलवी एहमद शह अपने खोड़े पर सबसे आगे लड़ती वे दिखाई देते थे अवद में खरांतिकारियों का संगठन इतना जबरदस्त था कि अंग्रेजों को वहाँ पैर जमाना मुश्किल हो रहा था अवद की अधिकांश प्रजा लगभग सखी राजा जमिदार और तालुकितार सच्चे उच्जा से नवाब विर्जिस कदर और वेगम हजरत मिहल के लिए अपना मपलिदान देने के लिए तयार थी इनमें राना बेनी माधव का नाम बड़े आदर के साथ लिया जाता है राना बेनी माधव में जनसंगठन और छापा मार युद्धकला की अध्भुतियों किता थी अंग्रेजों ने उन्हें अपनी और मिलाने के लिए बहुत लालश दिये किन्टू राना बेनी माधव में बेगम हजरत महल का साथ नहीं छोड़ा 15 जनवरी 1858 को फिर युद्ध छिड़ा उस दिन मौलवी एहमद शाह के हाथ में गोली लगी 17 जनवरी को ख्रान्तिकारियों के एक और मुख्य सिनापती विदेही हनुमान खायल हुए और उन्हें अंग्रेजों ने पकड़ लिया इसी दिन राजा बाल कृष्ण सिंग के मृत्य हुए 15 फरवरी 1858 को हाथ की चोट ठीक होने पर मौलवी एहमद शाह फिर युद्ध के लिए तैयार हो गए लेकिन अब लगनव में अंग्रेजों की सिनाव का भारी जमा हो गया था वो यहां क्रान्तिकारियों का दमन करने के लिए पूरी ताकत लगा देना चाहते थे उधर बेगम हजरत महल मरदाना वेश पहन कर हथियार बांधे ग्रान्तिकारी सिपाहियों के होसले बढ़ा रही थी बेगम हजरत महल ने स्त्रियों का एक पूरा संगठन तयार किया था महलों की बांधियां उनकी निग्रानी में कवायत किया करती थी महिला जासूसों का एक अच्छा संगठन भी उन्होंने तैयार किया था इतिहासकार लिखते हैं कि काश बेगम हजरत महल ने सैनिक शिक्षा पाई होती तो वो तमाम मर्द सिनापतियों से कई गुना अच्छी कमांडर सावित हुई होती लग्नव की एक एक इंच भूमी पर युद्ध शुरू हो गया था वेगम हजरत महल भी हाथी पर सवा होकर युद्ध के लिए निकलाई थे 1857 के स्वतंतुता संग्राम को दबाने में हाला कि अंग्रेजों ने सफलता पार रिखी फिर भी विद्रोह की आग कई जगासों लगती रही मुस्लिम संप्रदाय का एक धार्मिक वर्ग जो वहावी के नाम से विख्यात था अंग्रेजों का लगातार विरूत करता रहा इस आंदोलन का जूर उत्तर भारत में था पेशावर और पटना में इसके केंद्र थे वहावियों का संगठन इतना मस्बूत था कि सन 1830 में इन्होंने पेशावर पर अधिकार कर लिया था उधर दक्षन बंगाल में 24 बर्गना नदिया और फरीदपुर में भी वहावियों का अच्छा प्रभाव था वहाँ के किसान तीतो मिया के नित्रित्व में विद्रोह के लिए उठ खड़े हुए थे और अंग्रेजी राज समाथ होने की खोशना करती थे चारों और विद्रोह फ़र गया आफिर अंग्रेजों की सेना विद्रोहियों को दबाने के लिए आगए फिला संहश हुआ तीतु मिया मारे गए और 340 वहादी पकड़े गए इस तरह वहादी आंदोनन जो शुरू में अधार्मिक रंग लिए हुए था अंग्रेज विरोधी हो गया और आजादी का समर्थ बंद गया उधर सीमा प्रांथ के वहादियों में अंग्रेजों से 1858 और 1863 में दो बार उद्धला ला आफिर गिसंबर 1863 में अंग्रेजी सेना में मलका के मजबूत पिले को जीत कर वहादी आंदोनन पर भारी चोट गिए अंग्रेजों ने सीमा प्रांथ के वहादियों को पकड़ कर उन पर मुकदमे चला गया सन 1861 में एक वहादी नेता अमीर हाँ पर मुकदमा चलाया गया वहादियों ने पैरवी करने के लिए मशूर अंग्रेज वकील मिस्टर एनसटी को खड़ा किया मिस्टर एनसटी ने अंग्रेज होकर भी वहादियों के पक्ष को बड़ी मस्बूती से अदालत में रख़ा उनकी दलीलों को वहादियों ने उस्तक्रूप में प्रकाशित कर दिया जिससे उनका अच्छा प्रचार हुआ जज ने मुकद्बा तो खारिच कर दिया किन्तु अमीर हां को नहीं छोड़ा गया ये अंग्रेजों के काले कानूनों का एक नमूना था इस पर एक दिल मौका पाकर अब्दुल्ला नामक एक वहावी में जज पर छुरे से हमला कर दिया बात में इसके लिए अब्दुल्ला को हासी हो गए उधर पटना में वहावी आंदोलन के नेता थी मौलवी एहमदुल्ला इन पर विटिश सरकार के खिलाफ योजना बनाने और सीमा प्रांट के विद्रुहूं की मदद करने का आरूप था मौलवी एहमदुल्ला पर फॉरण मुकदमा चलाया गया जूटे गवाहों के बयान दिये गए और मौत की सजा दी गए लेकिन बाद में हाई कोट में उस सजा को आजीवन कारावास में बदर दिया इस फैसले के तुरंट बाद मौलवी एहमदुल्ला को अंडुमान भीज दिया गया और पटना में उनकी संपत्ति नीलाम कर दी गई इतिहास का लिखते हैं कि अंडुमान पहुचकर भी मौलवी एहमदुल्ला इस आंदोलन को जीवित रखने का लगातार प्रैपन करते रहे भारतिये स्वतंतुता आंदोलन के इतिहास में तुका विद्रोव का अपना अलगी महत्व है सद्गुरु राम सिंग इस आंदोलन की नेता थे सद्गुरु राम सिंग का जन्म लुध्याना के भेणी गाउं में हुआ था वो कम उम्र में महराजा रंजीत सिंग की सेना में भरती हो गए थे किन्तु जब बाद में इस राज्य को अंग्रेजों ने अपने सामराज्य में मिला लिया तो चारों तरफ बेचैनी फैल गई सद्गुरु राम सिंग बहुत दुखी हुई उन्होंने सूचा कि अंग्रेजों के गुलामें से छुटकारा पाने का अब कोई रास्ता नहीं है इसलिए उन्होंने सब तरफ से ध्यान हटा कर भजन पूजन में मन लगा लिया सद्गुरु राम सिंग की भक्ती का इतना यश फैला कि भेणी एक तीर्थ स्थान बन गया अनेट लोग उनके शिश्य बन गए उन्होंने इस नए संप्रदाय का नाम रखा कूका या नामधारी संप्रदाय धीरे धीरे सद्गुरु राम सिंग के मनने विचार आया कि क्यों न ऐसे भक्तों का एक संगठम बनाया जाए जो अंग्रेजों के खिलाफ काम करे उन्हीं दिनों सद्गुरु राम सिंग की भेट महराष्टु से आये संथ रामदा से हुए देश की दिनों दिन बिगड़ती स्थिती, सूखा, अकाल, अंग्रेजों के जुल्म आदी विश्यों पर बात चीत हुए संथ रामदास ने कहा कि इन समस्यां का हल करने के लिए देश का आजाद होना जरूरी है सद्गुरु राम सिंग ने असहयोग की नीती अपनाई उन्होंने अपने शिश्यों से कहा अंग्रेजों की अदालतों में न जाओ, उनके विद्यालेयों में न पढ़ो जब अंग्रेजों को सद्गुरु राम सिंग की असहयोग नीदी और उनकी अलग से चलने वाली डाक विवस्था के बारे में पता चला तो वो चौकन में हो गए सद्गुरु राम सिंग ने अपना काम गुप्त रीति से शुरू कर दिया ये कह हुआ कि भीतर ही भीतर लोगों को अंग्रेजी राज के खुलाफ विद्रोव के लिए तयाद किया जाए पांच वर्षों तक गुपत रूप से काम चलता रहा लेकिन एक दिन सद्गुरू के चेले यात्रा पर जा रहे थे कि एक शिष्य को कसाईयों ने खेल लिया उन्टी सीदू सुनाई और अप्मानिक दिया क्रोट से भरा हुआ वो शिष्य सद्गुरू के पास आया जगड़े की बात बताई और बोला अब शान्ती से काम करना मिश्किल है आप अभी विद्रोव के लिए आदेश दें सद्गुरू ने शिष्य को समझाया पर वो आपने से बाहर वे चुके थे वो मलें कोटला के खिले की और हथियार लेने के लिए दौर पड़े हथियार लेकर वो सब युद्ध के लिए निकल पड़े शिष्यों ने सद्गुरू की आग्या के बिना युद्धु छेड़ दिया था सद्गुरू इस स्थिती से बहुत दुखी हुए उन्हें कहा मैं उनका समर्थन कैसे करें उधर से अंग्रेज से ना गई सभी शिष्य गिरफ्तार कर लिए गया और इहें तोपों के मुझ से बांद कर उड़ा दिया गया इन्हें विद्रुलियों में एक शिष्य तेरा वर्ष का बालक था अंग्रेज अपसर ने उससे कहा अगर तुम कहड़ो कि सट गुरु राम सिंग से तुमारा कोई संबन नहीं है तो बाय तुमे छोड़ दूँगा लेकिन अपने गुरु की बुराई सुनते ही उस बालक ने छपक कर अंग्रेज की दाड़ी पकड़ लिए अंग्रेज अफसर और उसकी सिपाहियों ने दाड़ी छोड़ाने की बहुत कोशिश की परसफल ना हुए अफसर ने गुस्से में बालक का हाथ काटने का अदेश दे दिया सिपाही ने पलक मारते ही बालक का हाथ काटकर अलग कर दिया और इसके बाद उन्होंने बालक के टुकडे टुकडे कर दिये लेकिन शिश्यों की सद्गुरु के प्रती भावना को देखकर अंग्रेज परेशान हो उठे उन्हें लगा कि एक तिन सद्गुरु राम सिंग एक बड़ी ताकत के रूप में सामने आ सकते हैं इसलिए उन्हें मलेर पोटला में विद्रू के आरोप में गिरफ़तार कर दिया गया हालां कि उससे उनका कोई संबंद नहीं था सद्गुरु राम सिंग और उनके कुछ अनुयाईयों को रंगुन भेश दिया गया जहां 14 वर्ष बार उनका दिहान थो सद्गुरु राम सिंग देश की आजादी की लड़ाई में अपनी अमिट्र छाप छोड़ गया उधर बिहार के संथालों ने एक बार फिर आजादी का नारा बुलंद किया चोटा नाकपुक शेत्र में संथालों ने इससे पहले भी सन 1885 में शोषण के विरुद्ध सशेस्त्र क्रामती छेड़ती थी उस समय संथालों के दो मेंका सीदू और उसके भाई कालू ने 16 जुलाई 1856 को अंग्रेजों से पहली बार खुला युद्धी किया था अंग्रेज पराजित हो थे और वीर भूम और रानी गंज का बहुत सा ख्षेते संथालों के कबजे में आ गया था फिर कलकत्ते की और बहते हुए तीस हजार संथालों से अंग्रेजों की भुरन थे इस लड़ाई में दस हजार संथाल मारे कल अंग्रेजों ने उन पर अपना आतंक जमा दिया सन 1871 में पुना संथाल वित्रों भड़का पर अंग्रेजों ने इसे दबा दिया वित्रों तब तो गया पर बंद नहीं गुआ इसके बाद बिहार के रांची और सिंग भूम जिलों के मुंदा आदिवासियों ने अंग्रेजों के शोशन और अत्याचार के खिलाफ फिर वित्रों किया इस वित्रों का नेता था एक यूवक मुंदा बिरसा बिरसा कुछ पढ़े लिखे थी उन्होंने उस समय के समाज और शासन की स्थिती देखकर ये महसूस किया कि न्याय पर आधारित भूमी विवस्था और शोशर से बचने के लिए लंबा संखर्ष करना होगा दूसरी ओर बिरसा ने आधिवासी समाज की जिस तरह सेवा की उससे वो जन्दी ही लोकप्रिय हो गया बिरसा ने जहां आधिवासीयों में व्याप्त अंध विश्वासों को दूर किया वहीं इसाई मिश्णरियों के फैलते प्रभाब को भी रूपने की कोशिश की उन्होंने किसानों को शोशन के खिलाफ चगाया आखिर मुंडा बिरसा की लोकप्रियता और शोशन विरोधी कारियों को देखकर अंग्रेजों में उन्हें गिरफतार करने की कोशिश की इस पर मुंडा आधिवासीयों ने जहाद चिर दिया फिर भी अंग्रेजों ने बिरसा को एक राद गिरफतार करी लिया बिर्सा को दो साल की सजा देकर हजारी बाग जेल में रखा गया जेल में वो हमेशा आधिवासियों के अधिकारों की रख्षा के लिए सोचते रहते दो साल बाद जब मुंदा बिर्सा जेल से छूटे लिए तो उन्होंने चल खिद नेक सभागे प्राचीन मुंदा राज्य के एदिहासिक स्थलों और मंदिरों के दर्शनों की योजना और राजनैतिक चेतना जागरत करने की कारवाई शुरूखी इस पर अंग्रेश फिर उन्हें पकड़ने के लिए आये पर मुंदा बिर्सा कहां हाथ आने वाले थी वो आदिवाशियों का संगठन कर उन्हें विद्रूख के लिए तयार करने में चुट गए उन्हें अपने गदिविद्यों का केंद्रू डुम्बरी में बनाया जो चारों और से पहाड़ियों से खिरा है होली के अफसर पर आयोजित सभा में बिर्टिश सरकार और महरानी विक्टोरिया के पुत्म जलाए गए इसके साथ ही बड़े पैमाने पर विद्रूख की योजना बनाई गई बिर्टिश अधिकारियों को हटा कर बिर्सा के नेत्रित्र में नए राज्य की स्थापना के तैयारी शुरू हो गई आखिर योजना के अनुसार सिंग भूम जिले के चक्रधर्पुर राची के खूटी कर्रा तोर्पा तसार और बलिया में विद्रूख भड़ा पुठा अंग्रेज सेना तुरंत विद्रोहियों को दबाने के लिए सक्रिये हो उठी सेल रकाब की पहाड़ी पर जबर्दस्त युद्ध हुआ आदिवासी पीरों और पक्त्रों से अंग्रेजों की गोलियों का मुकाबला कर रहे थी चारों तरफ आतंग दमन और अत्याचार का वादावरान फैल गए भारी संख्या में आदिवासी मारे गए विद्रों एक तम ठंडा कर दिया गए पर बिर्सा पकड़ में नहीं आ रहे थी अंग्रेजों ने उनकी किरफतारी के लिए पुरसकार खोशित किया बिर्सा किसी तरह जंगलों में छिपते भटकते समय काट रहे थी कि एक दिन उनकी ही साथियों ने धन के लालच में उन्हें पकड़वा दिया जेल की खैद में बिर्सा का स्वास्थे बिकर गया और उनका देहान थो गया किन्तु आज भी वहां बिर्सा को देवताओं के समान पूजा जाता है भारत में अंग्रेजी राज की स्थापना का सबसे पहला दुश परणाम ये हुआ कि देश की आर्थिक स्थिती बिकर गए भारत की आर्थिक संपत्ती इंग्लं जाने लगी यहां के परंपरागत उद्योग धंबे नष्ड होने लगे और इंग्लं के उद्योग पंखने लगे कच्चा माल इंग्लं जाने लगा कच्चे माल का उत्पादन करने वाले किसान, मजदूर, कारिगर और अन्न लोग दिन बदिन अंग्रेजों के बनाए अंधे कानूनों की गिरफ्त में फस्ते चले गए दक्षण बंगाल में नील की खेती करने वाले किसानों में भारी असंतोश फेल चुका था इसका कारण ये था के नील, चाय और कहवा बागानों का प्रवन्द और संचालन अंग्रेजों के हाथ में आ गया था इन बस्तोव की इंग्लेंड और यॉर्ट के देशों में भारी मांग थी अंग्रेज अपसर किसानों को चावन की बजाए नील की खेती करने के लिए मश्बूर करते इससे गरीब किसानों के लिए पेट भणना भी एक समस्या बन गई मजबूरी में किसान जो नील पैदा करते थे उसे अंग्रेज उत्पादन खर्च से भी कम दामों में खरीदते थे इस तरहा किसानों का भारी आर्थिक शोशन होने लगा गरीब किसान कंगाल हो गए उनके लिए पेट भणना एक समस्या बन गई जब अंग्रेजों ने एक चानून बनाकर नील की खेटी का उत्पादन अपने अधिकार में ले लिया तो किसानों में विद्रूँ कर दिया उन्हें में लगान देना बंद कर दिया नील कितार्खानों और गोदामों में आग लगा दी इस विद्रोग को दबाने के लिए अंग्रेजों ने निहत्थे किसानों पर बहुत चुल्मधाए ये विद्रोग सन 1869 से 1861 तक चला हलाकि इसके बाद जर्मने से नील आने लगी थी और किसानों को मुक्ती मिल गई थी सन 1872 और 1872 में पूर्वी बंगाल के धाका, बकरगंच, पबना, बोगरा और अन्य कई जिनों के किसानों ने लगान न देने का आंदूलन शुरू कर दिया ये आंदूलन भी अंग्रेजी राज की शोशन नीती के खिलाफ एक खुले वित्रो के रूप पे सामने आया उधर सन 1889 में दक्षण में गोदावरी एजंसी के अंतरकत आदिवासियों ने रम्पा और गोलकुंडा में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था इस आदिवासी विद्रोह का नायक था चंद्रयया विद्रोहियों ने दो पुलिस स्थानों में आग लगा दी थी इसके बाद चंद्रयया के नित्रत्व में वो आदिवासी चिंतूर गाउं फ्योर बढ़े यहाँ पुलिस से उनकी जबर्दस्त भुद्धियर थी आखिर विद्रोही भाग निकले अंग्रेजों नो उनका पीछा किया घायल चंद्रयया को उनके साथ ही उठा कर सुरक्षित स्थान पर ले गए 12 फरवरी 1880 को चंद्रयया की हत्या करती गई उसके तमान साथ ही पकड़े गए सारे इलाके में पुलिस ने आदिवासी विद्रोहियों का दमन किया सन 1870 में पूर्णा की सारवजनिक सभाव में न्याय मूर्ती, महाधेव, कोविंद, रानाडे ने भारत की आर्थिक स्थिती और गरीबी राष्ट्रिय व्यापार्नीती और खर्चीले ब्रिटिश शासन पर तीन व्याठ्थान दिये रानाडे ने कहा था कि अंग्रेजों को उचे और अधिक वेतन वाले स्थान दिये जाते हैं जबके भारतियों के साथ ऐसा नहीं होता भारतियों की योग्यता का ब्रिटिश शासन आदर नहीं करता रानाडे के इन भाष्णों को सुनने के लिए एक युबक जाया करता था वासुदेव बलवन्थ खड़के वो इन भाष्णों से बहुत प्रभावित हुआ उसने निश्यक हिया कि वो आजादी के लिए लोगों में नई चेतना का संचार करेगा वासुदेव खड़के हर शनिवार और रविवार की छुट्टी के दिनों में गाउं में जाने लगे गाउंवालों को इखटा करके भाषन देते उनमें राष्टियता की भावना जगाते और बहुत ही सरल भाषा में लोगों को आजादी का मतलब समझाते वो पूना में भी चौक चौक घूंते और ठाली बजा कर लोगों को अपने व्याख्यान की सूचना देते के आज शाम शनिवार बारा के सामने मेरा भाषन होगा अपना देश आजाद होना ही चाहिए उसे आजाद करने के उपायों के बारे में ही मैं विस्तार से कुछ कहूंगा आप जरूर आएं सन अठारे सो छेप्तर में महराष्ट्र में भयंकर अकाल पड़ा वासुदेव भड़के ने सादू के वेश में अकाल प्यूडित इलाखों का दौरा किया और जो कुछ देखा उससे उनका हुर्दय फटने लगा उन्होंने सूखे हुए कुएं तालाग नदियां देखे पानी और राशन के अभाव में दम तोड़ते इंसानों को देखा मवेश्यों का तो और भी बुरा हाल था उधर ब्रिटिश सरकार के प्रदेति बनकर इसाई मिश्णरी के लोग मौके का फायदा उठा रहे थे वो लोगों से कहते तो इसाई बन जाओं हम तुम्हे खाना देंगे ये देखकर वासुदेव फड़के समझ गए कि इस सब के लिए जिम्मेदार है प्रिटिश शासन जिसे उखाड फ्हेंगना ही होगा वासुदेव फड़के के खुदय में विद्रूह की आख सुलक चुकी थी वो लोगों को विद्रूह के लिए तयार करने लगे लेकिन उनका साथ देने के लिए कोई तयार नहीं हुआ वासुदेव फड़के देशी रियासितों के राजाओं से भी मिले और क्रांती के लिए मदद मांगी लेकिन निराशा ही हाथ लगी अब वो समझ गए कि सशस्त्र क्रांती के अलावा कोई और रास्ता नहीं है वो जानते थे कि अंग्रेजों से टक्कर लेना आसान नहीं है और इसी लिए शेहर के लोग उनका साथ नहीं दे रहे हैं तभी उन्हें छत्रपती शिवाजी की आदाई जिन्हुने ग्राम वासियों और आदिवासियों की सेना बनाई थी इस तरह वासुदेव फड़के ग्राम वासियों और आदिवासियों को इखटा कर उन्हें लड़ाई का प्रशुक्षन देने लगे अब वासुदेव के कई युवक मित्र भी उनके दल में आगे थी दल में शामिल होने वाले प्रत्यक व्यक्ति को दही चूड़े से भरादोना लेकर प्रतिग्या करनी पड़ती थी के मैं अपने देश की आजादी के लिए अपना सब कुछ नियुच्छावर करतूंगा 20 फरवरी 1889 को महा शिवरात्री के अफसर पर फड़के के 200 क्रांतिकारी साथियों की बैठा कुई और क्रांति की पूरी यूजना तैयार की गई फथियार एकटा करने के लिए धन की ज़़वत थी और धन के लिए धनी लोगों को निशाना बनाया गया वासुदेव फड़के की गतिविधियों की जानकारी मिलने पर गिटिश सरकार चौकननी हो गई ये भी पता लगा कि इस विद्रों का नेता है वासुदेव बलवंद फड़के नामक एक यूवक उनकी गिरफतारी का काम सौपा गया मेजर डेनियल को उन्होंने वासुदेव के मकान पर छापा मारा वासुदेव तो हाथ नहीं आए पर कुछ हथियार जरूर मिले जिससे प्रांती की योजना की जानकारी की लिए मेजर डेनियल ने खुशना की के वासुदेव बलवंद फड़के को गिरफतार कराने वाले को चार हजार रुपए इनाम दिये जाएंगे इसके जवाब में फड़के ने पूना के कलेक्टर, सेशन जज और बंबई के गवर्नर को गिरफतार करने वाले को पाँच-पाँच हजार रुपए इनाम दिने की खुशना की जगा जगा ये पोस्टर चिपका दिये गए, उनमें नीचे वासुदे बलवंद फड़के के हस्ताक्षत थी और लिखा था पेश्वाओं का नया मुख्य प्रधान इस पर बिडर्श सरकार बुखला उठी, उसने फड़के और उनके साथियों को गिरफतार करने के लिए अभियान तेज कर दिया, मेजर डेनियल के लिए फड़के चुनाती बन चुके थी मेजर डेनियल के जासूसों ने खबर दी कि फड़के और उनके साथ ले पहाड़ी पर छिपने है डेनियल तुरंट सेना लेकर वहाँ पहुंचा और उसमें पहाड़ी खेड ले आदिवासियों के सेना नायग डॉलत राव नायग ने मेजर डेनियल की सेना से सीधा मुकाबला किया इस मुकाबले में यो तो डेनियल भी खाय हुआ लेकिन डॉलत राव नायग मारे गए वासुदेव फड़के को दौलत राव नाईक के शहीद होने पर गहरा दुख पहुँचा वो उदास हो गए और तीर्थ यात्रा पर निकल पड़े गणगापुर में श्रीदत्य के मंदिर होते हुए अठारा अप्रेल अठारा सो उनासी को श्री शैल मलिकार जुन के मंदिर में पहुँची इस समय तक उनमें पुनेह आत्मविश्वास चाग चुका था अब वासुदेव फड़के ने रोहिलों से मदद माई दी उनके मुखिया इसमाईल खुए से मुलाकाद की इस समय वो गणगापुर में ही थे उधर मेजर डेनियल को एक हवलदार ने सूचना थी कि इन दिनों खड़के को गणगापुर में देखा गया है उधर खड़के को भी ख़बर मिल गई कि मेजर डेनियल आ रहा है बासुदे फड़के तुरंत वहां से निकल पड़े रास्ते में घुमा नदी आई उनका एक साथी मुरेश्वर साथे उनके साथ था फड़के को तेज गफार था नदी में बार आई ही थी फिर भी वो नदी में कूदने के लिए तयार हो गए लेकिन तभी एक मल्ला मिरा साहब उन्हें नदी पार कराने के लिए तयार हो गया नदी पार करने के बाद तेज बुखार की हालत में ही वासुदेव तीन दिन तक लगातार भागते रही और पुलिस से बचते रही आखिर वो बीजापुर जिले के देवनार गुडी गाउं की एक बध मंदिर में ठहर गए मंदिर में रात के वक्त फड़के सो रही थे तभी मेजर डेनियल उनका पता लगाता हुआ वहाँ पहुँच गया और उसे फड़के को पहचान लिया ये बीस चुलाई अठारा सू उनासी की रात थी उनकी तलवार पर पैर रखकर पिस्टॉल तांदी और बुला आफिर आई गया तुम मेरे ठबजे में वासुदेव बलवन भड़के ने कहा ये तो ठीक है लेकिन तुम मुझे नीम नहीं पकर पाए पूना की अदालत दर्शकों से खचा खच भरी हूँ थी भीड को संभालने के लिए पुलिस का खास इंदिजान था फिर भी हर व्यक्ति इस महान देश भक्त और प्रांती कारी के एक बार दर्शन करने के लिए बेचैम था अदालत में उन पर राज द्रू का मुकदमा चलाया गया वासुदेव फड़के ने उपस्थित लोगों को संभोधित करके कहा भारतिय गर्टंत्र की स्थापना करना ही मेरी बगावत का मुख्यों देश शिथा मुझे उसमें सफलता नहीं मिल पाई लेकिन परम्पिता परमेश्वत जानता है कि मैंने जो कुछ भी किया जनहित में ही किया भारत वासियों मेरे भाईयों मुझे से आपको कोई लाब नहीं हुआ मैं लक्ष पूर्टी में सफल नहीं हो पाया हो सके तुम मुझे मुझे मुआफ़का दीजे इसके बाद अदालत ने अपना फैसला सुनाया और उन्हें आजन्म कारवास की सजा दी फैसला सुनकर फड़के ने कहा दोस्तों इतनी कड़ी सजा हम लोगों को मिली तो है लेकिन भारत के दिहास में हमारा नाम अमर हो जाएगा जन्वरी 1880 में वासुदेफ फड़के को अदन ले जाकर जेल में बंद कर दिया गया यहां उन्हें बहुत यातनाईं थी गया आखर 12 अक्तूबर 1880 को वो जेल से भाग निकले लेकिन उन्हें अदन के रास्ते मालू नहीं थी इसलिए वो रास्ता भटक कर 18 किलोमीटर भागते ही रहे अंत में उन्हें पकड़ लिया गया फड़के दोबारा ना भाग पाए इसके लिए उनके पैरों में बेड़ियां डाल दी गए और उनको और जाधा सताया जाने लगा आखिर वो ख्षय रोक से बीमार हो गए और 17 फरवरी 1883 को जेल में ही उनका निधन हो गया इतिहासकार लिखते हैं कि वासुदेव बलवंत फड़के का बलिदान इसलिए जादा महत्वकून है क्योंकि किसी एक व्यक्ति द्वारा इतने बड़े प्रिटिश सामराज्य से टक्र लेना एक असाधारन बाग थी इस समय तक देश की परिस्थिती में काफी बदलाव आया था एक और ब्रिटिश शासक नहीं चाहते थे कि अब 1857 जैसा कोई विद्रूप फिर से हो क्योंकि इस बार सेना नहीं बलकि जनदा द्वारा विद्रूप किये जाने का डर था इसलिए कुछ अंग्रेज भारतियों के हित की योजनाय बना रहे थे इन्ने से एक मुख्य नाम था सर एलन ओक्टेवियन ह्यूंग सर ह्यूंग नहीं चाहते थे कि अब लोगों का असंतोश विद्रूप में बदल जाये दूसरी ओर कई धार्मिक और समाज सुधार संबंधी संस्थाएं जैसे आरे समाज प्रांथना समाज ब्रह्मा समाज आदि अपने अपनी ढ़न से काड़े कर रहें truly इसके साथ ही पढ़े लिखे लोग ये मांग कर रहे थे कि नौक्रियों में भारतियों को लिया जाये और उन्हें जिन्मेदार पदों को अर्यूखते किया जाये सर ए ओव्टियों अंग्रेज होकर भी स्वतंत्र विजा रखते थी और उन्हें मिडर होकर पगर करते थी वो सरकारी नौक्वी से मुक्त होकर भारतियों और अंग्रेजों के बीच की खाई को भरना जाहते थी उन्होंने एक पत्र में लिखा था हमारे सामराज्य का भाग्य डावाडूल है और किसी भी समय छोटे से बादल का कोई टुकड़ा जिसकी तरफ किसी का ध्यान नहीं जा रहा है बढ़कर सारे देश पर चासकता है और अराजकता तथा विनाश की वर्शा कर सकता है हियों साहब में देश की सारी स्थिती का अध्यन करने के बाद बिटिश शासन को तीन महत्वपून सिफारशें की थे एक तो ये कि सारी जनता के विभिन वर्गों को एक राश्ट्रिता के सूत्र में पिरू दिया जाए दूसरी ये के सभी क्षेत्रों में यानि आध्यात्मिक, नैतिक, सामाजिक, राश्णैतिक शेत्रों में राश्ट्र को फिर से उन्नत बनाया जाए और तीसरे ये के भारत और इंग्लेंड के बीच संबंधों को अच्छा बनाया जाए सरहूम के विचारों का स्वागत सभी ने किया और ये जरूरत महसूस की जाने लगी कि एक ऐसी संस्था का निर्मान होना चाहिए जो भारतियों के खितों की बातों कर विचार करे सन 1884 में फियूम साहब ने अपने तीनों विचारों को लेकर भारतियों मेताओं से बातचीत की और इंडियन मैशनल यूनियन की यूजना सामने रखी इसका उद्देश्य था वैधानेक उपायों वरा अपने हक की मांग अंग्रेजी शासन की अमानवियता और भारतियों की दयनिय स्थिती से परिशान होकर जिन अंग्रेज अधिकारियों ने भारतियों को नई राजनीतिक चेतना का संदेश दिया उनमें एलन ओक्टेवियन ह्यूम प्रमुक्त थे ह्यूम साहब ने ये अच्छी तरह महसूस कर लिया था कि सन 1857 जैसे असंतोष की भीशन विस्पोर्ट से बचने के लिए एक नई राशनीतिक संस्था की बहुत जरूरत है उन्होंने उस समय के वोईसराय लौट डफरिन के साथ विचार विमर्श किया इसके बाद ह्यूम साहब ने भारती नेताओं से भी बातचीत की उन्होंने भारती नेताओं को जगाने के उद्देश्य से कहा था अगर देश के बढ़े लिखे लुगों में से केबल पचास लोग भी सामने नहीं आ सकते तो भारत के लिए उन्नत जीवन की आशा करना बेकार है भारतवासी विदेशी हाथों की कटपुतली बने रहेंगे उन्हें लगा कि एक अंग्रेस उन्हें ललकार रहा है और स्वत्रम्तता की और बढ़ने के लिए कह रहा है इस से बड़ी बात और क्या हो सकती है इधर भारतीय निता अखिल भारतीय कॉंट्रेंस के तैयारी में चुट गए उधर ह्यूम सहब ब्रिटिश पार्लिमेंट के सदस्यों से बातचीत करने लंदन गए ह्यूम सहब ने अपनी इस संस्था का नाम नाशनल यूनियन रखा और इसका अधिवेशन पूना में हुना निश्चित हुआ था किन्तु जब वो 2 दिसंबर 1885 को लंदन से लोटकर बंबई पहुचे तो उन्हें मालूम हुआ कि कलकत्ता की इंडियन एसोसियेशन संस्था ने अपना राश्ट्रिय सम्मिलन 25 से 27 दिसंबर तक बुलाया है तो ह्यूम साहब ने अपनी संस्था का नाम बदल कर नाश्चिनल कॉंग्रिस कर दिया और इसके प्रतम अधिवेशन के तिथियां भी 28 से 30 दिसंबर 1885 सी तै कर दी किन्तु पुना में हैजा फैलने के कारण अधिवेशन का स्थान बदल कर बंबई किया गया बंबई प्रेजिदेंसी एसोसियेशन ने इतने कम समय में भी अधिवेशन कराने की जिम्मेदारी ले ली इस तरह नाश्चिनल कॉंग्रिस का प्रतम अधिवेशन बंबई में होना निश्चित हुआ कोकुल दास देशपाल संस्कृत विद्याले में प्रतिनिधियों के ठहरने का इंतजाम किया गया अधिवेशन की सारी तैयारियां हो गई और सभी प्रतिनिधियों को स्थान परिवर्तन की सूचना तारद्वारा दे दी गई 28 दिसंबर को शुरू हुए नाश्रल कॉंग्रेस के इस अधिवेशन में उम्मीद तो थी कि करीब सौ लोग भाग लेंगे लेकिन कुल 72 लोगों ने भाग लिया इस अधिवेशन के बारे में बंबई स्थित लंदन टाइम्स के संभाद दाता ने लिखा था इसमें मदराज लाहोर बंबई और कलकत्ता तक समुझे भारत का प्रतिनिद्ध हुआ था संभफता पहली बार जब से संसार का आरम हुआ है भारत एक राश्र के रूप में यहां एकत्रित हुआ था इस अधिवेशन की एक विशेशता ये थी कि सभी प्रांत के लोग अपनी अपनी परंपरा गत्वेश भूशा और विशेश पगड़ियों में आये थी अधिवेशन की दो बातें और भी खास थी एक तो ये कि इसमें सरकारी करमचारियों ने भी भाग लिया था और दूसरी ये कि पहली बार देश के विभिन्न भागों के लोग एक ही मंच पर राश्ट्रिय समस्याओं पर विचार करने आये थी नाश्टरल कॉंग्रेस के पहले अधिवेशन की कारवाई 28 दिसंबर को दो पहर बारा बचे शुरू हुई थी सबसे पहले हूम सहाब ने बंगाल के प्रसिद्ध बरिस्टर डबल्यो सी बॉनर्जी का नाम अध्यक्षपत के लिए प्रस्तुत किया डब्यो सी बॉनर्जी बंगाल के प्रसिद्ध बरिस्टर और राष्ट्रवादी विचारों के समर्थक थी वे जब नाश्टरल कॉंग्रेस के प्रथम अधिवेशन के प्रथम अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठे तो उपस्थत जनसमूह ने उनका जोर्दार स्वागत किया अपने अध्यक्षिय भाशन में डब्यो सी बॉनर्जी ने कॉंग्रेस के लक्षों को सपश्ट करते हुए कहा था हराण के हुथ के लिए इंग्लेंड ने बहुत कुछ किया है जैसके लिए पूरा देश इंग्लेंड का अभारी थी उसने हमें गति दी रेलवे दी और सबसे कीम्दी वस्तू बास्ट्यातिक शिक्षा दी। परन्तों अभी हमें बहुत कुछ करना है देश के बासे जैसे जैसे शिक्षित होते जाएंगे वैसे वैसे उनमें राजनीतिक प्रगती की इच्छा बढ़ती जाएगे मैं समझता हूँ कि यूरोप की तरह की शाषन पद्धिती की इच्छा रखना राज़दों नहीं है बहारानी विक्टोरिया की जैजैकार से हुआ इस जैजैकार का प्रस्ताफ पेश करते हुए हूं साब ने कहा था बहारानी के लिए जैकार के वल तीन बार नहीं बलकि तीन का त्यगुना और यदि संभव हो तो उससे भी त्यगुने की जाए इस अधिवेशन और कॉंग्रेस के जन्म के बारे में हालां कि कहा गया था कि कॉंग्रेस कट्टर राजभक्त संस्था है और इसे विद्रूहियों कट्ड़ा न समझा जाए किन्तु साथ ही ये भी स्विकार किया गया कि कॉंग्रेस का जन्म भारत के राजभ्तिक इतिहास में एक अभूद पूर्व खटना थी इसने एक नव युग के आगमन की खुष्णा की राश्ट्री एकता के युग की खुष्णा की जो उपर से लादी नहीं गई थी बलकि जन्ता के संकल्प की अभिवक्ति थी संग 1886 में 27 से 20 दिसंबर तक कॉंग्रेस का दूसरा अधिवेशन कलकत्ता के टाउन हॉल में हुआ इसमें 440 लोगों ने भाग लिया था इस अधिवेशन में पहली बार बंकिम चंद्र चाजरजी का गीत बंदे मातरम गाया गया था बंकिम बाबु ने ये गीत अपने प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मच में लिखा था जिसके माध्यम से उन्होंने भारतिय जनता के सामने स्वाधीनता की लड़ाई का एक इतिहास प्रस्तित किया था बंकिम बाबु को बच्पन से ही अपनी मात्र भूमी और मात्र भाषा के प्रतिप्रेम था उन्होंने अंग्रेजी के मुकाबले बांगला भाषा के साहित्य को श्रेष्ट सद्ध किया और ऐसी रचनाएं दी जिनको साहित्य जगत में बहुत सम्मान मिला सरकारी नौक्रे में रहकर भी बंकिम बाबु ने बड़े साहस के साथ देश भक्ति पूर्ण रचनाएं लिखी उन्होंने बंग दर्शन नामक एक सहित्यक पत्र भी प्रकाशत किया उन्हें आधुनिक बांगला का जनक कहा जाता है उनका गीत वंदे मातरम स्वाधीनिता संग्राम में राष्ट्रियता का संचार करने वाला सिध्ध हुआ और वंदे मातरम का खोश स्वतंतरता सेनानियों के लिए प्राण मंत्र बन गया कलकत्ता अधिवेशन में 25 वर्षिय युवक रविंद्रनाथ छाकुर ने बंकिम बाबु के गीत वंदे मातरम को अपने ही निर्मिध्धुन में गाया था कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्ष थे दादा भाई नौरुजी एक पार्सी परिवार में जन्मे दादा भाई नौरुजी बच्पन से ही बड़े प्रतिभाशाली छात्र थे उनके अध्यापक उन्हें भारत की आशा कहा करते थे शिक्षा प्राप्त करते ही दादा भाई गणत के प्रोफेसर बन गए और तभी से राजनीती में भाग लेने लगे थी उन्होंने सन 1852 में बंबई एसोसियेशन के स्थापना की थी और रास्त गुफतार नामक एक पाक्षिक अखबार भी निकाला था सन 1855 में एक ब्रिटिश कंपनी के आमंत्रण पर दादा भाई इंगलेंड चले गए वहाँ उन्हें इंगलेंड और भारत की सामाजिक, आर्थिक और राजनेतिक स्थिति की तुल्ना करने का अपसर मिला दादा भाई ने ब्रिटन की जनता में भारत के प्रती दिल्चस्पी पैदा करने की कूशिश की इस तरह वो धीरे धीरे भारत की दशा सुधारने के काम में पूरी तरह से जुट गए कलकत्ता अधिवेशन के अध्यक्षपत से उन्होंने अंग्रेजों के शासन के प्रती विश्वास व्यक्त करते हुए कहा था कि महरानी विक्तोरिया और ब्रिटेन के नागरिकों के करण ही संबह हो पा रहा है जैसे जैसे कॉंग्रेस का विकास होता गया उसमें ये विचार भी विक्सक होने लगा कि देश में अपना शासन हो और घुलामी से मुक्त भी मिले मिस्टर हूंग इस बात पर बराबर जोर देते रहे कि वैधानेक तरीके से संखर्ष करते रहने से अवर्ष्य सफलता मिलेगी किन्तो यदि विपलवी ठंग अपनाया गया तो ये एक भयानक भूल होगी कॉंग्रेस का तीसरा अधिवेशन सन 1887 में मदरास में हुआ इसकी अध्यक्षता बद्रुदीन तैयब जी ने की थी तैयब जी भारतिय स्वतंतुता संग्राम के नव्युक के नीव जानने वालों में से एक थी उन्होंने इंग्लेंड से बरिस्ट्री पास की थी कोट में बकालत करने लगे थी और इसके साथ उन्होंने राश्ट्री भावना का प्रचार भी शुरू किया था कॉंग्रेस का पहला दिवेशन जिसे पॉंबे प्रेजिडेंसी एस्सियेशन ने आयोजित किया था उसके अध्यक्ष बद्रुदिन तैयब जी थी अपने अध्यक्षी भाशन में तैयब जी ने देश के मुसल्मानों को आवास दी थी कि वे अन्य धर्म भचाती वालों की तथा देशवासियों के हित में काम करने के लिए आगे आए कॉंग्रेस का चौथा अध्यवेशन इलाबाद में सन अठारा सो अठासे में हुआ इसमें 1248 लोगों ने भाग लिया इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे स्कॉटलेंड वासी जॉर्ज यूम इस समय तक जिस जनचेतना का उदह हो चुका था उससे अंग्रेश शासत और स्वयम मिस्टर हूम को डर था कि ये कहीं उग्रूरूप धारन न कर ले कॉंग्रेस का पांचवा अधिवेशन सन 1889 में बंबई में विलियम बेडनबर्ग के अध्यक्ष दा में हुआ वो बड़े उत्साही और कर्मच व्यक्ति थी इंग्लिंड में भारत बिरोत प्रचार का उन्होंने जोरदार खंडन किया था अपने अध्यक्षिय भाशन में उन्होंने स्वष्ट किया था कि भारत के लोग शान्ती सुववस्था और स्वस्थ शासन जाते हैं सन अठारा सुनब्बे में कॉंग्रस का छटा अधिवेशन बंबई प्रिजिदेंसी एस्सोसियेशन के जनक और कॉंग्रस के प्रारंभिक सदस से फिरोष शा महिता की अध्यक्षता में बंबई में ही हुआ फिरोष शा महिता ने इंग्लेंड में बेरिस्ट्री पढ़ी थी और वहीं दादा भाई नौरुची के संपर्क में आकर राश्ट्री आंदोनन में शामिल हो गए थे उनकी विद्वत्ता, समझदारी और दूरदर्शिता का लोहा प्रिटिश सरकार तक मानते थे वो अपने को पहले भारतिये फिर पार्सी मानते थे इसके बाद सात्वा अधिवेशन सन 1891 में नाकपुर में पी आनंद चार्लू की अध्यक्षता में हुआ वो एक प्रसिद्ध वकील, शिक्षा शास्त्री और समाच सुधारत थे कॉंग्रेस से वो उसके स्थापनाकाल से ही जुड़े हुए थे वो चाहते थे कि अंग्रेजी शासन का आन्थो, राश्ट्रियता की भारना जागे और देश के लोग अपने संस्कृती का महत्व समझें यद्धिपी हमें बहुत थोड़ी सफलता मिली है परन्तु, आगे आने वाली प्यूणिया हमारे परीश्रम का फल चकने और उन लोगों को याद करेंगे जिनोंने साहस और निष्ठापूर्वा की त्याग करते हुए अपने धे को प्रात्र करने के लिए कश्ट सहे हैं इस समय तक कॉंग्रिस में दादा भाई नौरो जी, सुरेंद्रनाथ बैनर जी और गोपाल कृष्ण कोखले जैसे उदारवादी नेताओं का काफी प्रभाव फ्यल चुका था सुरेंद्रनाथ बैनर जी भारत की राजनितिक एक्ता आंदूनन के जनत थी, उनकी भाषन शैली बड़ी ही प्रभावशाली थी आवाज इतनी बुलंद थी कि बड़ी बड़ी सभाओं में सबसे पीछे बैठा व्यक्ति भी उन्हें सुन सकता था उन्होंने बैरिस्ट्री पास की थी, किन्तु अंग्रेज सरकार ने उन्हें वकालत नहीं करने थी आखिर वो अंग्रेजी के प्रोफेसर बन गए, लेकिन इसके साथ साथ वो राजदीती में भी बड़ी मुस्तहदी के साथ काम करते रही गोपाल कृष्ण कूखले एक साधारन परिवार में जन्में थी, किन्तु अपनी प्रतिभा के भल पर उन्होंने केवल 18 वर्ष की आयू में ही बिये कर लिया था फिर वो आर्थिक समस्याओं के कारण अध्यापन करने लगी साथ ही साथ उन्होंने कानून की पढ़ाई भी जारी रखी वो राजनीती और शिक्षा को मिलाने के पक्ष में नहीं थी उनकी स्वर्ष्ट धारना थी कि देश सेवा करने का मुख्य उपाई यही है कि हम अपना जीवन निश्पाप बनाए लेकिन इसी समय कॉंग्रेस में गर्म दल का उदय हुआ महराष्ट में लोक मानने बाल गंगा धर दिलक बंगाल में अर्विंद खूष और विपिन चंद्रपाल और पंजाब में लाला लाश्पत राय जैसे नेता थे जो अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध कठोर नेती अपनाने के पक्ष में थे बाल गंगा धर दिलक जब वकालत पढ़ रहे थे तभी से ये जानने लगे थे कि देश की हालत सुधरना है तो देश के लिए जीवन होम करने वाले लोक चाहिने उन्होंने देश सिवा का वार्ग अपनाया और मराठी में केसरी और अंग्रेजी में मराठा नामक दो सापताहिक प्रकाशत की अर्विंद खोश अनेक भाशाओं के विद्वान थे वे दर्शन के ग्याता थे वो ना केवल भारत को गुलाम बनाने वाली ताकतों के विरुत थे बलकि भारत को स्वतंत्र करने के लिए कुछ भी करने को बेचैन थे उन्होंने बंकिम चंद्रचाचरजी के की वंदे मातरम को प्रिर्णा का महान सुरोत माना था वंदे मात्रम से उन्होंने तीन बातें सीखी थी वलिदान और निश्ठा, आत्मानुशासन और संगठन, देश भक्ति का धर्प विपन चंद्रपाल अपने सिध्धान्द के पक्की थे, उनके विचार क्रांतिकारी थे और वो प्रिटिश सरकार के विरुथ कारे करते रहे उनके भाशनों और लेखों का बड़ा सबरदस्त प्रभाप होता था लाला लाश्पत्राय ने नव्यूफकों में स्वदेश भक्ति का बीजारूप बढ़ किया था लाला जी पर विद्यार्थी जीवन में ही आरे समाज की संसकार बढ़ चुके थे वकील बनने के बाद उन्होंने आरे समाज का प्रचार किया और इसके साथ ही जागी राश्णीतिक चेतना जिसकी प्रेड़ना से उन्होंने भारत के नव्यूफकों से कहा कि अपनी मात्र भूमी की सेवा के लिए आगे आओ इस तरह करम दल के नेताओं ने कठोर नेतिया अपनाने पर जोर दिया जबकि तूसरी और उदारवादी नेता अपने ही रास्ते पर चलने की प्रेड़ना देते रहे ये भारतिय राश्णीति का एक ऐसा मोर था जिसने स्वतंत्रदा आंदोलन को नई कति नई दिशा दिए लोकमान ने बाल गंगा दर्तिलत जनता को राश्णीति छंडे के नीचे लाना चाहते थे उन्होंने ये समझ लिया था कि राश्णीति को तेश्चों के लिए जन आंदोलन का कित्मा महत्व है उन्होंने गणेश पूजा और शिवाजी महराज के वाशिकोत सब को सार्वजनिक त्योहारों का रूप दिया ताकि लोगों को अपने भूत काल पर गौरव हूँ तिलग द्वारा प्रकाशित मराठी के केसरी और अंग्रेजी के मराठा समाचार पत्र दोनों ही सामाजिक और राजनियतिक न्याय की वकालत करते थे इन पत्रों ने गरीबी के दलदल में फंसी जनता की आवाज उंची ही सन 1894 में पूना में चाफेकर बंधों ने प्रथम क्रांतिकारी संगठन स्थापित किया उन्होंने इस संगठन के अंतरगत गणपती पूजा और शिवाजी उत्सव का आयोजन किया इनने पढ़े जाने वाले गणपती श्लूक और शिवाजी श्लूक दोनों ही अंग्रेजी राज के खिलाफ थे चाफेकर बंधू तीन भाई थे सबसे बड़े थे दामोदर चाफेकर इसके बाद बाल कृष्ण चाफेकर और सबसे छोटे थे वासुदेव चाफेकर इन तीनों ने मिलकर जिस क्रांतिकारी संगठन को तयार किया था उसमें देश भक्त नव्युपकों को अंग्रेजी शासन के खिलाफ काम करने के लिए सैनिक प्रशिक्षन दिया करते थे जगा-जगा कसरत, कुष्टी, शस्त्र संचालन आधी का प्रशिक्षन शुरू हो गया था इस तरह बड़ी संख्या में अनुशासित कारेकरता तयार होने लगे थे सन 1897 में पूना में प्लेग थेला सरकार की और सिन्योग मिस्टर रैंड ने रोगियों को खोशने के वहाने घर-घर की तलाशी शुरू कर दिया कुछ घरों में राशनेतिक बातों संबंधी काक्साथ भी मिले मिस्टर रैंड ने इन तलाशियों के नाम पर जनता पर अत्याचार शुरू कर दिया इस से लोग परेशान हूं थे लोग मानने दिलक ने इन तलाशियों का विरोध करते वे कहा कि ये सब हमारे राश्ट्र की आत्मा को कुचलने के लिए किया जा रहा है 22 जून 1897 को महरानी विक्टोरिया का 60 वा राज्य भिशेक दिवस मनाया गया पूना में भी खूब धूमधाम थी खूब रोश्नी हुई आतिश बाजी छूटी और बिटिश अपसर खूब नाचे और छूमे रात को घर लोटते हुए मिस्टर रैंट और उनके साथ ही लेटिनेन आरेस्ट पर अचानक गोली चली हत्यारे भाग निकले इस खटना से सारे भारत के बिटिश सक्ता चौप उठी थी कि क्या फिर से क्रांती होने वाली है चाफेकर बंधू ने ना सिर्फ इन हद्याओं को कुबूल किया बलकि ये भी माना कि हमने माहरानी विक्टोरिया की मूर्ती पर कोलतार भी बोता है उन्होंने कहा हमें खुशी है कि हमारे माथे पर वित्रो का टी का लगा है चाफेकर बंधू पर मिस्टर रैंड और लेटिन आर्यस्ट के हद्या के लिए मुकद्मा चलाया गया और तीनों भाईयों को मित्तु दंड दिया गया पूना की यर्वदा जेल में दामोधर चाफेकर को 18 एप्रल 1898 को वासुदेव चाफेकर को 8 मई 1899 को और बालकृष्ण चाफेकर को 12 मई 1899 को फासीती गई अब अंग्रेश लोकमाने तिलक की और मुडे उन पर ये अभियोग लगाया गया कि 15 जून के केसरी में आपने जो लेख लिखा था वो भड़काने वाला था और इसी कारण चाफेकर बंधों ने मिस्टर रांट और मिस्टर आरिस्ट के हद्या की आप चूंकि क्रांटी भरकाते ही इसलिए आपको 6 साल कैद की सजा दी जाती है लोकमाने तिलक की सजा के खिलाफ देश भर में आंदोलन शुरू हो गई लोगों में क्रांटी की आख सुलग उठी लोग त्याग और बलिदान के लिए चल पड़े महराष्ट के प्रसिद्ध क्रांटीकारी विनायक दामोदर सावरकर इस समय किशुरावस्था में थी उन्होंने चाफेकर बंधों के बलिदान से प्रिरित होकर प्रतिग्या की थी मैं भारत माता की गुलामी की जंजीरें तोणने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित करता हूँ विनायक दामोदर सावरकर ने लोकमान्य तिलक के विचारों से प्रभावित होकर मित्र मेला नामक संस्था की स्थापना की विदेशी वस्त्रों की होली चलाई और स्वदेशी आंदोलन को बढ़ाया सावरकर ने युवकों को संगछित करके उन्हें हथ्यारों से लैस होने का आहवान किया उनकी इस सशस्त्र क्रांती की पुकार ने मद्रास और बंगाल तक क्रांती की ज्वालाएं भड़का दी इन्हीं दिनों स्वामी विवेकानंद देश के नविवकों में अपने राष्ट के अधीत के प्रतीक गौरप और आत्मसंबान की भावना जगाने में जुटे हुए थी स्वामी विवेकानंद अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस के मानफतावात की प्रचारत थी उन्होंने रामकृष्ण परमहंस के उप्तेशों से भारतीय परमपरा की महानता को समझा था विदेश यात्र के बाद जब वो 1897 में भारत वापस आये तो उन्होंने पाश्चात्य संस्कृती की श्रेष्टता को चुनोती थी और कहा कि हम उनसे कहीं अधिक उचे हैं उन्होंने देश के नव्यूपकों से कहा पगणे बगण मर्ग बन तुम ऐसे कर्म को अपनाओ जो हम में आस्था पैदा करें राश्क्रिय आत्म सम्मान पैदा करें और गरीबों को भूजन तथा शिक्षा दिलाने के साथ साथ पी प्रवेल तुम साहस का तै गर्वित हो कि एक हडिये कि मैं भारविय है और हरेक द्वार पिये मेरा भाई है भारत भुवि मेरे लिए सरवोच स्वर्ग है भारत की भलायई ने भीपलाई कॉंग्रेस का 11 अधिवेशन सन 1895 में हुआ था इसकी अध्यक्षता सुरेंदरनाथ बैनरजी ने की थी सुरेंदरनाथ बैनरजी ने इस अधिवेशन में धाई घंटे तक भाशन दिया था अब तक के कॉंग्रेस अधिवेशनों में सबसे लंबा भाशन यही था सन 1889 में लौट करजन भारत का वोई सुराय बन कर आया लौट करजन एक बेहद महत्वा कांशी, खमंडी, खटी और थनक मिज़ाज व्यक्ति था वो दूसरों की सलागी परवा नहीं करता था अपने आपको वो हमेशा सही समझता था और अपने माथखतों की भावनाओं को निर्दैदा से गुचलने में जरा भी संकोश नहीं करता था लौट करजन नहीं चाहता था कि भारतिये राश्ट्रे कॉंग्रेस एक ताकत के रूप में उभर कर बिटिश सामराज्य के लिए खत्रा बने इंग्लेंड में भारतिये मामलों के मंत्री मिस्टर हैमिल्टन से उसने कहा था और जौज हैमिल्टन ने लौट करजन को शाबाशी देते वए कहा था अगर एक दो साल में कॉंग्रेस पूरी तरह लड़करा जाती है तो उसके लूप का श्रे तुम ही मिलेगा करजन ने अपने मनसूबों को पूरा करने के लिए पहला मुहरा शिक्षित मत्रमवर्ग को बनाया जिससे उसका राशनतिक प्रभाफ खत्म हो सकी ऐसे लोगों में बंगाल का प्रभुद्ध वर्ग सबसे आगे था इसके लिए उसने उन्हें अलग थलग करने की यूशना बनाई जो बाद में बंग भंग के नाम से जाने गई बंग भंग यानि बंगाल का विभाजन उपरी तोर पर इसलिए किया जाना था कि बंगाल प्रांथ बहुत बड़ा है और प्रशासन चीक तरह से नहीं चलबाता लेकिन उसका वास्तविक उतेशे ये था कि उस समुदाय की राजनेतिक एकता को चिन्न भिन्न कर दो जो सरकार के खिलाफ देश को नित्रत्व प्रदान कर रहा है बंग भंग की यूचना दिसंबर 1903 में प्रकाशित हुई तो उसके खिलाफ देश भर में आवाज उची अखबारों ने उसकी निंदा की और प्रस्ताफ का विरोध किया लोट करजन ने 18 फरवरी 1904 को बंग भंग के खिलाफ उच रहे जनता के प्रचार का जवाब देने के लिए पूर्वी बंगाल के चटगाउं, ठाका और मैमन सिंग जिलों का दौरा किया उसने अपने भाषणों में चनता में सामप्रदाइक विश और अहंकार को उकसाया लेकिन फिर भी पूर्वी बंगाल की चनता पर उसके इन भाषणों का कोई असर नहीं पड़ा लोट करजन ने इस योजना को लागू करने के लिए भारती अधिकारियों और इंग्लेंड के शासकों से लंबी बाचीत की आखिर सन 1905 के आरंब में बंग भंग संबन थी लोट करजन के इरादे स्पष्ट हो गए और उसी के साथ उख्रा बंग भंग भंग विरोधी जन आंदो नहीं प्रस चनवरी 1905 को कलकत्ता के टाउंपॉल में हजारों लोगों की जनसभा में रोट करजन के बंग भंग संबन्धी प्रस्ताव की खुल कर निंदा हुई फिर जब ब्रिटिश सरकार ने बंग भंग प्रस्ताव को अंतिम रूप देकर प्रकाशित किया तो जैसे आग में खी पड़ गया इसने सारे बंगाल को जब छोट दिया और सभी भारतियों ने चाहे वे किसी भी आयू जाते धर्म और वेवसाय के हो उन्होंने जम कर विरोट किया साथ अगस्त को कलकत्ता के टाउन हॉल में हुई जनसभा बड़े एतिहासिक भात्त थी इस जनसभा में अबार जनसमों उमर पड़ा था शहर की अधिकांश दुकाने बंग रही बंदे मात्रम के नारों से सारा आकाश उंज रहा था विखाजन नहीं चाहिए बंदाल एक है एकता ही शक्ति है इस सभा में कासिम बाजार के अंबिका चरण मजुमदार ने कहा भारत के इतिहास में एक नया अध्याई आरंब हो रहा है बंग भंग के साथ इस देश में राजनेतिक अंदुलन एक नई चरण में प्रवेश कर रहा है शीग रही बंग भंग विरोधी आंदुलन बंगाल की सीमाओं से बाहर फेल गया उत्तरप्रदेश, पंजाब, महराश्ट्र और तमाम अन्यभागों में नई चाक्रती आ गए लोगों ने बड़े जोश से स्वदेशी और बॉयकॉट संबंधी प्रस्तावों को स्विकार किया 28 सितंबर को महलाय के दिन कलकत्ता के काली घात मंदिर में धूमधान से विशेश पूजा का आयोजन गिया गया पूजा के बाद भक्तों ने सामुहिक रूप से मा काली के सामने प्रतिग्या की जहां तक संभभ होगा मैं विदेशी वस्त्वों का इस्तिमाल नहीं करूँगा ये प्रतिग्या पूरे बंगाल के काली मंदिरों में दोहराई गई आखिर 16 अक्तूबर 1905 को वो काला दिन आया जब विभाजन लागू हुआ और पेखफिल फुलर ने नए प्रांत के गवर्नर का पत संभाला इस दिन को बंगाल में पवित्र संकल्प और कहरे शोक का दिन माना गया सवेरा होते ही जुंड के जुंड लोग नंगे पाउं गंगा घाटों की और पढ़ने लगे वे भजन और राश्रगान गा रहे थे और बंदे मातरम के नारे लगा रहे थे लोगों ने गंगा में डुपकी लगाई और एक दूसरे को बंधुत्व का प्रतीग राखी बाथी उस दिन सभी ने उपवास किया किसी भी घर में चूला नहीं जला इसे पहर लोग फेडरेशन हॉल के नीव रखने के समाहरों के लिए एक अत्व हुई इस हॉल को समस्त बंगालियों की एक्ता के प्रतीग स्वरू बनाने का निश्चे किया गया था बंग बंग के विरोत में एक राश्ट्रे कोश खोला गया था जिसमें उसे दिन सत्तर हजार रुपए एकटा हो गए थी समाहरों में सुप्रसिद न्यायविद और शिक्षा शास्त्री गुरुदास बैनर जी प्रमुख चिकित सक नील रतन सरकार के साथ साथ बंगाल के शेर सुरेंदरनाथ बैनर जी अम्रित बाजार पत्रिका के संपादक मोती राल खोश और कवी रविंदरनाथ चाकुर आदी बंगाल के सभी प्रमुख नेता मौजूद थी भवन के शिला न्यास से पहले अंग्रेजी में लिखी घोशना का बंगला अनुबाद रविंदरनाथ चाकुर ने पढ़ा था जिसका आशय था बंग राश्त्र के सारुजन इन विरोत के उपरांद भी सरकार ने बंगाल का विभाजन कर दिया इसलिए हम शपत लेते हैं और भूशना करते हैं कि हम बंग भंग के कारण पैरा होने वाली बुराईयों को दूर करने के लिए यथा शक्ती जो हो सकेगा वो सब कुछ अवश्य करेंगे और अपने राश्त्र की एकता को आज नहीं आने देंगे इसके बाद बंग भंग विरोधी आंदोलन बड़ी तेजी से चला शीक्र ही इसका रश्तात्म खूप तयार किया गया जिसके अंतरकत स्वदेशी बॉयकॉट और राश्ट्रे शिक्षा तथा स्वराज्चे के लक्ष की ओर बढ़ने की च्छा को शामिल किया गया था पूरे बंगाल में बंदे मातरम के उद्खोश के साथ जुलूस निकलने लगे सरकार ने बंदे मातरम पर प्रतिबंध लगा थिया 22 साल में पुलिस की कड़ी निग्रानी में प्रांतिय राश्ट्रेतिक सम्मेलन का जुलूस शान्त और निहत्था था लोग धीमे धीमे कविरश्णी कान्त का ये गीत कुनगुना रहे थी इसका आशाय ये था कि मा के दिये हुए मोटे कपड़े को सिर छुका कर स्वीकार करो तुम्हारी मा दीन दुखी है इस से अधिक उसके वश्ट की बात नहीं है जुलूस में शामिल लोगों की बाहों पर वंदे मातरम के बिलने लगे हुए थी आखर थोड़ी दूर जाने के बाद पुलिस ने चुलूस पर आक्रमन कर दिया लोगों पर पुलिस की लाठियां वरसने लगी मार से तिल मिलाकर एक लडगे ने वंदे मातरम कहा तो पुलिस ने उसे तालाब में फीट दिया पुलिस ने उस समय इतने जुल्म किये कि सारे तेश में उसकी निंदा हुई पुलिस के दमन के बावजूद भी बारी साल में समेलन हुआ और सुरंदेनाद बैनर जी ने अपनी ओजस वीवानी में जन समूँ को संबोधित किया किन्तु बाद में उन्हें किरफतार कर लिया गया और उन पर जुर्माना किया गया लोकमानने बाल गंगाधर दिलक इस समय जेल से छूट कर आ गये थी उन्होंने केसरी में आपात स्थिती आ गई है शीर्षक लेक में बंगाल विभाजन के विरोत और वहिशकार के प्रक्ष में जम कर प्रचार शुरू कर दिया उन्होंने कहा समय आ गया है कि स्वाराज की मांग की जाए टुक्रे टुक्रे सुधारों में काम नहीं चलने वाला बंजाग में आरे समाज ने स्वादेशी के सिध्धांत का प्रचार करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई आरे समाज के प्रचारक लोगों को स्वदेशी वस्तों का प्रयोग करने के लिए प्रेणा देते हुए गाउं गाउं खुमे उत्तर प्रदेश में भी आंदूलन फैला और स्वदेशी का प्रचार सभी जिलों में होने लगा जगा जगा सभाई हुई और स्वदेशी स्टोर खोले गए इसके साथ ही दक्षण भारत में ये आंदोलन फैला और वहां के अनेख जिले प्रभावित हुए इधर कॉंग्रेस में दो दल हो गए थे और स्वतंत रूप से कारे करने लगे थे गरम दल के नेता थे लोकमान्य तिलक और नरम दल के नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले सुरंदेनाथ बैनर जी आदे तिलक का प्रभाव कॉंग्रेस में बराबर बढ़ रहा था वो राष्ट्री नेता बन चुके थे नरम दल वाले जानते थे कि यदि इस समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष का चुनाफ कराया तो तिलक भारी संख्या से जीत जाएंगे इसलिए कलकत्ता में जब कॉंग्रेस का 22वा अधिवेशन हुआ तो उसके अध्यक्ष दादा भाई नौरो जी बनाए गई इस अधिवेशन में 1600 से अधिक प्रतिनिधियों ने भाग लिया था इस बार जनता ने बड़े उत्सा से इसमें भाग लिया था इस तरह बंग भंग के खिलाफ छेड़े गए आंधोलन ने जनता में प्रिटिश सरकार विरोथी भावनाओं को बड़ी तेजी से बढ़ाया और चारों ओर असंतोष की लहर छा गई बंग भंग के खिलाफ हुए आंधोलन के कारण सारे देश में एक बार फिर जबरदस्त राष्ट्रिये चेतना जागरित हो उची थी लोगों में नया उत्साह और जोश आया वंदे मातरम, युगांतर और संध्या नामक समाचार पत्रों ने इस आंधोलन को काफी ताकत दी वंदे मातरम में प्रकाशित अरविंद घोश के लेखों का बड़ा गेहरा प्रभाव पड़ता था उनके जोशीले लेखों से सरकार बहुत परिशान हो रही थी दूसरी ओर, वारिंद्र कुमार खोश और भूपेंदर नाथ दत्थ द्वारा प्रगाशित युगांतर भी इतना लोकप्रिय था कि उसकी प्रतियां हाथों हाथ बिग जाते थी वारिंद्र कुमार खोश अर्विंद खोश के भाई थी और उनमें बश्पन से ही देश प्रेम के बीज अंकुरित हो चुके थे किन्तु वे पल्लवित हुए सन 1902 में जब वो कलकत्ता आए उस समय जगा जगा अनुशीलन समितियां स्वदेशी का प्रचार कर रही थी पर सरकार ने इन समितियों को दबाना शुरू कर दिया वारिंद्र कुमार खोश ने बंगाल में घूम घूम कर अनुभव किया कि इस प्रकार की समितियों से काम नहीं चलने वाला जरूरत इस बात की है कि विदेशी सरकार के खिलाफ राजनेतिक शर्यंत्र आयूचित किया जाए वंदे मातरम में चोशीले लेख लिखने के लिए अरविंद घोश को गिरफतार कर लिया गया लेकिन इस बात के कोई प्रमाण मत है कि उसके समपादक अरविंद घोशी है प्रिटिश सरकार ने विपिन चंदरबाल को अदालत में बुलवाया क्यूंकि उनके बारे में ये मशूर था कि वे सच के अलावा कुछ नहीं कहते जब अदालत में उनसे ये पूछा गया कि वंदे मातरम के समपादक कौन है तो उन्होंने कहा मैं विदेशी सरकार के सामने गवाही नहीं देना चाहता आखिर प्रमाणों के अभाव में सरकार ने अरविंद घोश को मुक्त कर दिया लेकिन अदालत में गवाही ना देना जुर्म माना गया और विपिन चंद्रपाल को छे महिने कैद की सजा दे दी गई सन 1907 तक स्वदेशी और वहिशकार आंदोलन पूरे जोरों पर सारे देश में फैल चुका था विदेशी माल की होलियां चलाई जाने लगी लोगमाने दिलक ने घूशना की कि उनके दल को सरकार के नीतियों पर कोई विश्वास नहीं है उधर ब्रिटन में भारत मंत्री का स्थान लिब्रिल पार्टी के जॉन मौरले ने ले लिया था भारत में लौट कर्जन के स्थान पर लौट मिंटो ने वोईस्वाय का पत समभल लिया था मौरले और मिंटो दोनों का विचार था कि भारत की अशान्ती को दबाने के लिए केवल बल प्रयोक से काम नहीं चलेगा ये भी जरूरी है कि सुरंद्र नाद बैनर जी, मोतिलाल खोश और गोखले जैसे नेताओं से भी संपर्क रखा जाए ये सब कॉंग्रेस के नरम दल के नेता थी लेकिन गरम दल के नेता कुछ कम प्रभाव शाली न थी तिलक, अर्विंद खोश, विपिन चंद्रपाल, लाला लाशपतराय आदे ने भी कॉंग्रेस पर अपना प्रभाव जमाना शुरू कर दिया था चोकि कॉंग्रेस को उस समय तक ब्रिटिश सरकार ने राजनेतिक महत्व दे दिया था इसलिए गरम दल और नरम दल के बीच रसा कशी शुरू हो गई सन 1907 में सूरत में हुए कॉंग्रेस अधिवेशन में दोनों दलों के बीच खुल कर संखर्श हुआ काफी गरबडी के बाद गरम दल वाले पंडाल छोड़कर चले गई अधिवेशन की कारवाई नरम दल वालों ने चलाई वहाँ उपस्थित 1600 प्रतेनिध्यों में से केवल 900 गरम दल के साथ हो गए उन दिनों वंदे मातरम कहना कानूनी अपराद था मेदनीपूर बंगाल में एक कृशी प्रदर्शनी लगी थी उसमें एक लड़का कुछ पुस्तके लिए चला रहा था अचानक उस लड़के के अध्यापक वहाँ आ गए उन्होंने समझाया खुदीराम यह सब बंग करो जानते नहीं वंदे मातरम कहना विद्रो करना है खुदीराम बोला तो मैं विद्रो ही ही सही आखिर कुछ देर बाद पुलिस ने उसे पकड़ लिया उसे पुलिस ने इतना पीटा कि वो लहु लुहान हो गया उस पर विद्रो ह करने का मुकदमा चला परंतो उसके खिलाफ सुबूत न थे आखिर जश ने उसे छोड़ दिया कुछ समय बाद मुझफरपुर के मैजिस्ट्रेट किंग्स फोर्ट की बग्गी पर बम फेकने के अपराथ के लिए खुदिराम बोस को फांसी की सजा दे दी गई खुदिराम बोस के बलिदान से सारा देश दहल उठा था बाल गंगाधर दिलक ने इस बारे में केसरी में कुछ तीखे अगरलेख लिखे बस प्रिटिश सरकार को मौपा मिल गया उस समय दिलक काल के संपा तक परांजबे की पैरवी करने बंबाई आये थे वहीं उन्हें होटल में गिरफतार कर लिया गया तिलक पर तत्काल मुगदमा चलाने की तैयारी की गई उन्हें ना जमानत पर छोड़ा गया और नहीं अपने बचाव में कहने के लिए वकील की सुविधा दी गई इस नाट की अदालत में जज़ के साथ जो जूरी बैठी उसमें साथ योरोपियन और दो पार्सी थे तिलक ने अपने पैरवी स्वेम करने का निश्चे किया इस मुकदमे में तिलक ने 21 घंटे 10 मिनट तक अपने उपर लगाए गए अभियोगों का उत्तर दिया उनकी बहस सुनकर अंग्रेज जश्च तक घबरा गया किन्तु फैसला तो पहले ही तैह हो चुका था तिलक को 6 वर्ष की गैद और 1000 रुपे जुर्माने की सजा सुना दी गई फैसला सुनाने के बाद जश्च ने तिलक से पूछा आप कुछ कहना चाते हैं तिलक ने इतना कहा तिलक को दी गई इस सजा के खिलाफ देश भर में आंदूलन हुए ब्रिटिश सरकार का दमन चक्र चला देश भर में किरफ्तारियां हुई पंध्रा व्यक्ति मारे गई ब्रिटिश सरकार ने पूरे देश में आतंक फैलाने के लिए कई कानून बना डाले और भारत की स्वतंतरता को कुछलने के लिए दमन नीती तेस कर दी गई उधर विदेशों में भी भारतीय स्वतंतता संग्राम की कतिविध्यों को तेज करने के प्रयत्न किये जा रहे थे इंगलिन में बैरिस्ट्री कर रहे शाम जी कृष्ण वर्मा ने भारत में हो रहे प्रिटिश सरकार के अत्याचारों का विरोत करने और भारत की वास्तविक स्थिती विश्व के सामने रखने के लिए सन 1905 में इंडियन सोसियोलोजिस्ट मासिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया था उन्होंने इंडियन होम रूल सोसाइटी की भी स्थापना की शाम जी कृष्ण वर्मा द्वारा खरीदे इंडिया हाउस भवन में रहने वाले भारतिय विद्यार थी ब्रिटिश सरकार का सिर्दर्द वनने लगे इंडिया हाउस में शाम जी कृष्ण वर्मा से मदन लाल ठींगरा विनायक दामोदर सावरकर आदी अनेक छात्रों ने देश भक्ती की दीक्षा ली सावरकर ने उन्हीं के मार्ग दर्शन में 1857 क्रांती की वो प्रसिद्ध पुस्तक लिखी जिसमें उन्होंने सिद्ध किया था कि 1857 की क्रांती स्वार्थी राजाओं द्वारा नहीं चलाई गई थी बलकि वो राष्ट्र की स्वाधीनता का आंदोलन था धीरे धीरे शाम जी कृष्ण वर्मा ब्रिटिश सरकार की आँख का कांटा बन गए उनका इंगलिंड में रहना मुश्किल हो गया आखिर अफसर देखकर वो पैरिस चले गए पैरिस में भी उन्होंने इंडिया हाउस की स्थापना की और मदाम कामा तथा अन्य मित्रों की सहायता से ब्रिटिश सरकार विरोधी काम शुरू कर दिया मदाम भीखाजी कामा जब 24 साल की थी तब 1885 के पहले कॉंग्रेस अधिवेशन में शामिल हुई थी तब ही से उनमें देश सेवा की लगन लग गई थी जब वो 40 वर्ष की थी अपना इलाज कराने इंग्लेंड गई वहाँ उनकी भेट शाम जी कृष्णे वर्मा से हुई उनके कारिक्रमों से मदाम भीखाजी कामा बहुत प्रभावित हुई एक दिन मदाम भीखाजी कामा ने लंदन के हाइट पार्क में बड़ा जोरदार भाषन दिया उन्होंने बताया कि हिंदोस्तान में अंग्रेज किस तरह जुल्म करते हैं भीखाजी कामा के भाषनों से ब्रिटिश सरकार चोट पड़ी उन्हें गिरफतार करने का निश्चे किया गया परन्तु इससे पहले ही मदाम भीखाजी कामा पैरिस चली गई पैरिस में मदाम कामा की भेंट कई देशभक्त भारतियों से हुई इन में प्रमुक थे लाला हर्दयाल, विनायक दामोदर सावरकर, शापुरजी सकलातवाला, विरेंदर चटोपाध्धाय आदी सन 1905 में मदाम कामा ने जिनीवा से वंदे मातरम नामक सापताहिक प्रकाशित किया जिसमें भारत में अंग्रेजों के अत्याचारों के बारे में लेख छपते थे सन 1907 में मदाम भीखाजी कामा अमरीका गए और वहां भारत की स्वतंतता के बारे में भाशन दिये उन्होंने जर्मनी, स्कोटलेंड, पेरिस, लंदन, न्यू यॉक सभी जगा जाकर अंग्रेजों के खिलाफ भाशन दिये वो कहती देश पंधुओ अपने देश में अपनी स्थिति का ख्याल करो रूस में देश भक्ती करने वाले वीर माने जाते हैं अंग्रेज भी उन्हें देश भक्ती मालते हैं और वही अंग्रेज हमें देश द्रोही और गुनाईगार समझ कर सजा देते हैं ये किसलिए विदेशी शासन का सामना करना ही सच्ची देश भक्ती है गुलाम जीवन बेकार होता है सन 1908 में जर्मनी में विभिन देशों के 1000 समाजवादियों की परिशत हुई भारत की प्रते निधी बन कर मदाम भीगाजी कामा जर्मनी गई वहां सब देशों के राश्ट्रिय ध्वश फेराए गए इस मौके पर उन्होंने अंग्रेश सरकार के यूनियन जैक की जगा भारत का अपना राश्ट्धश तयार करके फेराया इस राश्ट्धश में लाल, सफेद और हरे तीन रंग की आड़ी पट्टियां थी पहले लाल रंग की पट्टी पर कमल का फूल और साथ सितारे थे बीच वाली सफेद पट्टी पर वंदे मात्रम लिखा हुआ था नीचे हरे रंग की पट्टी पर सूरे और अर्ध चंद्र का चिन्न था साथ सितारे सबतर्शी की याद दिलाते थे सूरे और चंद्र हिंदू मुसल्मान की एक्ता के प्रतीक थे और वंदे मात्रम भारत की एक्ता का मंच था हमारी देश का पहला राश्च थपच यही था मदाम भीखाजी कामा ने भारत के स्वतंतरता आंदूलन को विदेशों में प्रचारत करने का जो महान कार्य किया वो उनकी एतिहासिक दिन थी। लाला हर्दयाल जिन दिनों लंदन में पड़ रहे थे वहां भाई परमानंग और सावर करके संपर्प में आए। वो राष्ट्रिय आंदोलन में शामिल हो गए। कुछ समय बाद जब वो भारत आए तो लाला लाशपत राय के साथ काम करने का अफसर मिला। उनके ख्रांतिकारी विचारों के कारण शीक रही देश भर में उनका नाम तो हो गया। लेकिन ब्रिटिश सरकार उनके पीछे बढ़ गई। आखिर वो देश छोड़ कर पैरिस पहुँचे। वहां उन्होंने सन 1909 में वंदे मातरम अखबार का संपादन कारे संभाल लिया। पर अंग्रेज सरकार ने वहां भी उन्हें नहीं टिकने दिया तो वो अमरीका चले गए। जहां उन्होंने भारतियों का नित्रत्व संभाल लिया। उस समय तक भारत में एकता और राष्टी शेतना का पूरी तरह विकास नहीं गवा था। और अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती अपना कर एक नई राजनीतिक संस्था मुस्लिम लीग को बढ़ावा देना शुरू कर दिया था। इसका एक कारण ये भी था कि उस समय तक लोगों में भारत को एक राष्ट्र मानने की भावना पूरी तरह जागरित नहीं हो पाई थी। कॉंग्रेस के सामने इसी जरूरत को पूरा करना एक चुनोती थी। दक्षन अफेका में भारत के अनेक प्रदेशों से लूग जाकर बसे थी। इनमें कुछ स्वतंत्र मजदूर थे, कुछ गिर्मिटिया मजदूर, कुछ छोटे सरकारी नौकर और कुछ व्यापारी। इन्हें व्यापारियों में एक थे दादा अब्दुल्ला, जिनका वहां काफी काम फैला हुआ था। उनके एक मुकदमे के सिलसिले में मोहंदास करम चंद गांधी दक्षन अफेका पहुचे। एक दिन जब गांधी जी ट्रेन से चाल्स डाउन जा रहे थे, तब उनके साथ एक ऐसी खत्ना हुई जिसने उनकी जीवन दिशा ही बदल दी। उस समय रेलकाडी नेटाल की राजधानी मोरिसबर्ग स्टेशन पर पहुची। गांधी जी पहले दर्जे में सफर कर रहे थे, उनके पास टिकेट भी था, लेकिन अंग्रेज रेल अफसर ने उन्हें डिब्बे से उतर कर तीसरे दर्जे में सफर करने के लिए कहा। गांधी जी ने इसका विरोध किया और उसे प्रथम शेनी का टिकेट दिखा कर गूले, मुझे इस दब्बे में सफर करने का कानूनी हक है। गांधी जी का विरोध देखकर उस अंग्रेज अफसर ने एक सिपाही से न सिर्फ गांधी जी का सामान नीचे पिकवा दिया, बल्कि उन्हें भी धक्के देकर नीचे उतरवा दिया। दरसल इसी क्षण गांधी जी को अनुभव हुआ था कि गोरे लोग काली लोगों से कितनी नफरत करते हैं। मुझे जो तकलीफ मिली है, वो तो उतरी है, पर ये रंग भेत पर एक महारोग है। इसे मिटाने की शक्ति अपने में हो, तुम जो उसका उप्योग करना चाहिए। पर चाहे जो भी कष्टाएं, उन्हें सहना चाहिए। रेल तो जा चुकी थी, गांधी जी ने तुरंट रेल के मैनेजर को तार दिया, दादा अब्दुल्ला को भी तार दिया, और उन्हें सारी स्थिती बताई। आखिर अगले दिन जब दूसरी गाड़ी आई, तब गांधी जी चाल्स टाउन पहुझे, लेकिन प्रथम श्रेणी के डिब्बे में ही बैचकर। चाल्स टाउन से जोहनस बर्ग की यात्रा, गांधी जी को एक सिक्रम में करनी थी, सिक्रम वाले ने उन्हें कुली समझ कर अंदर नहीं बैठने दिया, बलकि कोचवान के पास बिठा दिया। थोड़ी देर बाद सिक्रम कंपनी के उस गोरे को सिगरेट पीने की इच्छा हुई, तो उसने गांधी जी से कहा, तुम नीचे बैठो, क्यूंकि उसे कोचवान के साथ वाली सीट पर बैठना था, गांधी जी अब बरदाश्ट नहीं कर सकी, एक तो अंदर बैठने नहीं से थपड़ बरसाने शुरू कर दिये, गांधी जी के जी में आया कि उस गोरे की दाड़ी नूचले, पर वो सिक्रम के सीख्चे मस्बूती से पकड़े रहे, उस गोरे ने बहुत खींशतान की, पर वो उन्हें वहां से हटा नहीं पाया, बाकी अंग्रेज यात्री ये सब देख रहे थे, उन में से एक बाहर आया, उसने सिक्रम के मालिक को बहुत डाड़ा भटकारा, मामला तो शान्त हो गया, परंतु गांधी जी के मन में रंग भेद नीती के खिलाफ एक और विचार छोड़ गया, जब मुकदमे का काम खत्म हो गया, तो गांधी जी भारत वा मोहंदास करमचन गांधी को विदाई देने के लिए सभा आयूचित की कई थी, अब्दुल्ला सीथ ने कहा, इन्होंने यहां मुसीबते झेली और भारतियों के दुखधर्द को जाना है और समझा है, अभी कुछ देर पहले एक अख़वार के कोने में छपी इस ख़बर के बिल पेश किया गया है, उस पर असेम्बली में बहस हो रही है, और अब मिस्टर गांधी कहते हैं कि अगर ये कानून जियों का त्यों पास हो गया, तो आप लोगों के लिए बहुत तखलीफ दे होगा, ये तो हिंदुस्तानियों के हस्ती मिटाने का पहला ख़दम है, फि आखिर गांधी जी एक महिने रुखने के लिए तयार हो गए, उन्होंने एक याचिका तयार की, जिसमें इंग्लेंड के समराज से प्राथना की गई थी, कि वो विध्यक को स्विकृति ना दें, उस पर हजारों भारतियों ने दस्तखत किये थे, और ये याचिका समराज अब तो गांधी जी को दक्षन अफ्रीका में लंबे समय तक रूखने की पूरी कोशिश होने लगी, फिर गांधी जी दक्षन अफ्रीका के भारतियों के समस्याओं के लिए लड़ने लगी, उन्होंने नेटाल इंडियन कॉंग्रिस की स्थापना की, उनके नित्रत्व मे भारतिय समाच में एकता आने लगी, केप टाउन और ट्रांसवाल में भी नेटाल कॉंग्रेस की तरह संस्थाएं स्थापित में, पीन साल बाद सन 1896 इस्वी में गांधी जी को लगा कि दक्षन अफ्रीका की गूरी सरकार की रंगभेद नीती के कारण भारतियों पर होने वाले जुल्म के लिए लड़ने में उन्हें समय लगेगा, इसलिए वो अपना परिवार लेने भारत लोटे, परिवार सहित जब वापस दक्षन अफ्रीका पहुंचे, तो नेटाल बंदरगा पर गोरे लोगों की भारी भीड उनका विरोत करने के लिए जमा थी, काफी द अब लोग इधर उदर हो गए, तो एक अंग्रेज अफसर मिस्टर लाटन गांधी जी को अपने सरक्षर में लेकर बाहर निकले, लेकिन किसी ने पहचान दिया, और फिर उन पर घूंसों, थपड़ों, लातों का हमला हुआ, तभी पुलिस सुप्रिंटेंडेंट मिस्टर वेश मंत्री मिस्टर चेंबरलेन का तार मिला कि वो हमला करने वालों पर मुकदमा चलाएं, लेकिन गांधी जी ने ऐसा करने से मना कर दिया, इससे गोरे लोग बहुत शर्मिन्दा हुए, सन 1904 में गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन साप्ताहिक पत्रों प्रकाशित करना शुरू किया, सन 1906 में वहां विद्रोही जुलू लोगों पर पुलिस ने जुल्म ठाए, घायलों की अस्पताल में चिकटसा भी नहीं की गई, तब ये काम गांधी जी ने अपने उपर ले लिया, घायलों का उपचार किया, कुछ समय बाद ट्रांसवाल की सरकार ने एक कानून खोशित किया, कि हर भारती इस्त्री पुरुष जो ट्रांसवाल में रहता है, उसको अपनी रजिस्ट्री करानी होगी, और एक प्रमानपत्र लिना होगा, जिस पर शरीर के खास चिन्न पहचान के लिए लिखे जाएंगे, गांधी जी ने बताया, मेरी जानकारी में दुनिया की किसी हिस्से में स्वतंत्र आद्मियों के खिलाफ ऐसा कोई कानून नहीं है, सभा में लोग उत्ते जित हो उठे, वो घुस्से से भरे हुए थे, लेकिन गांधी जी ने उन्हीं शान्त किया, और बूले कि हमें शान्तिपूर्ण और अहिंसक तरीके से आंदोलन चलाना है, चाहे हमें कितने ही कष्ट क्यों न जहिलने पड़े, क्योंकि यदि इस खानून को हमने लागू होने दिया, तो फिर ऐसा कानून सारे दक्षन अफ्रीका में बनाया जाएगा, गांधी जी और अन्य नेताओं ने परमिच दफ्तर पर धरना दिया, गिरफ्तार हुए, पर एक हफ्ते बाद चर्नल स्मच्स से बाचीत होने के बाद सभी छोड़ दिये गए, दक्षन अफ्रीका की रंगभेद नीति के खिलाफ चल रहे आंदोलन के प्रती, उच अंग्रेजों में साहनुभूती की भावना भी थी, उनमें से एक थे मिस्टर केलनबेक, उन्होंने बहुत बड़ी जमीन गांधी जी को दे दिया, जहां गांधी जी ने टॉल्स ट्वाय फार्म की स्थापना की, जिन दिनों गांधी जी दक्षन अफ्रीका में रंगभेद के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने इंग्लेंड में उनके काम की जानकारी प्राप्त करने पर कहा था, ये आदमी भविश्य में भारत का नेटा हुगा, सन 1912 में गोपाल कृष्ण गोखले दक्षन अफ्रीका गए, 15 दिन घूम घूम कर वहां की सारी जानकारी प्राप्त की और भारतीयों से कहा, मैं नहीं समझता कि कोई भी सरकार रंग और जाती भीद की नीटी अपना कर दिक सकती है, इस काले कानून को हटाने के लिए मैं आपके साथ हूँ, गोपाल कृष्ण गोखले ने गांधी जी की शक्ति को भी पहचान लिया था, भारत में उस समय स्वतंत्रता आंदूलन चल ही रहा था, गोखले ने तब गांधी जी से कहा था, अब आपको एक साल के अंदर भारत लोट आना चाहिए। इधर भारत में, कॉंग्रिस दक्षन अफ्रीका में भारतियों पर होने वाले अत्याचारों के खिलाफ, गांधी जी के संखर्ष को अपने अधिवेशनों में नयतिक समर्थन प्रदान कर रही थी। प्रिटिश सरकार भी ये बात समझती थी, के भारतिये कॉंग्रिस दक्षन अफ्रीका के प्रती पूरी तरह चोकन्नी है और उसके लिए विश्व जनमत का ध्यान खीशने की पूरी कोशिश कर रही है। सन 1909 में मदन मोहन मालुविय के अध्यक्षता में लाहर में कॉंग्रिस अधिवेशन हुआ। उसमें अन्य प्रस्तावों के साथ दक्षन अफ्रीका के बारे में भी एक प्रस्ताव पास किया गया। ये कॉंग्रिस मिस्टर एम के गांधी तथा उनके वीर और निष्ठावान साथियों को हर्दिक प्रोचसाहन देती हुई। प्रत्य जाती और धर्म के भारतवासियों से अन्रोथ करती है कि दक्षन अफ्रीका के अधिकार युद्ध में लड़ने वाले वीरों की साहिता के लिए जी खोलकर आर्थिक साहिता दे। भारत लोटने पर गोखले ने कॉंग्रेस अधिवेशन में तथा भारती नेदाओं को वहां भारतियों पर होने वाले अत्याचारों की जानकारी ती तथा जुल्म करने वालों के खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पास कराया। उधर दक्षन अफ्रीका में गोखले क्याने से वहां के भारतियों का उत्साह बढ़ गया। गयर कानूनी समझे जाएंगी। इस फैसले ने आग में घी का काम किया। अब महिलाओं ने भी आंदूलन शुरू कर दिया। टूल्स्ट्राइ आश्रम की महिलाएं अपने गोद में बच्चों को लिए निकली। कस्तूर्बा गांधी भी साथ थी। आंदूलन के लिए निकलते समय उन्होंने गांधीजी से कहा। मैं हिमत हार कर चली आओं। तो आप मुझे न अपनाई। मेरी लड़की कश्ट सह सकते हैं। आप लोग सह सकते हैं। और मैं अकेली ही नहीं सह सकती। ठीक है। जाओं अपने ख्याल रखना। उन सब महिलाओं को जेल में बंद कर दिया गया। महिलाओं के जेल जाने पर दक्षन अफ्रीका के भारतियों में नई चेतना आई। भारत में भी नेता चिंतित हुए। इस बीच गिर्मिटिय मजदूर यानि मालिक के पास एक अनुभंध के तहट काम करने वाले मजदूर भी अपने तकलीफें लेकर गांधी जी के पास आई। वो हज़ारों थे। गांधी जी ने सूचा कि इन सब को ना तुवो रख सकते हैं ना खिला सकते हैं इसलिए ये लोग काले कानून तोड़ें और जेल जाएं। उन्होंने इन पाँच हजार मजदूरों को जेल में होने वाली परिशानिया समझा दी। फिर भी वो सब निटाल से ट्रांसवाल की पैदल यात्रा पर चल पड़ी। अपने अधिकारों की मांग के नारों के साथ साथ गांधी जी जिन्दाबाद के नारों से आकाश कुण उठा। गांधी जी जिन्दाबाद दक्षन अफरीका की गूरी सरकार बहा रहने वाले भारतियों की नई चेतना जो आंधोलनों का रूप धर-कर सामने आ रही थी उससे बहुत परिशान धी ट्रांसवाल पहुँचने पर गांधी जी और अन्य नेतायों को गिरफ़तार कर लिया गया बात में पूरे जुलूस को गिरफ़तार कर लिया गया गांधी जी की इस गिरफ़तारी की खबर जब भारत पहुची तो सभी और क्रोथ की लहर छागी उस समय के वोई सुराय लौड हार्डिंग ने सार्विजनेक रूप से दक्षन अफ्रीका की सरकार की निंदा की और सत्याग्रह को ठीट बताया उन्होंने अपना एक विश्वस्त सरकारी कर्मचारी वहां के भारतियों की मदद के लिए भीजा इसी बीच दीन बंदू एंड्रियूज और पियर्सन भी दक्षन अफ्रीका पहुचे इससे समझोते की बातचीत संभफ हुई और प्रवासी भारतियों के संखर्ष का संतोष्चनक अंधुआ आखिर 18 जुलाई 1914 को गांधी जी ने हमेशा के लिए दक्षन अफ्रीका छोड़ दिया ये बात अलग है कि दक्षन अफ्रीका की सरकार आज भी रंगभेत की नीती को अपनाए हुई है सन 1911 में ब्रिटिश समराट चौश पंचम भारत आये उन्होंने दिल्ली दर्बार में बंगाल के विभाजन को रद्द करने की खोशना की सन 1912 में गोपाल कृष्ण कोखले दक्षन अफ्रीका हो कराई उन्होंने दक्षन अफ्रीका में भारतियों पर होने वाले अध्याचारों की चर्चा बड़े विस्तार से कॉंग्रेस अधिवेशन में की इसके साथ ही उन्होंने इन अध्याचारों के खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पारित कराया सन 1913 में सान फ्रांसिसको में एक सम्मेलन आयूज़द किया गया था जिसमें अमरीका के विभिन भागों में रहने वाले भारतियों ने भाग लिया और 15,000 डॉलर की राशी जमा की इसी अफसर पर इंडियन एसोसियेशन की नीव रखी गई और सन 1857 के गदर की स्मृती में गदर नामक पत्रिका का प्रकाशन हिंदी, उर्दू, मराथी और गुरुमुखी में शुरू हुआ इसी गदर पत्रिका के नाम के कारण बाद में इंडियन एसोसियेशन का नाम गदर पार्टी हो गया लाला हरदयाल ने इस पार्टी के लिए बहुत काम किया वो गदर पार्टी के मंत्री चुने गए और सोहन सिंग भाकना उसके अध्यक्ष सन 1914 में कई महत्वपोन खटना हुए सबसे महत्वपोन खटना थी गथम विश्वयुद्ध का आलम जर्मनी, फ्रांस, रूस, बेल्जियम, इचली, अमरीका, जापान आदी अनेक देश इस विश्वयुद्ध में पूँद पड़े थी इंगलन भी इस युद्ध में शामिक हुआ और इस कारण युद्ध का असर भारत पर भी आया देश के अनेक नेता इस अफसर पर ब्रिटिश शासन की मदद करने की बात कर रहे थी दादा भाई नौरुची, मदन मोहन मालविय आदी अनेक नेताओं का कहना था कि अगर इंगलन इस युद्ध में हार गया तो हम मुसीबत में बढ़ जाएंगे किन्तो दूसरी ओर ऐसे लोग भी थे जो ब्रिटिश सरकार से ये मांग कर रहे थे कि वो भारत में भी स्वतंतृता और आत्मंदर्णय के उन्हें सिधानतों को लागू करें जिन के लिए अनेक देश युद्ध कर रहे हैं इसी समय लोकमान ने तिलक बर्मा की मांडले जिल से छूपकर भारत वापस आए एक आईरिश महिला एने बिसंट ने भी इनी दिनों भारती राश्लीती में प्रवेश किया श्रीमती एने बिसंट बड़े ही स्वतंत्र विचारों वाली महिला थी भाद आने सिपूर इंगलेंड में उन्होंने रोडियों और अंध विश्वासों को तोड़ने के लिए जबरदर संखर्श किया था। उन्होंने मजदूरों के लिए भी आंदूलन चलाया था और भारत तथा आर्लेंड के स्वतंत्रता आंदूलन का समर्थन किया था 1882 में उनके जीवन में एक महत्वक्ण मोड आया थियोसोफिकल सुसाइटी की संस्थापक मैडम ब्लवेट्सकी से एनिवेसंट की मुलागात हुए और वो उसमें शामिल हो गए मैडम ब्लवेट्सकी की मृत्यू के बाद एनिवेसंट ही थियोसोफिकल सुसाइटी की प्रमुपनी सन 1893 में श्रीमती एनिवेसंट भारत नाई भारत के प्रती उनका प्रेम मिरंतर बढ़ने लगा भारत की धार्मिक, सामाजिक उन्नती और शिक्षा का प्रसार तथा राजनीतिक आजादी के कामों में उन्होंने गहरी दिल्जस्पी ने सन 1916 में श्रीमती एनिवेसंट ने आयरलेंट के होम रूल आंदोलन की प्रणा से मद्रास में होम रूल की स्थापना थी इससे प्रभावित होकर लोकमान्य तिलप ने भी अखेल भारतिये होम रूल लीग स्थापित की और जल्दी ही देश भर में इसकी शाखाएं खुल गई होम रूल के चार प्रमुक सिध्धान्त थी स्वदेशी वस्थों से प्यार और उनका सम्मान विदेशी चीजों का पहिशकार राष्ट्रिय पधती पर शिक्षा का संचालन और स्वतन्त्र राष्ट्र की स्थापना इस आंदोलन ने ही पहली बार राष्ट्रिय शिक्षा का नारा बुलंद किया था ये आंदोलन इतनी तेजी से फैला कि बिटिश सरकार ने इसे दबाने के लिए पूरी तापदत लगा दी और जून 1917 में श्रीमती एनिबसंच को गिरफतार कर लिया गया जिससे आंदोलन और भरक उठा आखिर सरकार को मश्बूर होकर श्रीमती एनिबसंच को रिहा करना पड़ा विश्व युद्ध के दौरान भारत ने ब्रजन की भारी सहायदा की थी ब्रजन की सरकार ने भी बार बार घोशना की थी कि वो संसार में लोगतंत्र की रक्षा के लिए बड़ाधीन राष्ट्रों को आत्म निर्णाय का अधिकार देने के लिए युद्धता रहा है किंतु श्रीमती एनिबसंच ने लोगों को इस भुलावे में ना आने के लिए बार बार आगा किया उन्होंने सबस्ट कहा था भारत युद्ध के दोरान दिखाए गई राजभक्ति का इनाम नहीं मांगता वो अपनी बेटों के रख और बेटियों के आंसों के बदले में स्वतंत्रता की किस्तों का सौदा नहीं करता वो तो एक राष्ट होने की नाते अपने अधिकार चाहता है और सामराज्य की प्रजा की विभिन जातियों के बीच न्याय की मांग करता है आपको याद रहे कि भारत क्या था आपको जानना चाहिए कि इसा के जन्म से तीन हजार पहले भारत वानिचे और वेपार में महान था श्रेमती एनेबसंट की ऐसी ही राष्ट्री भावना से प्रिरित होकर सन 1917 में कॉंग्रेस ने उन्हें अपना अध्यक्ष चुना किन्तु जैसे जैसे विश्वयुद्ध खत्म होने लगा हॉम रूल आंदोलन भी कमजोर पढ़ता गया और अंध में खत्म हो गया किन्तु इतना निश्चित है कि भारतीय स्वतंतरता आंदोलन में राजनैतिक जेतना जगाने के लिए हॉम रूल आंदोलन का विशेश महत्वरहा है चापान में रहने वाले भारती कामा गाटा मारू नामक चापानी जहास पर कैनेडा स्थित प्रिटिश कुलंबिया की यात्रा पर निकले वहां उन भारतीयों के साथ अत्यंत अपमान जनत वहवार किया गया इससे परिशान होकर वो लोग भारत के लिए रवाना हो गई रास्ते में बढ़ने वाले बंदरगाहों पर भी उनके साथ दुर्वेभार किया गया जब वो भारत पहुँचे तो उने यहां के बंदरगाह पर उतरने की भी अनुमती नहीं दी गई आखिर किसी तरह कामा गाठा मारू जहास भुगली बंदरगाह पर उतरा वहां से उन यात्रियों को बचबच रेलवे स्टेशन पर पहुँचाने की विवस्था की गई उनके लिए ब्रिटिश सरकार का आदेश था कि उन्हें कलकत्ता या अन्य किसी स्थान पर न रुकने दिया जाए बलकि सीधे पंजाब भेजा जाए उन ठगेवे यात्रियों ने सरकार का यहोक मानने से इंकार कर दिया इस पर पुलिस ने उन पर गोलिया चलाई जिससे दस लोग मारे गए जहाज यात्रियों की नेता गुरुदत सिंग अपने कुछ साथियों के साथ किसी तरह बचकर निकल गए इसी समय एक और महत्वपूर्ण घटना हुई ये थी दक्षन अफ्रीका से मोहंदास करंचंद गांधी का भारत आगमन गांधी जी के इस आगमन के बारे में बंडेट जवाहला नहरू ने कहा था गांधी जी हवा के उस तेज जोंके की तरह आई जिसने हमारे लिए इस खुली हवा में सांस लेना संभा बनाया 26 दिसंबर 1916 को लखनव में कॉंग्रेस का 32 अधिवेशन शुरू हुआ इस समय तक गोपाल कृष्ण कोखले, दादभाई नौरूजी और फिरोष्या महता के मृत्यू हो जाने के कारण कॉंग्रेस की बाग डोर नरम दल के हाथों में धीली पड़ चुकी थी यही कारण था कि लखनव अधिवेशन में अध्यक्ष श्री अंबिका चरण मजुम्दार के साथ सुलंदिनाद मैनर्जी, श्रीमती एनिबिसंट और लाला लाजपत्राय आदिनेदा एक साथ मंच पर बैठे इसे समय दिलक का पुना कॉंग्रेस में प्रवेश भी बड़े हर्शुलास के साथ स्विकार किया गया धीरे धीरे कॉंग्रेस पर लोकमान दिलक और उनके गरम दल का प्रभाव बढ़ने लगा दिल्ली में दिसंबर 1918 में होने वाले कॉंग्रेस के 34 प्रवे अध्रेशिन की थी यद्देपी लोकमान दिलक कुछ उना गया किन्तु उन्हें इंग्लिन जाना पड़ा इसलिए अध्रिक्षिता की थी पंडित मदन मोहन मालवियने भारती राश्रीती में सक्रिय रूप से भाग लेने से पूर गांधी जी ने ये सूचा था कि पहले देश की वास्तविक स्थिती से परिचित होने के लिए उन्हें एक वर्ष शान्ती पूर्वक विदाना चाहिए उन्होंने एहंदाबाद में साबर मती के तच पर आश्रम स्थापिरी किया बिहार में उन दिनों नीलहे गोरों द्वारा किसानों पर अत्याचार किये जा रहे थे इसकी जाच के लिए सन 1917 में गांधी जी चमपा रन गए यहीं पर युवा राजिंद्र प्रसाद पहली बार उनके संपर्क में आए गांधी जी के विचारों और जीवन शैली ने युवा राजिंद्र पर इतना सबर्दस्त प्रभाव डाला कि उसे दिन से वो गांधी जी के भग्त बन गए चमपारण के जिलाधीश ने आग्या जारी की के गांधी जी तुरंत जिला छोड़कर चले जाएं किन्तु गांधी जी ने ये आदेश माने से इंकार कर दिया इस कारण उन पर मुकदमा चलाया गया किन्तु गांधी जी के दलीलों के आगे प्रिटेश सरकार को छुपना पड़ा और उन्हे नीले गोरों द्वारा किसानों पर किये जारे जुल्मों की जाज करवाने की अनुमती मिल गई उधर गुजरात में खेडा के किसान लगान देने की हालत में नहीं थे क्यूंकि उनकी फसल बरबाद हो गई थी गांधी जी ने आकर इस मामले को भी सुल्चाया इससे कुजरात के किसानों में जाकरिती का श्री गणेश हो गया अंग्रेजी शासन के बढ़ते हुए अत्याचार, गरीबी, बीमारी, भुकमरी और भारती सिपाहियों की सेना में जबरदस्ती भर्ती के कारण देश की जनता में भारी असंतोष छाक्या था ये असंतोष कहीं विद्रू का रूप न ले ले इसलिए ब्रिटिश शासन ने सन 1917 में जस्टिस रोनेच की अध्यक्षता में एक समिती नियुक्त की थी इस समिती का काम ऐसे कानून बनाना था जिन से भारत में किसी भी तरह के विद्रू को कुचला जा सके समिती के सुझावों के आधार पर फरवरी 1919 में विधान परिशद के सामने दो विध्यक रखे गए इन दोनों विध्यकों के खिलाफ देश भर में असंतोश फैल गया इसके बाबचूत भी एक विध्यक पारित कर दिया गया जो रॉलेट एक्ट के नाम से मशूरू हूँ इस अधिनियम के अंतरकट देश में आंतरिक शांती बनाए रखने के बहाने अंग्रेश सरकार जिसको चाहे जब तक चाहे बिना मुकदमा आदी चलाए जेल में बंद करके रख सकती थी सारे देश में इस कानून के खिलाफ आंदूलन छड़ गया इसे काला कानून कहा गया गांधी जी इसी समय पहली बार भारती राजनीती में खुल कर प्रटिश शासन के खिलाफ होकर सामने आए और उन्होंने जनता से अपील की कि 6 एप्रिल को देश भर में हरदाल की जाए रॉलेट एक्ट पास करने के खिलाफ शोग दिवस मनाया जाए गांधी जी ने वोईसरोय को सपष्ट लिखा था कि उनके मार्ग में हिंसा का कोई महत्व नहीं है इस सत्याक्रह अभियान का उत्तेश से राज़नीती में प्रांतिकारी परिवर्तन और मनुष्य की नैतिक शक्ति की प्रदिश्चा करना है 6 अप्रेल को सारे भारत में एक गोने से दूसरे गोने तक हर दाल हुई बंबई में समुत्र के किनारे चौपाटी पर बहुत बड़ी भीड़ी खटा हो गई गांधी जी उस भीड़ में थे और सरोचनी नई जो उनके साथ थी गांधी जी के चिन पुस्तकों पर अंग्रे सरकार ने प्रदिबंद लगाया था वो वहां खुलियाम बेची गई और अंग्रे सरकारी परेशान खड़े देखते रहे देश के अन्य शहरों की तरह अमरित सर में भी 6 अप्रेल 1919 को हर दाल हुई दस अप्रेल को डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर किचलो की गिरफतारे के प्रती विरोध प्रदर्शित करने के लिए शांती पूर्ण जलूस निकला इस पर अंग्रे से भाहियों ने गोली चला कर कुछ निहत्थे लोगों को मार दिया 13 अप्रेल 1919 को जलियाँ वाला बाग में एक विशाल सभा का आयोचल हुआ सभा का मैदान चारों और से मकानों की उची उची दिवारों से खिरा था केवल एक सक्रा रास्ता था जिस पर बिटिश सेना के कमांडर जर्नल डायर ने फौश लगा थी जब सभा चल रही थी तो जर्नल डायर ने बिना किसी चेदावनी की सभा में आये लोगों पर अंधा धुंद गोलियाँ बरसाने का आदेश दे थी जलियाँ वाला बाग में लाशों के अंबार लग गए इस क्रूर हत्याकान के विरोध में न सिर्फ भारत का चप्पा चप्पा प्रभावित हुआ बलकि प्रिटिश पार्लेमन तक ही लूचे थी इसके बाद तो राश्ट्री आंदोलन का रुखी बदल गया अंग्रेजों की न्याय प्रियता के प्रती गांधी जी तक का विश्वास उच गया और वो सहयोग से असहयोग की ओर पड़ चले गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह आंदोलन के दौरान सबसे महत्वकून बाद की हिंदू-मुस्लिम सत्भा जिसमें ब्रिटिश सर्कार द्वारा किये गए अत्याचारों से कंधे से कंधा मिलाकर जूचने की हिंदत उप्ची थी मुसल्मानों ने हिंदू नेताओं को मस्चितों में भाशन देने के लिए बुलाया स्वामी शद्धानन्द ने दिल्ली की जामा मस्चित में भाशन दिया दिसंबर 1919 में कॉंग्रेस का अधिवेशन अम्रत सर मिक्वा अम्रत सर के इस कॉंग्रेस अधिवेशन में श्री निवास शास्त्री, मदर मोहन मालविये, श्रीमती एनिवसंद, बाल गंगाधर दिलक, अलिबंधू, मौलाना मुहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, स्वामी शद्धानन्द और चितरंजन दास आधी अनेक इस अधिवेशन के अध्यक्ष, मोतिलाल नहरू, हाला की नरंदल के थे, लेकिन प्रिटिश सरकार की लीपियों से तंग आकर उन्होंने भी सख्टी का रुप अपना लिया था, उन्होंने कहा हम वैचारिक स्वत्तन्तिता चाहते हैं इस अधिवेशन में स्वागत समिती के अध्यक्ष की हैसियत से स्वामेश रद्धानंद ने हिंडी में भाशन दिया था, और उन्होंने शूताओं को भारत माता के पुत्र, कथा पुत्री कहेंकर संभूधित दिया था प्रतम विश्वयुद्ध के दौरान तुर्की मित्र देशों के खिलाफ रड़ा था इसके लिए प्रिटिश नेताओं ने उसे भूसा दिलाया था कि तुर्की सामराज्जे को कोई मुक्सान नहीं हुने दिया जाएगा लेकिन युद्ध समाप्त हुने पर प्रिटिश सरकार ने ना सिर्फ कुर्की सामराज्जे का विखतन करने का फैसला किया बलकि सुल्तान की मानहान भी गी इस से भारती मुसल्मानों का प्रिटिश सरकार के नीतियों पर से विश्वास उठ गया उन्होंने प्रिटिश सरकार की इस कारवाई के जोरदार खिलाफत की भारत में चले इस खिलाफत आंदोनन के प्रमुक निदा थे मुहम्मद अली, शौकत अली, अबुलकलाम आजा कॉंग्रिस ने मुसल्मानों के साथ पूरी सहानुपी पिएक्ट की और नवंबर 1919 में जब दिल्ली में अखिल भारतिये खिलाफत सम्मेलन हुआ तो उसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की गांधी जी ने इस अफसर पर लोगों को यही समझाया कि समस्या को हल करने का एक मात्र हल असहयोग आंदोलन है इसे खिलाफत आंदोलन के नेताओं ने थी स्विकार किया 20 फरवरी 1920 को कलकत्ता मुवे खिलाफत सम्मेलन की अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम आजाद में इस सम्मेलन में असहयोग आंदोलन पर एक तस्ताफ पास किया गया और बिटिश सरकार को खिलाफत आंदोलन का मतलब समझाने के लिए एक प्रतिमधी मंडल लंदन भीजने का निश्चर किया गया 28 मई 1920 को केंद्रिये खिलाफत कमिटी की बैठत में ये तै किया गया कि वो अहिंसक्त असहयोग आंदोलन में शामिल होंगी अबुल कलाम आजाद में इस बारे में स्वर्ष्ट ऐलान किया अगर भारत आजाद हो जाता है और उसकी अपनी सरकार का शासन होता है यो मुसल्मानों को वही स्वतंतरता देती है जो अन्मे संपरदाया को दी जाती है तो यह इसलाम धर्म का समाधेश है कि मुसल्मान हमलावरों से अपने देश की रक्षा करे चाहे वो हमलावर मुसल्मान हो ये से उन खनीफा ही क्यों ना हो गांदी जी ने भी इस बारे में कहा था मैं भारतिय होने के नाते अपने अन्य भारतिय भाईयों के कश्ट संकतों में भागेदार होने के लिए प्रतिवर्द हूँ अगर मैं मुसल्मानों को अपने भाई मानता हूँ तो ये मेरा कर्तव है कि अगर मुझे उनका पक्ष न्याय संगत लगता है तुम उनकी पूरी शक्ति से मगद करें 9 जून को खिलाफत कमिटी की बैच्छत इलाहबाद में हुई उसने असहयोग के चार मुद्दे तैक ही खिताबों और उधों का त्याग सरकारी सिविल सेवाओं से इस्तीफा पुलिस और सेना की सेवा से त्याग पत्र और टक्स देने से इंकार दरना जुलाई 1920 ने सिंध में खिलाफत सम्मेलन हुआ जिसमें गांधी जी भी मौजूग थे उन्होंने 23 करोड भिंडूओं को आवास दी कि वो 7 करोड मुसल्मान भाईयों की सहायता के लिए आगे आए 28 जुलाई 1920 को गांधी जी ने खुशना की कि असायोग आंदोलन पहली अगस्त से उपवास और प्राफरा के साथ शुरू होगा लोकमान ने बाल गंगाधर तिलत ने भी असायोग कारिक्रम को अपना पूरा समर्थम देने का वचन दिया किन्तु दुर्भाग गिवश पहली अगस्त की प्राफरा से पूर्फी रात को उनका देहां थो गया उनकी अर्थी को कंधा देने वालों में गांधी जी शौकतली और डॉक्टर किचलू प्रमुक थे गांधी जी ने कहा था मेरा सबसे कबल सहारा उससे छूट गया वो जो मनुश्यों का सर्मौर था नहीं रा सिंध गर्जना शान्त हो गई आने वाली असंखे प्यूडियों तक हम उसे आधुमि भरत के निर्माता के रूप में याद रखेंगे ये पीडियां उसका स्वान एक ऐसे आदमी के रूप में करेंगी जो जनता के लिए जिया और जिसने जनता के लिए जीवन में सरजित कर दिया आईए हम उनकी वीर्ता, उनकी सादगी, उनके अधुद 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 अधसाय और उनके देश प्रेम को अपने जीवन में अपना कर भारत के एक मात्र लूप मानने का चिरस्था इसमारग बनाए पहली अगस्त 1920 को सारे देश में पूरे जोश के साथ असहयोग आंदोलन शुरू हुआ गांधी जी, शौकत अली, मुहम्मद अली तखा अन्य में गाउं ने देश में दूर दूर तर्टवरा किया लोगों में उत्साह जगाया और हिंदू मुस्लिम केत्ता पर सोग दिया इससे जनदा में न सिर्थ जीतना आई बल्कि असहयोग आंदोलन का संदेश फितना चार सितंबर को कलकत्ता में कॉंग्रिस का अधिवेशन का लाला लाजपत प्राय इसके अध्यक्ष थी इस अधिवेशन में आंदोलन के प्रस्ताप को मुहमद अली जन्ना को छोड़कर सभी नेताओं का समर्थन में लाजपत इसके बाद जब नागपूर में 26 दिसंबर से 31 दिसंबर 1922 तक कॉंग्रिस का अधिवेशन हुआ तो यहां भी जन्ना को छोड़कर सभी में एक मत से असहयोग प्रस्ताप की पुष्टी करती है इससे कॉंग्रिस एक ऐसी संस्था के रूप में उभर कराई जिसका उद्देश शे स्वाधीनता संग्राम का संचालन करना था गांधी जी के नित्रत्र में असहयोग आंदोलन बहुत जोरों से चला इस आंदोलन में हिंदू मुसल्मान दोनों ने कंध्र से कंधा मिलाकर और पूरे जोश के साथ भाग दिया बड़ी संख्या में मुसल्मान कॉंग्रेस में भूती हो गए काशी विद्यापीट, गुजरात विद्यापीट, जामिया मिलिया इस्लामिया, बिहार विद्यापीट, तिलक महराष्ट्र विद्यापीट, आदी अनेक राष्ट्रिय विद्यालियों की स्थापना हो बहुत से विद्यार्थियों ने सरकारी स्कूल कॉलिजों की पढ़ाई छोड़ दी, बहुत से शिक्षक थी उनसे इस्तीफा देकर निकल आए बहुत से मशूर वकीलों और बेरिस्ट्रों ने अपनी वकालत छोड़ दी और राश्ट्री आंदोलन में शामिली गई इनने प्रमुख थे मोतिलाल नहरू, लाला लाश्पत्वाई, सर्दार वल्लब भाई पटेल, पंडित जवाहर लाल नहरू, देश बंधू चितरन जंदास, विठ्थल भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आदि आंदोलन के प्रमुख निता थे मौलाना मुहम्मद अली, मौलाना शौकत अली, मौलाना अबुलकलामाजाद, और डॉक्टर अंसारी गांधी जी को दक्षन अफ्रीका में काम करने के लिए केसरे हिंद का जो स्वर्ण पदक दिया गया था, वो उन्होंने लौटा दिया गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर ने सर की उपाधी सरकार को लौटा दिया सुभाष चंद्रबोस ने ICS से इस्तीफा दे दिया सैकड़ों लोगों ने बिटिश सरकार से मिले खिताब और पदक लौटा दिये बिहार के सीनियर बारिस्टर मंजरुल हप जो नवाबों जैसा जीवन जी रहे थे और आलिशान पूठी में सुख सुविधाओं से भरे बातावरण में रह रहे थे गांधी जी के प्रभाव में ऐसे आए कि उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया और गंगा के किनारे दीघा घाच पर एक छोटे से बंगले में रहने रगी बाद ने उन्होंने सदाकत आश्रम बनवाया जो आगे चलकर राष्ट्रिय गतिविधियों का केंद्र बना जगा जगा विदेशी कपरों की भोली जलाई थे स्वदेशी चीजों का चर्खों का विशेशकर खदर के हाच से बुने पते कपरों का प्रचार बनने लगा शराब और विदेशी कपरों के दुपानों के सामने कॉंग्रेस के स्वयम सेवकों ने देश भर में धरना देना शुरू किया और लोगों से उन्हें न खरीदने की बात के ही असरयो गांदोलन जैसे जैसे तेज हुआ बिटिश सरकार ने उसे कुचल दोने के लिए उतनी ही तेजी से दमन्चक न चलाया जगा जगा शांती पूर्ण स्वयम सेवकों और सत्या ग्रहियों को पीटा गया और उन्हें गिरफ्टार करके जेनों में जाल गिया गया अली बंधू, मोतिलाल मेंडू, चितरण जन्दास, लाला लाश्वत गाय, मौलाना आजाद आधी तमाम नेताओं को दिरफ्टार करके जेनों में बंद कर गिया गया गांधी जी के इस असहयोग आंदोलन में व्राश्टवाद, लाश्वत और धर्म का अनुखा मिश्रण था, पंडित जवाहरलाल मेंडू के शब्दों में वो जन्ता, जिसका मनोबल कूट रहा था, जो पिछड़ी और बिखरी हुई थी, अचाना कुट बैठी, उसने युक्त कारेवाही में अनुशासित ठंक से सनलग्न हो गए, हमने महसूस किया कि उसकी यही कारेवाई उसे अजय शक्ती प्रदान करेगी, उस समय गांधी जी और उनके हजारों आस्थावान कारेकरता बेश भर में फ्यल गए थी, और उन्हें नगरों और गाउं में असह संदेश प्रचारित कर दिया, गांधी जी का प्रभाव ऐसा था कि सारे देश में उनकी बात सुनी और मानी जा रही थी, उन्होंने असहयोग का अर्थ बड़ी सरल भाशा में समझाया था, बुराई और भलाई में, अंधेरे और उजाले में कभी सहयोग नहीं हो सकता, इस के हितों की विरोथी सरकार में सहयोग संभव नहीं, फरवरी 1921 से असहयोग आंदोलन रफचार केरल में भी श्रूब लिया, 16 फरवरी 1921 को वहां इस सिलसिले में चार नेताओं को गिरफ्तार दिया था, जिसमें दो इन्हों थे और दो मुसल्मान, इस से केरल में असहयोग आंदोलन ने और जोर पकड़ लिया, जगा जगा जुलूस निकाले गए, विरोथ प्रदर्शन होने लगे, ये रफ्तारियां हूं और लोग जेल थे, केरल में एक हजार वर्ष पहले, मौपना लोग आकर बशे थे, जो अर्बों के बंच्चश ने, उन्हों से अंग्रेजों के सरकार बारा, मुसल्माने के साथ किये जा रहे दुर्वेवार की बात सुनी, तो वो भड़क उठे, उन्होंने विद्रू की खोशना करती, और वो अंग्रेजों की तोपों बंदूकों का मुकाबला करने के लिए भाले और तलवारे लेकर निकल पड़े, इस विद्रूह को दबाने के लिए अंग्रेज सरकार में सेना बुलाली, सेना ने काफी कड़े कदम उठाए और विद्रूह को दबा दिया गया, इस दोरान की सबसे दर्दनाग घटना ये थी, के करीब सौ से अधिक वोपला विद्रूहों को मालगारी के एक डिब्बे मे पुला गया, तो साथ से ज्यादा मुपला तम खुतने से मर चुके थी, और बाकी की हालत कम भीर थी, आखिर मदन मोहन मालपिये और मुहम्मद अले जिन्ना ने मामले को हल करना चाहा, पर सफलता ना मिली, इसी पीच प्रिंस और वेल्स के भारत आने का समचार आया, प्रिस ने उनका बहिशकार करने के घोशना करी, इस से ब्रिटिश हुकूमत और चड़ गई, उसका दमन चक्रत तेजी से चल पड़ा, 17 नवंबर 1921 को जब प्रिंस ओफ वेल्स बंबई पूचे, तो उन्हें बंबई की सड़के और बाजार उजड़े हुए मिले, पूरे नगर में हर्ताल थी, दुर्भाग्य से बंबई में प्रदर्शनकारी फीड़ बेखागू हो गई, और तब प्रिटिश सरकार को उसे दबाने के लिए बल प्रयोग करना पड़ा, प्रिंस ओफ वेल्स जहां जहां गए, उन्हें हर्तालों और प्रदर्शनों का सामना करना पड़ा, प्रिंस ओफ वेल्स के कलकफ़ा पहुँचने से पहले हैं, सरकार वित्रोही प्रदर्शन से बचने के लिए गिरफ़तारिया कर दिगी, इसी कारण देशवंदू चित्रणजन दास की पत्र, उनकी विध्वा पहिन और उनकी धुपीजी को गिरफ़तार कर लिया गया, इस खबर पर गांधी जी ने कहा, इन तीन महिलाओं को गिरफ़तार करके बिटिश हुकुमत ने बड़ी बहादुरी का काम किया है, इस समय तक सुभाष चंद्रबोस सक्रिय रूप से राष्ट्रिय आंदोनन में शामिल हो चुकी थी, वो नाश्ट्रिय विचारभारा वाले अख़वार स्वाराज्य के संपादगी थी, बिटिश सरकार के दमन कारेक्रमों के बावजूरती, सुभाष चंद्रबोस के नित्रत्म में अनुशासित स्वयम सेवकों ने नारे लगा कर प्रिंस ओफ वेल्स का विरूप किया, प्रिटिश हुकूमत इस विरूप को देखकर चौक ठी, क्योंकि उसे इसका आभास भी नहीं मिला था, फिर तो सुभाष चंद्रबोस और उनके साथ हजारों प्रदर्शनकारी स्वयम सेवक गिरफ़तार कर दिये गए, बात में सुभाष बावो को छे महिने की जेल की सजा सुनाई गए, दस नसंबर को देश बंदू चितरंजन दास को भी गिरफ़तार कर दिया था, गिरफ़तारी से पहले चितरंजन ने बड़ा ही ओचस्वी भाषन पिया था, उन्होंने कहा था, मैं अपनी कलाईयों पर हटकड़ियों की चुहन और अपने शरीर पर बेड़ियों का भोज मेहसूस कर रहा हूँ, ये डास का कतर हुए, समुच्छा भारत एक विशाल बंदिक रहे है, कांग्रेश का काम रुखना नहीं चाहिए, इससे क्या सब पढ़ता है कि मुझे पकड़ा जाता है ये छोड़ भिया जाता है, इससे क्या सब पढ़ता है कि मैं जीविक रहूं ये मर जाऊंगा। जेल में सुभाष चंद्र वोक्स चितरण जन्दास के संपर्थ में आए, सुभाष बाबु ने वहाँ उनकी न सिर्फ सेवा की, वलकि उनसे बहुत कुछ सीखा थे, उनके साथ राष्ट्रिय आंदोलन की कई लुजनाई दुपने था, 27 दिसंबर 1921 को एहंदाबाद में कॉंग्रेस कार 23 वा अधिवेशन शुरू था, इसकी स्वागत समिती के अध्याक्ष वल्लब भाई पटेल, अधिवेशन के अधिशुता देश बंदी चितरण जन्दास करने वाने, लेकिन बोते जेल हो था, इसलिए कारवाहत अध्याक्ष हकीम अज्मर खाने अधिवेशन के कारवाई शुरू थी। एहंबाबाद कॉंग्रेस अधिवेशन में पहली बाद भाग लेने वाले दोग खट्दर बहन कराये थी। लोग पुर्सियों पर नहीं बल्कि जमीन पर बैठे थी। भाशा भी अंग्रेजी नहीं बल्कि इंदुस्तान नहीं यहां असहयोग आंदोलन और भी तेज करने का निर्णे लिया थी। इसके साथ भी सविनाए अवग्या आंदोलन शुरू करने थी अन्मति देदी। जनिता के मन में कॉंग्रस के प्रति विश्वास और सबर्बन की भावना आ चुकी। जातिय मतभेद और चुवा चूप प्रपूर करने के लिए जिस तिलक स्वराज्य कोश की स्थापना की गई थी उसमें एक करोण दुब्या एकटना हुँ चुका था। इसके साथ साथ विदेशी कपडों की खूली, स्कूलों, कॉलेजों का भाविशकार और असयोग के सभी कारिक्रम तेजी से चल रहे थी। पाँच फरवरी 1922 को में गोरकपुर के चौरी-चौरा में निहत्य ग्रामीर के सानों ने एक चुलूस निकाला। वो जय बोलते हुए शानती से जा रहे थी। अचानक उन्हें बिटिश अधिकारियों के नित्रत्व में आएं पुलिस के दस्ते ने आगे बढ़ने से रूखा और तितर बितर हो जाने के लिए कहा। परंतु फिर वहें रजी रही। इसके बाद पुलिस की गोलिया परसते हैं। वो तब तक गोली बरसाते रही जब तक गोलिया खत्म हो जाने पर पुलिस वाले घुबरा कर ठाने चले लिए और ठाना अंदर से बंद करूना। फिर उत्ते जित हूची उससे ठाने में आग लगाती हैं। जिससे बीस पुलिस वाले चल पर मरती हैं। स्वतंतुता संग्राम के इपिछास में यही घटना चौरी-चौरा कांट के नाम से जानी जाती है। गांधी जी ने जब चौरी-चौरा कांट की खबर सुनी तो उन्होंने बारा फरवरी को ये खूशना कर दी कि अभी जनता सत्याक रहे करने लाइक नहीं हुई है। इसलिए असयोग आंदोलन समाप्त किया जाता है। गांधी जी ने जब इस तरह अचानक असयोग आंदोलन समाप्त कर दिया तो इस पर न सिर्फ जनता बल्के कौमरस के बड़े-बड़े नेता थी गांधी जी से नाराज हो पने। इनने चितरन जंदास, मोती लाल के लाला लाजपत्वाए, जवाह लाल लेहू आधी प्लमक। इस प्रकार एक तम अचानक आंदोलन बंद कर देने से गांधी जी की लोकत्रियता को भारी धुका रखा और लोग उनके नित्रत्रों में संदेह करने लगे। इधर प्रिटिश सरकार ने जब गांधी जी के प्रती असंदोश फ्यलती लेका, उसने अच्छा मौगा समझकर उने विरत्ता कर लिया। 18 मार्च 1922 को एहम्दाबाद में सेशन जज्ज गूम फिल्ट की अदालत में गांधी जी के खिलाफ भुकत्ना शुरूबा। अदालत में गांधी जी ने अपने प्रभावशाली बयान में सरकार के राक्षसी कामों की निल्ट और कहा कि प्रिटिश सरकार के ये कार्रे किसी को भी गाज गूम भी बना सके जज्ज गूम फिल्ट में तो जैसे पहले से ही फैसला सोच रखा था। उसने गांधी जी को जनता में असंतोश फ्यलाने के अपराद में छे वर्ष की साधारन फैट के सजा दी। गांधी जी को दिये गए इस कारवास से असयोग आंदोलन कुछ फिला जरूर पर गया लेकिन वाश्ट्रिता की जोती चलती रही। इतिहास कारवान भी हैं कि असयोग आंदोलन वास्तव में पहला जन आंदोलन था। कॉंग्रेस एक ऐसी संस्था बन गए थी जो विदेशी शासन की खिलाफ अहिंसात्मक विक्रों को संचालित करने का जरिया बन गए थी। अब इस आंदोलन में सिर्फ वुप्धु जीवी ही नहीं बलकि आम जनता देशा में हो चुकी थी। बड़ी संख्या में किसान और मस्दूर देशा में हो गए थी। लोग हाथ का कता बुना कपड़ा खादी पहनने लगे थी। देरसल खादी स्वाधीनता सेनानी की पोशाप बन लेती। जेल उनकी ससुरात। लोग हस्ते हस्ते गिरखतार होते और जेल जाती। अनेक शेहरों में प्रदर्शन होती और जुलू से करती। और हाथ में झंडा लेकर आजादी का प्तसद झंडा गीत लात। विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा उंचा रहे हमारा। सदा शक्त बरसाने वाला वीरों को हर्शाने वाला। प्रेम सुधा बरसाने वाला। मात्र गूमी का तनमन सारा जंडा उंचा रहे हमारा। आओ प्यारे वीरों आओ, देश धर्म पर बली बली जाओ, एक साथ सब बिलकर गाओ, प्यारा भरत देश हमारा, जंडा उंचा रहे हमारा। इसकी शान न जाने पाई, चाहे जान भले ही जाए, विश्व विजय करके दिखलाए, तब होवे तड़पूर्ण हमारा, जंडा उचा रहे हमारा इस प्रसद्ध गीत के लेखत में श्री शामनाल गुप्ध पार्शत गांधी जी के आवान पर उन्होंने सन 1919 में नौकरी छोड़कर स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया था उन्हें बाद में गिरफ्तार करके 21 महिने के सजादी थी पार्शत जी 1920 से 1927 तक ठतेपोर जिला कॉंगरिस के अध़क्ष रहे तुनी दिनों कानपूर के प्रसिद्ध स्वतंतुता सेनानी गणेश शंकर विद्यार्थी की प्रिणा से पार्शत जी ने दो जंडा गीत लिए वो दोनों गीत राजर्शी पुर्शोत्तम दास टंडन पुखीजे गए तंडन जी ने जो गीत स्रिखित गिया वही बाद में लोगों का कंठहार बन गया लोगों ने इस गीत को तो यादत था पर इसके रचेता श्यामलाल गुख्वपार्शत उब्पूल गया धीरे धीरे पंडित मोतिलाल महिरू और छित्रंजन दास की त्वेड़ना से याष्ट्रिय आंदूलन और कॉंग्रेस की राजनीती में एक नई विचारधारा ने जन मिलिया उनका कहना था? हमें मिलान मंडलों के चुनावों में भाग लेना चाहिए ताके उनके माधियम से हम सरकार के पास अपनी मांगे पहुचा सके सन 1923 मिल्गे चुनावों में कॉंग्रेस के जिन्यताओं में भाग लिया वो स्वराज दल के नाम से खड़े हो तो स्वराज दल को चुनावों में अच्छी सफलता में भी पंडित मोतिलाल नहरू स्वराज दल के में दा था इसी बीच शचिंद्रनाथ सान्याल ग्राम्धसाद बिस्मिल आधी में क्राम्तिकारी दल का संगत्मों गया सन 1924 में लखनों के पास काकोरी स्टेशन पर रेलगाडी रोपकर सरकारी खजाना लूपने के जुन में इन लोगों के पिरफ्तार किया गया उनमें से प्रमुक्तिक राम्तिसाद बिस्मिल अश्वाकुला रोशन सिंग और राजेंद्रनाथ लहित अन्य लोगों को कारवास की लंदी सजाय लिए केवल चंद्रशेखर आजाद नहीं पखरे जा सकी सन 1925 में देशबंधू चितरंजंदास के मत्वे हो गई इससे स्वराज्य दल के शक्ति पंजोग हो गई देशबंधू चितरंजंदास स्वतंतुता संग्राम के उन्नेताओं में से थी जिन्होंने न सिर्फ भंगाल बलकि सारे देश के स्वतंतुता संग्राम को नेत्रत्रतादान किया था सन 1925 और बात के कुछ वर्ष ऐसे थी जबकि स्वतंतुता आंदूलन में शित्रता आगई थी इतिहास का लिखते ही कि इस समय देश के सामने आजादी प्राप्त करने का कोई कारिकर नहीं था आम कंग्रेसी चर्खा कात रहे थी गांदी जी टक्षण में भ्रमन कर रहे थे और स्वराज्य दल के लोग कांसिलों में बहस कर रहे थे ऐसे समय में क्रांतिकारी दलों ने अपने को संगठित किया शचिंद्रुनात सान्याल, राम प्रसाद गस्मिल, राजिंद्रुनात लहरी, अश्वाक उल्ला आदि इस दल के प्रमुख कारे करता थे उनकी कतिविग्यों से प्रिटिश शासन चौप उठा था दूसरी ओर स्वामी श्रध्धानंद जैसे समाच सुधारत गलितों के उध्धात और हिंदू-मिसलिम लेक्ता के कारे में चुटे हुए थे स्वामी श्रध्धानंद गांधी जी की प्रिणा से सन 1919 में सत्याग्रही में शामिठ हुए थे पीस मार्च 1919 को जब सत्याग्रहीयों के जलूस को सैनिकों ने रुका था तो स्वामी श्रध्धानंद ने उनकी संगीनों के आगे अपना सीना आडा दिया और बड़े उंचे स्वर में कहा था लो मार दो और वहीं खड़े रहे उनके तेजस्वी व्यक्तित्म और गंभीर स्वर के सामने सैनिक सेहन कर रह गए थे स्वामी श्रध्धानंद के कारेओं से प्रेड़ित होकर उन्हें दिल्ली की जामा मस्चित की सीडियों से व्याख्यान देने के लिए बुलाया गया था शायद भारत ही नहीं इसलाम के इतिहास में इस तरह का ये पहला मौका था तिल्टु सन 1923 में स्वामे श्रध्धानंद ने कॉंग्रेस से इस्तीफा दे दिया उनका कहिना था राज़्दी के कारेओं के लिए तो बड़े बड़े लोग मोची थे सन 1926 में एस श्री निवास आयंदार के अध्रक्षता में कॉंग्रेस का अधिवेशन गुआहटी में हुआ किन्तो उससे एक दिन पूर्फी समझार आया कि स्वामी श्रध्धानंद की हत्या हो गई है इससे अधिवेशन फीका पढ़ गया कॉंग्रेस के सभाबती को हाथी पर विठाकर जुलूस मिकालने का कारेक्रम रद्ध कर दिया गया महत्म गान्धी ने स्वामी शब्धिनन की बारे में शोक रस्ताव रखा और मुहम्मद अली जिना ने उसका समर्थन किया अब ये भी जरूरी समझा जाने लगा था कि मजदूरों के हितों की भी चिंता की जाए सन 1926 में मदरास में इसी उद्देश्य से मजदूर किसान पार्टी का गठन हुआ सन 1926 में मदरास में आयोजित भारतीय ट्रेज यूनियन कॉंग्रेस के छटे अधिवेशन में अध्यक्षपत से बोलते हुए वीवी गिरी ने कहा था बस दूरों को ना केवल संगाटित करना जरूरी है बलकि उनके बीच साहोग स्थाफित करना भी जरूरी है उधर किसानों के अधिकारों की लड़ाई गुजरात में बल्लब भाई पटेल भी लड़ रही था खेड़ा सत्याग्रे के दोरान बल्लब भाई ने पोच प्रेंट ट्राई त्याग कर किसानों की पुशा गोती कुर्टा अपना ले थी एहम्दाबाद की प्रसिद्ध कपड़ा मिल मस्दूर हर्ताल में भी बल्लब भाई ने गांधी जी के साथ उल्लेख निये गारे किया था नात्पुर के जंडा सत्याग्रे का नित्रत्रती वल्लब भाई ने किया था जिसमें बिटिश सरकार को छुकना पड़ा था और इससे वल्लब भाई को देश व्या पिख्ञा ते नियुक्ती सन 1927 में गुजरात के किसानों पर सरकार ने लगान की दर बढ़ा थी इसके दिरुद्ध किसानों में जबर्दस्ट आपके उशुक्ता और वो कुछ भी करने के तयार थी बस उन्यकेवल के उशर मिट्ट्व की आवशक्ता थी आखिर बार्दोली में किसानों ने वल्लब भाई से नितिक्व करने के लिए कहा वल्लब भाई ने कहा यदि हर तरह का जोख्रुम उठाने के लिए आप तयार थी तो मैं आप के लिए लड़ सकता हूँ किजान तो हर तरह से तयार थे वल्लब भाई के निफित्व में एध्रासिक बार्दोली किसान सत्याग में शुरू हो गया वल्लब भाई ने ये आंदोलन इस तरह संबचत दिया था कि लगान मिलना तो दूर गाउं में सरकारी अफसरों को भूजन रिहाईश और सवारी तक मिलना दुश्वार में दिया था पार्दोली किसान आंदोलन को दबाने के लिए प्रिटिश सरकार ने किसानों पर जुल्म था उनकी खर तोड़ दिये मविश्य जप्त कर लिये और उन्हें गिरफ्तार कर लिया इनकों किसान छोके नहीं अंक में सरकार को ही जुपना पड़ा वल्लब भाई के सपनोपा पर पसंद रहोकर गांदी जी ने उन्हें सरदार की उपाधी दी तो तभी से वो सरदार वल्लब भाई पटेल कहलाने लगे थी सन 1928 में ब्रिटिश सरकार ने इंगलेंट के एक प्रसिद्ध वकील सर जॉन साइमन के अधिक्षिता में एक कमिशन न्युक्त किया कहा ये गया था कि इसे भारत के भाग्य का निर्ने करने के लिए न्युक्त किया गया है किन्त ये सब केवल दिखावा था क्यूंकि इसे दर असल भारतियों को बहु संख्य और अल्प संख्य के रूप में बाट कर उनमें फूट डालने के लिए भीजा लिया था पंडित मोतिलाल नहरू ने इस कमिशन के द्रोध में सकष्ट कहा था कि ये दो भारतियों के आँखों में धूल छोपने का एक तरीखा है एने बेसिंट ने कहा था इस कमिशन की स्थापना अगर जले पर नमक छिड़ता नहीं है तो और क्या है तीन फरवरी 1928 को सर जॉन साइमन के साथ साथ सदस्यों वाला कमिशन जब बंबई उत्रा तो सारे देश में उसका विरूत किया गया सबसे अपमान जनक बात ये थी कि इसमें किसी भरतियों को सदस्य नहीं बनाया गया था कमिशन जहां जहां गया वहीं उसे जबर्दस्त विरूत का सामना करना पड़ा पत्ना में प्रिटिश हुकुमत ने गाउँ से कुछ गिराय के प्रदैशनतारी बुलाय थे ताकि वो साइमन कमिशन के समर्थिन में नाले लगाए लेकिन जब विरोधी जुलूस उनके सामने पहुचा तो वो सब भाग कर उसमें शामिल हो गए और ब्रिटिश हुकमरा खड़े खड़े देख दे रहे गए 30 अक्टूबर 1928 को साइमन कमिशन लाहर पहुचा उस समय देश के अग्रणी नेताओं में तो तिन्तू ब्रिटिश शासन के दमन्नीती के सामने इसी भी बड़े नेता का कोई मात्म नहीं था चुलूस पर अंग्डेश पुलिस के लाचियां बरसी और लाला लाचपत राए बुरी तरह सखनी हो गए लाला जी के खायल वूने की खबर से सारे देश में विरोत की लहर ने तेजी पकड़ लूँ लाला लाचपत राए ने उस समय कहा था मेरे उपर जो लाचियों के प्रहार किये गए है वही एक दिन ब्रिटिश सामराज के ताबूत में कीले साबित होई सत्रा नवंबर 1926 को लाला लाचपत राए का देहान पूगया इससे सारे देश में खलबली मिचके नहरुजी के शब्दों में उप्तमे देश के लोगों में रुख से अधिक रोज भड़क उप्ता 15 रसंबर 1926 को क्रांपिकारे डल ने लाला ची की हत्या के जिम्मेटार अंग्रेश ऑफिसर सांडर्स की हत्या कर दे इस योशना में भगत सिंग, राजपुल और चंडर शेखर आजाद शामिल के लाहोर के बाद जब साइमन कमिशन लखनो पूँचा तो वहाँ जवाहला नेहरू, गोविन दवललब पंत आदी नेताओं में विरोथ में जुरूस निकाले और जैसा कि सभी जगा हो रहा था, अंग्रेश पुलिस ने लखनाओं में भी अपना दमन चक्र चला रहा नहरू जी ने इस लोम हर्शक ब्रिश्य का वर्णन करते हुए, मेरी कहानी में लिखा है घुर्सवार फोरण हमारे उपर आ गए और उनकी आगे के कतार हमारी दुलूस में आगे खरेवे लोगों से एक ही छलाग में टकरा रही हुम ही ड़ते रहे और चुकि हम हटे नहीं दिखाई दिये, इसलिए उन्हें उसी दम खोड़ों को रोग देना पड़ा फोड़े पिछले पैरों पर ख़ड़े रहे गए, उनके अगले पैर हमारे सिरों पर लटक पे हुए हिल रहे थी और फिर हम पर पैदल और धुर्सवार फुलिस दोनों की लाठिया पढ़ने लगी मुझे सिर्फ इतना ख्याल रहा कि मुझे अपने जगापर ही खड़े रहना चाहिए मार से मुझे अंधेरिया थी कभी-कभी मनी-मन घुस्सा और उनक दर माहने का ख्याल प्राया मैंने सूचा कि अपने सामने के फुलिस ओफिसर को गुला कर घुड़े पर खुट चर जाओं कि कितना आसान था मगर लंबे अरसे की तालीम और अनुशासन ने काम दिया इसके अलावा मैं अच्छी तरह जानता था कि अगर हमारी तरफ से कुछ भी मुकाबला हुआ तो ये भीशन दुरखट न हो जाएगी जिसमें हमारे आदमी बड़ी तादाद में गोलियों से भूल दिया जाएंगे लखनाओं के इस जुलूस में नहींची के साथ गोहन वर्ला पंग थी उन्हें तो और भी ज्यादा जोटे आई थी इतनी कि बहुत अर्से तक उन्हें इतना दर्द रहा इतनी तकलीव थी कि वो कमर भी सीधी नहीं कर सकते थी जिब साइमन कमिशन देश के विभिन स्थानों का दौरा कर रहा था उन्हीं दिनों कलकत्ति ने मोतिलाल नहिनों की अधुक्षिता में कॉंग्रेस का अधिवेशन हुआ इस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य और डुमेनियन स्टेटर्स यानि अपनिवेशिक राज्यों की स्थापना की मांग को लेकर काफी बहस हुई सुभाष शुंद्गोस और जवाहलाल नहीं जैसे युवा नेता तक काल पूर्ण स्वराज्य के मांग का प्रस्ताफ पास कराना चाहते थे किनको कॉंग्रेस के पुराने नेता नहीं मान रही थे अंक में गांधी जी के कहने पर समझाता हो गया उन्होंने बिटिश सर्कार को एक साल का समय दिया यदि इस अगदी में उसमें भारत को अपनिवेशिक स्वरूप नहीं दिया तो कॉंग्रेस पूर्ण स्वराज्य के मांग रही थे आखिर एक वर्ष बाद 21 दिसंबर 1929 को लाहौर में एदिहासिक कॉंग्रेस अधिवेशन रावी के किनारे हुआ ठीक आधी रात के समय जब एक नया वर्ष जन्म ले रहा था बड़े ही जोश भरे वाधवरण में फूर्ण स्वराज्य का एदिहासिक दस्ताफ स्वीकार किया गया दस्ताफ में कहा गया था हमारी आस्था है कि अन्य बेशों की तरह भारत वासियों का ये जन्म सिद अधिकार है कि स्वाधीन चाप्राक्त करें अपने परिश्वन के ठल का उप्योग करें और जीवन की अवशक्ताएं पूरी करें ताकि विकास की समस्त सुविधाएं उन्हें मिल सकें हमारा ये भी विश्वास है कि यदि सरकार जनता के इन अधिकारों को छीन तर उसका दमन करती है तो जनता को ये भी अधिकार जाता है कि वो उस सरकार को समाप्त कर दे या बदल दे भारत में अंग्रेश सरकार में भारत वासियों की स्वतंतुता मात्र का अप्षरन ही नहीं किया बल्कि उसने जनता का शोषण अपना अधिकार बना लिया है हमारी ये भी आस्ता है कि भारत को बिटन से संबंद विच्छेट कर तोन स्वाधीनता की संप्राप्ती करने चाहिए लाहौर अधिवेशन में तोन स्वाराज्य की मांग के साथ ही उस समय के सबसे युवा राजनितिक दे जवाहलाल नहिरू को राश्चुपती चुना गया था तस्ताव में ये भी निश्चे किया गया था कि 26 जनवरी को हर वर्ष स्वाधीनता दिवस मनाया जाएगा तब 26 जनवरी 1930 को सारे देश में स्वाधीनता दिवस मनाया गया और जुनूस निकाले गया इस से लोगों में नया जोश आया जवाहलाल नहिरू का इस अफसर पर शानदार स्वागत गुआ था ऐसा शांदार जुनूस निकला था कि माता स्वरूप रानी ने जब एक अतारी से उस जुनूस को देखा तो वो प्रद प्रद हो थी अपने पुत्रती जैजेका से उन्ता मन हर्ष से पुल्कित हो था था आँखों से अश्रुख वरा प्रवाहित हो उची थी लाहर कॉंग्रिस के दौरान एक और उन्लेक निये भटना हूए उसमें भाग लेने के लिए सीमा प्रांट से बहुत से लोग आए थे इस प्रांट से यो तो खान अब्दुलवफार खाम कॉंग्रिस के अधिवेशनों में आकर इसा लिया करती थे मगर लाहर में पहली बार सीमा प्रांट के सच्चे नौजवानों का एक बड़ा दलाया वो वहाँ से ये खयाल और जोश लेकर गए कि वो आजादी की लड़ाई में सारे हिंदुस्तान के साथ है इस तदा 1930 से सीमा प्रांट के लोग आजादी की लड़ाई में महत्वक्रों और बड़ा हिस्सा लेने लगे आखिर बिटिश सरकार ने पोन स्वराज्य की मांग नहीं मानी असेंबली के तमाम मेंबरों ने इस्तीफा दे लिया सुभाष चंद्रगोस और उनके 11 साथियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया बोन स्वराज्य की मांग ना माने जाने पर कॉंग्रिस के लिए ये जरूरी हो गया था कि वो अपना संखर्ष तेश कर दे गांधी जी और अन्य नेताओं ने ये विचार किया कि अब देश को एक साथ जगाना है सब को साथ लेकर चलना है ये भी तैय किया गया कि ऐसे प्रयास किये जाए जिन से ब्रिटिश सरकार के हाथ बहुत पूल जाए और विवस्ता संभालने में वो अपने को कमजोर महसूस करे 15 फरवरी 1930 को कॉंग्रिस की कारेकारणी समिती में एहंदाबाद में सत्याग्रे आंदोलन आरंब करने का प्रस्ताव पास किया गांधी जी ने वोईस रॉय को पत्ल लिख कर समझाने की कोशिश भी की ताकि आंदोलन की ज़रूरत ना पड़े पर उसका कोई असर नहीं हुआ तब गांधी जी ने नमक पानून तोड़ने के विए जन्ता का अभान किया उन्होंने कहा पानी के बाद नमक ही सबके लिए सबसे जरूरी चीज़ है उस पर सरकार को टेक्स लगाने का कोई अधिकार नहीं है इस टेक्स से लाखों, भूखों, बिमारों और विकलांगों तथा बेसहरा लोगों पर असर पड़ता है दुनिया में इससे बड़ा आमानुशिक टेक्स और कोई नहीं हो सकता गांधी जी द्वारा नमक कानून तोड़ने का या अंधुलन अहिंसक होने वाला था किन्तु जैसा कि जवारला नहरू ने मेरी कहानी में लिखा है कांधी जी जी स्वतन्तुता की रड़ाई अहिंसा के माध्यम से लड़ना चाहते थे नमक कानून तोड़ने का अंधुलन भी गांधी जी अहिंसात्मक ही चलाना चाहते थे यह एक ऐसे प्रयोक था जिस पर सारी दुन्या की आखे लगी थी पर अंतोज समय देश में क्रांटी का रिदल अनेक हिंसात्मक कारवाईया कर रहा था गांधी जी ने वाईसराय को पत्र लिपकर सूचना भी दे दी थी कि वो 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से दांडी के लिए प्रस्थान करेंगे लेकिन वाईसराय ने उन्हें सीधा साधा उत्तर दे दिया कि आप कानून हाथ में न ले नमक कानून भंग होने से अशान्ती और अविवस्था फेल जाएगी और तब सरकार को कड़े कदम उठाने पड़ेंगे 12 मार्च 1930 को सावर मती आश्रम में देशी तथा विदेशी अख़बारों के संबादाता पहुँच चुके थे गांधी जी ने उने बताया कि ये यात्राक पैदल होगी इससे वो जन जन तक पहुँच सकेंगे जनता जान सकेगी कि अहिंसा की ताकत क्या है निहत्था इंसान क्या कुछ नहीं कर सकता अगर उसे अपनी आत्मा की शक्ति पर भरोसा हो एतिहासिक दांडी यात्रा के लिए गांधी जी के साथ 89 सत्याग्रही तयार थे गांधी जी ने एक अधो वस्त्र पहना था और कंधों पर उपरी वस्त्र डाले हुए थे उनके पीछे दो-दो की पंग्ती में सत्याग्रहे खड़े थे आश्रमवासियों ने पदियात्रा शुरू होने से पहले सब की आर्थी उतारी और उपस्थित जनसमू ने उनका हार देख अभिनन्दन किया दांडी यात्रा आरंव करने से पूर गांधी जी ने उपस्थित लोगों के सामने एक छोटा सा किन्तु महत्वपून भाशन दिया उन्होंने कहा यदी स्वराज न मिला तो या तो रास्ते में मैं मर जाऊंगा या आश्रम के बाहर रहूंगा यदी नमक कर न उठा सका तो आश्रम लोटने का भी इरादा नहीं है उन्होंने ये भी कहा कि जब तक वो दांडी न पहुँच जाए तक तक सत्याग्रिय शुरूम न किया जाए साबर्मती आश्रम से दांडी के लिए जब ये जुलूस चला तो चारू और जैजैकार से आगाश गूँच उठा एहंदबाद में इतना बड़ा जुलूस पहले कभी नहीं निकला था सारा नगर इसमें शामिल हो गया था जुलूस दो मील लंबा था जो सडकों पर खड़े होने की जगा नहीं पासके थे वो पेड़ों पर घरों की छटों पर जड़ गये थे 24 दिन तक लगातार ये पद्यात्रा चलती रही रास्ते में जितने भी पड़ावाए वहां गांधी जी ने भाशन दिये उनका भाशन सुनने के लिए हजारों की भीड एकत्र हो जाती थी यात्रा के दौरान जंबू सर में जवाह लाल नहरू और मोती लाल नहरू ने गांधी जी से मुलाकात की और आगे का कारेक्रम तै किया क्यूंकि ये तै था कि कानून तोड़ने के बाद सभी नेताओं को गिरफतार किया जाएगा देश भर के बड़े नेता इसी तैयारी में जुटे थे कि उनके जेल जाने के बाद सत्याग्रह को कैसे जारी रखा जाएगा कंडिक नहरू ने आत्मकथा में लिखा है कि जंबू सर में मुलाकात के बाद गांधी जी अपने दल के साथ दांडी यात्रा के दूसरे पड़ाव के लिए पैदल चल पड़े वो हाथ में लाठी ली हुए अपने अनुयाईयों के आगे आगे जा रहे थे उनके गदम मस्बूत थी और चेहरे पर शानती तथा निर्भयता छिटकी पड़ती थी वो एक दिल हिला देने वाला दृष्ष्य था पाच एप्रिल 1930 को गांधी जी दांडी पहुँच गए वहां सरोजनी नाईजू आदी देश भक्तों ने उनका स्वागत किया ये निश्चे किया गया कि 6 एप्रिल को समुद्र तट पर जाकर नमक कानून तोरेंगे 6 एप्रिल के तिथी इसलिए भी रखी गई कि उसे दिन से राष्ट्रिय सप्तह भी शुरू होता था ये राष्ट्रिय सप्तह जलिया वाला बाग के स्मुद्री में मनाया जाता था 5 एप्रिल को रात भर सत्याग्रहियों ने प्रार्थना की 6 अप्रल की सुभा सब लोग गांधी जी के साथ समुद्र में नहाकर समुद्र तट पर आए गांधी जी ने सागर की लहरों द्वारा छोड़ा हुआ नमक उठाया इस प्रकार गांधी जी ने बिटिश सरकार के उस आनून को तोर दिया जिसके अनूसार सरकारी छेकी के अलावा उठाया हुआ नमक रखना गयर कानूनी था इसके बाद तो सभी लोग नमक लेने के लिए बढ़ चले पुलिस वह पहले से ही मौजूद थी उसने तुरंट लोगों को गिरफ़तार करना शुरू कर दिया किन्तु गांधे जी को गिरफ़तार नहीं किया गया उधर 6 अप्रिल को ही देश भर में अनेक स्थानों पर नमक कानून तोड़ा गया उत्तरप्रदेश, बंगाल, बंबई, दिल्ली, बिहार में पुलिस ने आंदोलंदारियों को पीचा कराची, पेशावर और मद्रास में तो गोली भी चलाई गई देश के अन्ने भागों में नमक सत्यागरे जितनी देजी से शुरू हुआ उसके बारे में नहरू जी का ये वाक्य अत्यनत भाद वकोन है ऐसा मालू हुआ कि जैसे कोई बटन दबा दिया गया और अचानक सारे देश में, शेहरों में, गाउं में, जिधर देखो रोज नमक बनाने की ही धूम मच गई नमक सत्यागरे की सिलसले में जवाहलाल नहरू, वल्लब भाई पटेल आदी अनेक बड़े नेता भी गिरफतार करके जेल में डाल दिये गए किन्तु गांधी जी को फिर भी गिरफतार नहीं किया गया अब गांधी जी ने दूसरा कारिक्रम बनाया गुजरात में धरसना में सरकारी नमक का गोदान था गांधी जी ने तैय किया कि इस गोदाम पर धावा बोल कर सरकारी नमक पर कबजा कर लिया जाए किन्तु ये धावा अहिंसात्मक था गांधी जी ने इसकी सूचना भी वाइसराय को दे दी थी बिटिश सरकार को लगा कि अब स्थिती बिगड सकती है चार मई की रात गांधी जी सूरत जिले के कराड़ी शिविर में सो रहे थी रात के पौन बजे सूरत के अंग acoust के अंग्रेज जिला मैजिस्ट्रेट ने टीस बंदूल घारी और दो अफ़सरों के साथ कराड़ी शिविर को घीट लिया वो गांधी जी को गिरफतार करने आये थे गांधी जी को जगा दिया गया जिला मैजिस्ट्रेट ने गांधी जी के कहने पर गिरफतारी का आदेश पढ़ कर सुनाया चोकी गवर्नर जर्नल इन कांसिल मोहंदास करमचंद गांधी की कारवाईयों को खतरनाक मानता है इसलिए वो आदेश देता है कि उक्त मोहंदास करमचंद गांधी को 1827 रेगुलेशन 35 के तहट प्रतिबंध में रखा जाए और जब तक सरकार चाहे तब तक वो कैद में रहे उसे तुरंत यरवदा जेल पहुँचाया जाए गिरिफतारी से पहले गांधी जी ने एक वक्त व्यचारी किया उसमें कहा गया था नमक कानून तो भंग हो चुका है अब प्रत्येक व्यक्ति जो मुकदमे का खत्रा उठा सकता हूँ जाहे जहां नमक बनाने के लिए स्वतंत्र है गांधी जी की गिरिफतारी से नमक आंदोलन और भी जोर से भड़क उठा भारत भर में हर्ताल हुई बाजार और व्यापार बंध हो गए गांधी जी के बाद धरसना पर धावा बोलने के लिए व्रिध निता अबबास तयब जी चुने गई वो भी गिरिफतार कर लिए गई इसके बाद श्रीमती सरूचनी नाईजू आगे बढ़ी तो वो भी गिरिफतार कर लिए गई फिर तो जनता और पुलिस के पीच सीधा संधर्श शुरू को गया हर शहर और गाउं में नमक सत्याग रहर हुआ पुलिस ने जनता पर लाठियों और बंदूकों से हमला किया कॉंग्रिस की कारसमिती को सरकार ने गईर कानूनी प्शुर कर दिया मोतिला लेहरू भी गिरिफतार कर लिए गई पेशावर में खान अब्दुलगफार हार की संस्था अफगान यूथ लीग और उसके सदस से खुदाई खिद्मत्गार कॉंग्रिस में शामिती गई नमकान बोलन के दौरान खुदाई खिद्मत्गारों पर बड़े अप्याजार हुई लोगों को अपमानित करने के लिए उन्हें जबरतस्ती पकड़ कर माफी नामे पर अंगुठा लगवाया जाता था बहुत से वीर पठानों ने इस पर अपना अंगुठा ही काट डाला जिससे इस जिल्लत से बच जाए खान अब्दुलगफार खान के घर में आग लगा दिकाई उनके भाई डॉक्टर खान सहाब का मकान भूल में मिला दिया गया 23 एप्रिल 1930 को पेशावर में बहादुर पठानों ने सत्याग्रे के अहिंसक लड़ाई की एक ऐसी मिसाल पेश की जो इतिहास में कभी भी भूली नहीं जा सकेगी सैक्रों की संख्या में बठान मौत की जरा भी परवा किये बगएर तोफों और बंदूपों की ओर बढ़ते गए और उन्हें बड़ी बेरहमी से अंग्रेजों ने भूल दिया सारे देश में अहिंसात मक्ठम से आनून भं करना जनता का धर्म बन गया था प्रिटिश सरकार की सभी जले भर गई यहां तक की नई जले बनवानी बने लगभग पचास साच हजार लोग जेनों में बंद हो गए थे फिर भी आंदोलन की तेजी में कोई कमी नहीं आई बंबई में कपड़ा मिल मजदूरों ने हरता लिए अध्यास में आंदोलन कारियों को पीचा गया बंगाल में छात्रों पर लाठिया बरसी गुजरात में बार्दोली और बोल्मद में किसानों पर जुर्म होए उस समय सारा भर आंदोलन के प्रभाव की गिरफ में आ चु इससे गांधी जी की कॉंगरस में पकड़ गहरी हो गई उनका प्रभाव ब्रेजी से फेलने लगा था इसे बीच प्रांतिकारी भी अत्रा कांग कर रहे थे 18 इप्रिल 1930 को चटगाओं के पास करीब सत्तर मौजवानों ने सूर्य सेन के नित्रत्रों ने एक साथ अनेक सरकारी प्रतिष्ठानों पर आखमण कर दिया उन्होंने शस्त्रागार लूट लिया 26 जन्वरी 1931 को 22 राय के आदेश अनुसार गांधी जी और कॉंग्रेस कारेकारणी के अन्य सभी सदस्यों को जेलों से रिहा कर दिया गया मोधी राल जी चुकि बीमार थी इसलिए उन्हें पहले ही छोड़ दिया गया था जवाहला नहीं जब नैनी जेल से छूटकर घर पहुँचे तो बीमार पिटा को देखकर उन्हों के तिल को बड़ा ध़का लगा था ने लुजी ने लिखा है वो एक बुड़े शेर के तरह जिसका शरीर बुली तरह जखमी हो गया हो जिसकी ताकत शरीर से करीब करीब चली गई हो बैठे थे लेकिन उस हालत में भी उनकी शान तो सिंगों या राजाओं जैसे ही थी उशे दिन बाद गानी ज़िए मोधिलाल लेलूची से मिलने आए उस समय मोधिलाल जीने कर दो था महात्माजी मैं जल्दी ही चला जाने वादा स्वराज देखने के लिए जिन्दा नहीं रहोगा लेकिन मैं जानता हूँ कि आप में स्वराज जीत लिया है और जल्दी ही वो आपके हाथ में आ जाएगा इसके कुछी दिन बाद यानी 6 फरवरी 1931 को मोतिला नहिरू का देहान थो गया देश का एक महान प्यागी निता उठ गया देश की राश्णीती में उस समय नया मोडाया जब महत्माजान थी और वोय सुराय लौट इर्विन के बीच बात चीत हुई और कई महत्वपून मुद्दों पर समझोता हो गया इन में कुछ प्रमुक बातें थी सविनय अवग्या आंदोलन वापिस लेना गोल मेस कॉन्फरेंस में वैधानिक सरकार की स्थापना पर विचार शराब और विलायती कपड़ों की दुकानों पर धरना कानूनी हद के अंदर रहेगा सविनय अवग्या आंदोलन के दौरान पकड़े गए लोग रिहा किये जाएंगे उन पर से मुकद में उठा लिये जाएंगे जुर्माने माफ होंगे गरीब लोग अपने उपयोग के लिए नमक बना सकेंगे आदी इस समझोते पर डौक्टर राजंदर प्रसाद ने कहा था गांधी इरविन समझोता इस माने में बहुत महत्वपून है कि बिटिश सरकार ने पहली बार जनत्या की प्रतिनिधी संस्था से समझोते की बातचीत के लिए प्रैपन किया है उधर लाहौर हत्याकान के सिलसिले में गिरफतार भगत सिंग, सुखदेव और राजगुरु पर मुकदमा चल रहा था इसके दो दिन बाद, यानि 25 मार्श को कान फूर्खेद नसर्द बद्रकार और हिंदो मुस्लिम एकपा के अनन्य उपासर गणेश शंकर विद्यार्थी की हत्या का समाचारा है इन दोनों समाचानों से कराची में वललब भाई पटेल के अधिक्षता में हो रहे कॉंग्रेस अधिवेशन में मातन जाब आ था कॉंग्रेस के इसी अधिवेशन में कांधी इर्विन समझोते को अनुमुदित किया था दूसरा गोल में सम्मिलन लंदन में 7 सतंबर से 1 दिसंबर 1971 इसमें कॉंग्रेस के प्रतिनिधी के रूप में गांधी जी सम्मिलित हुई अन्य नेताओं को बिटिश सरकार ने नामजद किया था इनमें बंडित मदन मोहनमालविये और श्रीमती सरोजनी नाईजू भी थी दूसरे गोल में सम्मिलन से बड़ी आशाय थी और लगता था कि स्वराज्जे का सब्मा पूरा हो जाएगा लेकिन उसमें तो गांधी इर्वित समझोते तक की उपेक्षा कर दी गई थी इस सम्मेलन में गांधी जी ने भारत का बक्ष बड़ी मस्बूती से रख़ा किंतो अन्प में इस सम्मेलन का कोई नतीजा नहीं था भारत लोटने पर कांधी जी ने कहा ये बात सच है कि मैं खाली हाथ लोटा हूं किन्तु मुझे संदोश है कि जो धच मुझे सौपा गया था मैंने उसे नीचा नहीं होने दिया और उसके सम्मान के साथ समझाथा नहीं किया गांधी जी गोलमेस कांफरेंस लंदन से वापस लोटे तब तक देश में अंग्रेजों की दमन्नीती पूरी तरहा शुरू हो चुकी थी उस समय के वोईसुराय लॉड विलिंडिन ने कॉंग्रेस से लड़ाई की पूरी तैयारी कर ली थी देश में जगा जगा विरूध हूँ और आंदोलनों का सिलसिला शुरू हो चुका था सीमा प्रांथ में पठानों के बीच कॉंग्रेस के बढ़ते हुए प्रचार से अंग्रेज सरकार के कान खड़े हो गए पठानों के नेता खान अब्दुलगफार खान को सीमा प्रांथ के चीफ कमिशनर के दर्बार में तलब किया गया पर वो गए नहीं खान अब्दुलगफार खान फखर अफगान फखर पठान गांधी सरहद आदिनामों से बुलाए जाते थे खान अब्दुलगफार खान उस समय सीमा प्रांथ की एक ऐसी हस्ती थे जिन्होंने अपने कारे और निष्ठा के बल पर आश्चरे चनक लोकप्रियता प्राप्त कर ली थी सीमा प्रांद के उत्मनजाई में खान बहराम खान के घरजन में अब्दुलगफार खान को बश्पन से यही सिखाया जा रहा था कि उन्हें अंग्रेज पल्टन में भरती होना है वैसे खान बहराम खान ने मुल्ला मौल्वियों के विरोत के बावजूद अपने बड़े बेचे को अंग्रेजी तालीम दिला कर एडल्बरा में डॉक्ट्री की पढ़ाई के लिए तयार किया था जाहिर है उन्होंने छोटे बेटे गफार खां को भी मिशन स्कूल में पढ़ाया युवा अब्दुल गफार खां अभी अंग्रेजों की पल्टन में अफसर बनने का सपना ही देख रहे थी कि एक दिन वो घटना घटी जिसने उनके जीवन की धारा बदल दी युवा गफार अपने एक दोस्त के साथ कस्सा कहानी बाजार में खड़ी थे गफार का वो दोस्त अंग्रेजों की घुरसवा टुकडी में अफसर था तभी एक अंग्रेज पॉजी वहां आया उसने आते ही गफार के दोस्त को फटकार लगाई तो तुम भी अंग्रेज बनना चाहते हो कारण ये था कि गफार का वो दोस्त नंगे सिर था और उसने अंग्रेजों जैसे बाल सवार रखे थे अंग्रेज अफसर की डांट सुनकर गफार के दोस्त का चेहरा पीला पड़ गया बस अब मान का घूट पी कर रह गया किन्तो गफार का दिल विद्रू कर उठा अखिर इन अंग्रेजों ने हमें समझ क्या रखा थे फिर तो खान अब्दल गफार खान के जीवन की राही बदल गई उन्होंने सरहदी सुबे में शिक्षा का प्रचार किया हिजरत आंदोलिंग में शिर्कत की बख्तून पत्र का प्रकाशन शुरू किया रॉलेट एक्ट और जलियावाला हध्याकांट का विरोध किया उन्होंने खुदाई खिद्मतगारों का एक ऐसा संगठन तयार किया जो गांदी जी की अहिंसा और उनके रशनात्मत वारेक्रमों को मानता था खान अब्दुलगफार खान हिंदुस्तान की आजादी के धांचे के अंदर अपने सीमा प्रांटिये लोगों के लिए भी आजादी चाहती थी इसके लिए उन्होंने गांदी जी के बताय रास्ते को चुना था नहरू जी ने ठीकी लिखा है ये ताज्यूप की बात है कि इस पठान में अहिंसा को हम में से कई लोगों की तुल्मा में कहीं जादा के से माल लिया था उनकी प्रेड़ना से सीमा प्रांथ के बहदूर पठानों ने अपने आप पर काबू और जब्द रखने के जो मिसाल पेश की थी वो विलक्षुन थी देश के दूसरे हिस्सों में अंग्रेज शासक किसानों पर जुल्म कर रहे थे और उनसे कहीं ज्यादा लगान वसूल कर रहे थे इस कारण जगा जगा किसान आंदोलन भड़क उठा था सयुक्त प्रांत में जवाहल लाल नहिनूर, शेरवानी और पुरुशोत्तम दास्टंडन किसानों की समस्याओं को लेकर आंदोलन चला रहे थे पुरुशोत्तम दास्टंडन विद्यार्थी जीवन से ही देश भक्ति की धारा में शामिल हो गए थे सन 1899 में कॉंग्रेस के लखनव अधिवेशन में उन्होंने स्वयम सेवक का कान किया था फिर 1906 में कॉंग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में प्रतिनिधी के रूप में शामिल हुए थे महात्मा गांधी के सच्चे अनुयाई होने के कारण टंडन जी का कारिक्षेत्र केवल राजनीती ही नहीं था वो सामाजिक और सहत्ते कारियों में भी गहरी दिल्चस्पी रखते थे सन 1918 में उन्होंने प्रयाग में हिंदी विद्या पीच की स्थापना की थी इलाहबाद से प्रकाशक अभ्यूदय पत्र के अवयतनिक संपा तक भी रहे सन 1930 में उन्होंने केंद्रिये किसान संग की स्थापना की किसानों की हालत उन दिनों इतनी खराग थी कि वो लगान की कम से कम राशी देने में भी असमर्थ थी नहीं जी के साथ जब अंडन जी ने किसान आंदोलन को तेजी से बढ़ाया तो उन्हें गिरफ़तार कर लिया गया उधर गुजरात के बार्दोली में भी किसानों पर जुल्म हो रहे थी बार्दोली में हो रहे अत्याचारों की जाँच के लिए सरकार ने एक समिति बनाई जिसमें सरदार पटेल और भूला भाई देसाई को भी रखा गया इंतो इस समिति के अंगरे सदस्यों ने पटेल और देसाई की एक नचलने दी जाच समिती सिर्फ दिखावा बन कर रह गई सरकार का किसानों के साथ सक्ती का बरताफ बना रहा इस बीच क्रांतिकारी दल भी बड़ी तेजी से सक्रिय था बंगाल में इन क्रांतिकारीों का बहुत जोर था वहां क्रांतिकारी आंदोलन शहरों की सीमाएं पार करके गाओं के मध्यम वर्गिये नौजवानों में फैल गया था धाका, मेधनिपूर, 24 परगना आदी अनेक स्थानों में क्रांतिकारी कतिविधियां चल रही थी ब्रिटिश सरकार उन्हें दबाने के लिए बुरे से बुरा वैभार कर रही थी इसके अलावा जहांसी, मेरट, बिहार, बंबई आदी में भी क्रांतिकारीों ने अपनी गतिविधियां तेज कर दी थी ब्रिटिश सरकार ने दमन्चक्र चलाने के लिए पूरी तरह से कमर कसली थी एक साथ कई ओडिनेंस जारी कर दिये गए जिससे पूरे देश में चल रही स्वतंतुरता संबंधी कतिविधियों पर अंकुष लगाया जाए उस समय के राशनीती विशेशग्य जानते थी कि लौड इर्विन की तुलना में लौड विलिंग्डन ज्यादा सख्त और निर्दई व्यक्ति था लंदन का गोल में सम्मेलन सिर्फ दिखावा है ये वो अच्छी तरह से जानता था इसलिए अब वो भारतवासियों को इस तरह कुचन देना चाहता था कि वो दुबारा सिर्फ न उठा सके किन्तु भारतवासियों के दिल में स्वतंतृता का तूफान पूरी तरह उमड रहा था वो हर कुर्बानी देने के लिए तयार थे कॉंग्रिस के कारेकरता हर तरह की यातना सेहने को तयार थे क्या शहर क्या गाउन सभी जगा आंदोलन जोर पकड़ रहे थे जवाहनला नहरू और शेरवानी जब गांधी जी से मिलने बंबई जा रहे थे तो उन्हें रास्ते में ही गिरफतार कर लिया गया पिलाहबाद में पुरुशोतन दास्तंडन को पहले ही गिरफतार किया जा चुका था देश के बिगड़ते हाला देखकर गांधी जी ने भारत लोटते ही वोई सुराय लॉड विलिंजन को तार भेजकर मुलाकात का समय मांगा किन्तु लॉड विलिंजन ने साफ तोर पर कह दिया कि बंगाल, सीमा प्रांथ, सयुक्त प्रांथ आदी में दमन के लिए जो ओडिनेंस चारी किये गए हैं उन पर कोई बात नहीं हो सकती गांधी जी ने दूसरा तार भेजा कि इन्हीं मुद्दों पर बात करना अनिवार है किन्तु लॉड विलिंजन ने इस बार कोई उत्तर नहीं दिया चार जन्वरी 1932 को महात्मा गांधी और सरदार पटेल को गिरफतार करके पूना के यरवदा जेल भेज दिया गया सुभाष चंद्रबोस बंगाल जा रहे थे उन्हें भी रास्ते में गिरफतार कर लिया गया गांधी जी ने एक बार फिर सविनाय अवग्या आंदोलन आरम भु करने की घोशना कर दी थी इस पर ब्रिटिश सरकार ने कॉंग्रेस को गैर कानूनी संस्था करार दी दिया सारे देश में कॉंग्रेस के दफ्तरों पर च्छापे मारे गए वहाँ सरकारी ताले डाल दिये गए और काघस, फाइले, रुप्या पैसा सब जब्त कर लिये गए कॉंग्रेस के हजारों कारे करता उनके संबंधी शुप्चिंतक तक गिरफतार करके जेलों में डाल दिये गए ऐसे कानून बनाये गए कि किसी को संबेह के आधार पर जेल में डाला जा सकता था किन्तु आश्यरत ये है कि उस समय लोगों के दिल से डर निकल चुका था शारेरिक यातनाओं के उन्हें परवा नहीं थी और मौत को वो गले लगाने को तयार थे जवाहनलाल नहरू को गिरफतारी के बाद नैनी जेल में रखा गया था उस समय उनकी पत्मी कमला नहरू बंबई में बीमार थी किन्तु नहरू जी की मा और दोनों बड़ी बहने बड़े उत्साह के साथ आंदोलन में कूट पड़ी थी और उन्हें एक-एक साल की सजा देकर जेल भीज दिया गया था उधर यर्वदा जेल में सरदार पटेल ने गांधी जी की बहुत सिवा की तभी गांधी जी ने कहा था मैंने सरदार पटेल में तो मांके गुणों के दर्शन की एप्रिल 1932 में दिल्ली में कॉंग्रस का अधिवेशन होने वाला था ब्रिटिश सरकार चाहती थी कि ये अधिवेशन ना हो इसलिए देश भर से आ रहे प्रतिनिथियों के दिल्ली पहुँशने में बाधाएं उत्पन न की गई देश के अधिकाश नेता इस समय जेल में थी फिर भी कोई 500 प्रतिनिथी दिल्ली पहुँशन चुके थी इस दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता मदन मुहन मालविये करने वाले थी वो कॉंग्रस के उन निर्माताओं में से थी जिन्होंने दूसरे अधिवेशन से लेकर अपनी अंतिम सास तक स्वराज्य के लिए कठोर तब किया मालविये जी हिंदी, संस्क्रिप और अंग्रेजी में धारा प्रवाः व्याख्यान देते थे रॉले टाक्ट के खिलाफ उन्होंने साड़े चार घंटे तक और अपराद निर्मोचन के बिल पर पाच घंटे तक निरंतय व्याख्यान दिया था मालविये जी जहां राजनीती में सक्रिय थे वहीं उन्होंने हिंदी के उत्थान और पत्रकारिता के विकास के लिए भी अभूत्पूर वकारे किये थे हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रथम अधिवेशन में सन 1910 में उन्होंने भविश्यवाणी की थी कि एक दिन ये भाशा राष्ट भाशा हो सकेगी फिर सन 1919 में सम्मेलन के बंबई अधिवेशन में अध्यक्षिय पत्से उन्होंने कहा था हिंदी उर्दु का प्रश्ट्न धर्म का नहीं राष्ट्ययता का प्रश्ट है साहित्य और देश की उन्होंती अपने देश की भाशा से ही हो सकती है एन भसंट के शब्दों में माल्वी जी वीविन मतों के बीच भारति एक्ता की मूर्टि के रूप में थे हिंदू, मुसल्मानों एवं आन्यम मतों में रामजस से इस्तापित करने में मालवी जी की बड़ी महत्पूर दूमी का रही है वारांट से के हिंदू विश्विद्याले की से इस्तापक पंडित मदन मौहन मालवी जी की प्रेड़न से ही ये विश्विद्याले सिख्षय का बड़ा कींद्र बना वो सन 1909 और 1918 में कॉंग्रेस अधिवेश्णों की अध्यक्षता कर चुके थे किन्तु सन 1932 में जब उन्हें अध्यक्षता करनी थी तो ब्रिटिश सरकार ने उन्हें पहले ही गिरफ्तार कर लिया नहरू जी ने मेरी कहानी में मालवी जी के विक्तित्व के बारे में लिखा है वो बड़े खुश मिजज साथी थे जीफनी शक्ति से भरे पूरे और हर बात में एक यूवक की तरह दिल्चस्पी लेने वाले उन्हें किसी दूसरी जेल से नैनी भेजा गया था हाला कि वो हमसे अलग दूसरी बेरिक में रखे गई थे लेकिन हम रोज उनसे मिलते थे और शायद बाहर की बनिश पर बहां में उनसे अधिक परीचाई कर पाया मालवीय जी के गिरफतार होने के बावजूत भी सन बत्तिस में पुराने दिल्ली में घंटा घर के पास चाननी चौक में कॉंग्रेस का अधिवेशन हुआ अधिक्षता की थी सेट रणचोरदास अमरितलालने इस अधिवेशन में पुर्ण स्वाधिनता को कॉंग्रेस का लक्ष बनाया गया सविनय अवग्या आंदोलन का समर्थन किया गया गांधी जी के नित्रत्व में विश्वास को फिर से व्यक्त किया गया और अहिंसा में विश्वास प्रगट किया गया कॉंग्रेस का ये सेटालिस्वा अधिवेशन ब्रिटिश हुकूमत की इच्छा के बावजूद भी संपन्न हो गया किन्तु शासन के दमन्चक्र में कोई कमी नहीं आई देश भर की जेलें भरे जा चुकी थी असी हजार से भी कहीं ज्यादा लोग गिरफदार किये जा चुके थे लॉर्ड विलिंडन ने तमान समझोतों, बाचीत की मुद्दों और कॉंग्रेस से प्रिटिश हुकूमत की समझदारी को ताक पर रखकर कॉंग्रेस को मिचा देने का फैसला कर लिया था गांधी जी जब गोल में सम्मेलन में लंदन गए थी तो उन्हें वहीं इस बात की भनक लग गई थी कि ब्रिटिश सरकार भारत में मौडले मिंटो सुधार की सामप्रताइक निर्वाचन प्रधती के आधार पर सवर्ण और असवर्ण हिंदूओं को बाटना चाहती है गांधी जी ने उसी समय ये घोशना कर दी थी कि अगर हिंदूओं को इस तरह विखंडित करने की कोशिश की गई तो वो इसका विरोध करने में जान की बाजी लगा देंगे ग्यारा मार्च 1932 को गांधी जी ने यर्वदा जेल से वाइसरोय को पत्र लिख कर जेतावनी भी दी कि वो ऐसा कोई लेड़ने लेने का प्रत्न ना करे मैं अपने वचन पर आज भी टिकाँ किन्तु 17 अगस्त को ब्रिटिश प्रधानमंत्री मिस्टर रामजे में डॉनल्ड ने अपना पुख्यात सामप्रदाइक बटवारा घोशित कर दिया इसमें कथट अस्प्रश्यों के लिए प्रत्थक निर्वाचन के अधिकार दिये गए थे ये बात इतनी चालाकी से रखी गई थी कि यदि गांधी जी इसका बिरूद करे तो लोगों में गलत फेमी बैदा हो जाए किया ये गया था कि अस्प्रश्यों को अनुपाद से अधिक सीटें दी गई थी साधारन सीटों में भी प्रतियोगिता का हफ दिया गया था गांधी जी ने 18 अगस्त को ही बत्र लिखा यदि इस निर्नाई को बत्रा नहीं गया तो मैं 20 सितंबर से आम मरन अंशन शुक करूँगा ब्रिडिश सरकार ने गांधी जी के इस निष्टे से विचलिप हुए बिनाई सारे देश में अंशन की बात का प्रचार कर दिया ताकि लुगों में घलत है मी भैल जाए उस समय डॉक्टर भीमराव अंबेटकर देश के प्रसिद्ध समाज सेवी पिछडी तथा दलिट जातियों के उध्धारक और गरीब किसानों के हिच्चंतत थे डॉक्टर अंबेटकर को सन 1913 में बडॉदा के महराजा ने अमरीका के कोलंबिया विश्व विद्याले में राजनीती शास्त्र का अध्यन करने भी जा था उन्होंने सन 1916 में भारत में जाति भेद नामक प्रबंध लिखकर प्रोफेसर गोल्देन के सामने पढ़ा फिर उसी साल भारत की अर्थविवस्था पर एक प्रबंध लिखा जिस पर कोलंबिया विश्व विद्याले ने उन्हें पी एचडी के डिक्री प्रदान की सन 1917 में डॉक्टर अंबेट कर ने लंधन स्कूल अफ एकोनोमिक्स में प्रबेश गिया फिर सन 1918 में भारत लोटने पर वो बंबई के एक कॉलेज में अर्थशास्थर के प्रोफेसर में उपूए इसके बाद 1923 में डॉक्टर अम्बेट करने बंबई में बैरिस्ट्री शुरूगी सन 1924 में उन्होंने बंबई में वहिश्कृत हित कारणी सभा की स्थापना करने यहीं से उनके अचुतोधार आंदोनन का श्री गणे शुआ इस आंदोनन के मुख्य कारिक्रम थी उस समय के अचुत कहे जाने वालों में शिक्षा का प्रसार करने के लिए छात्राले की स्थापना करना सांस्कृतिक विकास वाचनाले तथा अभ्यास के दुर चलाना और द्योगिक तथा कृशी स्कूल खोलना अस्प्रशता निवारण के आंदोलन को गतिशील बनाना जब लंदन में पहली गोल मेज कॉन्फरेंस हुई तो उसमें डॉक्टर अंबेटकर भी शामिल हुए थे वहाँ उन्होंने भारत के दलित लोगों की ओर से कहा हमारी जनसंख्या हिंदुस्तान की जनसंख्या का पाचवा भाग है लेकिन हमारे इन भाईयों के हालत गोलामों से भी बुरी है डॉक्टर अंबेटकर ने तलितों के राजनेतिक सरक्षन के लिए एक ग्यापन पेश किया जिसमें प्रथक निर्वाचन संख्या तथा सुरक्षित सीचों की मांग की दलितुए डॉक्टर अंबेटकर की यही मांग महत्मा गांधी से उनके मद्भेदों का कारण बनी 15 अगस्त 1931 को दोनों नेताओं के बीच इस विशेबर बात चिपनी हुई पर परिणाम कुछ नहीं निकला दूसरी गोल मेंस कॉन्फरेंस में भी यह मद्भेद बना रहा तब यह सोचा गया कि ब्रिटिश प्रधान मंत्री जो उचित समझें अपना फैसला दें और 17 अगस्त 1932 को ब्रिटिश प्रधान मंत्री ने अपना फैसला सुना दिया तो गांधी जी ने अंशन करने की घोशना कर दी 20 सितंबर से महात्मा गांधी ने यरवदा जेल में अपना आमरन अंशन शुरू कर दिया इससे सारे देश में चिंदा फैल गई जवाहलाल नहरू उस समय नेनी जेल में थे गांधी जी के आमरन उपवास की खबर पाकर वो अत्यंत भावखों उठे थे फुसोशने लगे अगर बापू मर करे तो हिंदुस्तान की हालत क्या होगी और उसकी राजनेतिक प्रकति का क्या होगा गांधी जी के आमरन अंशन की प्रतिक्रिया सुरूप पंडित मदन मोहन मालविये ने ततकाल पूना में एक मीटिंग बुलाई इसमें डॉक्टर फीम राव अंबेटकर को भी बुलाया किया अन्य नेताओं में मुकंद राव जैकर, तेश बहादूर सप्रू और राज गोपालाचारी प्रमुक थे मुकंद राव जैकर समाच सुथारक, शिक्षा शास्त्री और नरंदल के नेताओं में से थे वो बड़े ही तटस्त और संतुलित विचारों वाले व्यक्ति थे तेश बहादूर सप्रू उन दिनों के महान विधी विशिशग्य और बुद्धी जीवी थे मुकंद राव जैकर और तेश बहादूर सप्रू ने कॉंग्रेस और सरकार के बीच अनेक कानूनी मुद्दों को सुलजाया था चक्रवर्ती राजगोपालाचारी महान बुद्धी जीवी और राजनीता थे वो गांधी जी के भक्त और कॉंग्रेस के कर्मठ सेनानी थे पूना में इन तमाम लोगों के साथ हुई बाचीत के परिनाम सरूप 24 सितंबर 1932 को एक समझोता हुआ जिसे पूना पैक्ट कहा गया गांधी जी ने भी इस निर्णय को संतोष्टनक समझा बिटिश प्रधान मंत्री ने भी इसे 26 सितंबर को स्विकार कर लिया उस दिन गुरुदेव रविंदरनाथ ठाकुर गांधी जी से मिलने गए थे पूना पैक्ट पर बिटिश प्रधान मंत्री की स्विकृती का समाचार आने पर गांधी जी ने गुरुदेव के हाथ से नीमू पानी पी कर अपना व्रत समाप्त किया इसके बाद महात्मा गांधी ने सरकार से अनुमती मांगी कि उन्हें अस्प्रश्टा निवारन के कारहेतु जेल से ही हरिजन नामक पत्रिका निकालने की अनुमती दी जाए सरकार ने उनकी ये मांग मान ली और हरिजन पत्रिका का प्रकाशन शुरू हो गया लेकिन ब्रिटिश सरकार कॉंग्रेस को पूरी तरह दबा देना जाती थी दमन चक्र और गिरफतारियों का दौर अभी चल रहा था उसे जैसे ही पता चला कि कॉंग्रेस अपने अगले अधिवेशन की तैयारी कर रही है तो सबसे पहले 4 जनवरी 1933 को कॉंग्रेस के कारेकारी अध्यक्ष डौक्टर राजेंदर प्रसाद को गिरफतार कर लिया डॉक्टर राजेंदर प्रसाद सन 1911 में कॉंग्रिस के सदस्य बने थे वो गांधी जी के संपर्क में सन 1917 में आए जब गांधी जी चमपारण में नीले गोरों द्वारा किसानों पर होने वाले अत्याचारों की जाज करने गए थे गांधी जी ने आत्मकथा में लिखा है बिच किशोर बाबू और राजेंदर बाबू की जोरी तो बेजोर थी उन्होंने अपने प्रेम से मुझे ऐसा अपाहिश बना दिया कि उनके बिना मैं एक कदम भी आगे नहीं जा सकता था और राजेंदर बाबू पर उस दौरान गांधी जी का ऐसा प्रभाफ पड़ा कि उनके जीवन और रहन सेहन में क्रांतिकारी परिवर्तन हो गया वो पूरे त्याग और समर्पन से स्वतंतृता संग्राम में शामिल हो गए असरयो गांधोलन के दौरान राजेंदर बाबू ने वकालत छोड़ दी सन 1921 में राष्ट्रिय विद्याले बिहार विद्या पीछ खूला जिसका उद्खाटन गांधी जी ने किया था सन 1922 में कॉंग्रिस अधिवेशन के बाद राजेंदर बाबू कॉंग्रिस के महा सचिफ बने इस दौरान वो कॉंग्रिस के रशनात्मक कारिक्रमों का खूब प्रचार करते रहे जब सन 1925 और 1927 में महात्मा गांधी ने बिहार का व्यापक दौरा किया तो राजेंदर बाबू उनके साथ रहे जी रादई गाउं पहुँशने पर गांधी जी ने उसे राजेंदर बाबू का जन्म स्थान होने के कारण तीर्थ स्थान कहा था सन 1930 में नमक सत्याग्रह के दिनों में राजेंदर बाबू बिहार कॉंग्रेस के अध्यक्ष थे नमक सत्याग्रह के सिलसले में जन जागरन लाने के लिए राजेंदर बाबू ने अनेक स्थानों का तौरा किया सभाई की और सत्याग्रह के लिए लोगों को तयार किया नमक सत्याग्रह की घोशना होते ही बिहार के अनेक स्थानों में हजारों लोगों ने सत्याग्रह में भार्थिया और बदले में प्रिटिश सरकार ने उन पर लाठियां और गोलियां बरसाने में कोई कसर नहीं उठा रखी भागनपुर जिले के वेवपुर नामक स्थान में पुलिस ने सत्याग्रहियों पर निर्दायता से लाठियां चलाई राजेंद्र बाबु और अन्य नेताओं ने इसका पिरोद किया तो उन्हें भी पीटा गया राजेंद्र बाबु तो जखमी हो गए थे इसके कुछी दिनों बाद उन्हें गिरफतार करके छे महीने की सजा सुना दी गई फिर सन 1932 में सत्याग्रिय के दौरान राजेंद्र बाबु को गिरफतार किया गया इस बार भी छे महीने की सजा दी गई और उन्हें भी जेल से छूटे छे महीने हुए थे कि कॉंग्रेस का कारेकारी अध्यक्ष होने के नादे एक बार फिर पकड़ कर जेल में बन कर दिया गया लेकिन एप्रिल 1933 में कॉंग्रेस ने अपने निश्चय के अनुसार कलकत्ते में अधिवेशन की तैयारी शुरू कर दिया ये अधिवेशन चौरंगी और धरम तल्ला के चौरहे पर आयूजद किया गया था इसलिए इसे चौराहा अधिवेशन भी कहा गया बिटिश सरकार इस अधिवेशन को किसी भी खीमत बद नहीं होने देना चाहती थी अधिवेशन के सभापती इस बार भी पंडित मदन मोहन मालवी होने वाले थे उन्हें आसन सोल में गिरफतार कर लिया गया इतना ही नहीं अधिवेशन में भाग लेने के लिए जो बाइस सो प्रतिनिधी देश के तमाम हिस्सों से आ रहे थे उन्हें रेलों और बसों से जबरदस्ती उतार कर गिरफतार कर लिया गया फिर भी ये करीब आधिय प्रतिनिधी अधिवेशन में पहुँच गए और श्रीमती सेन गुपता के सभापतित्व में अधिवेशन शुरू हो गया ठीक इसी समय पुलिस ने प्रतिनिधियों पर आक्रमन कर दिया और भीशन लाठी चार्च हुआ किन्तु लाठीयों की मार्ज सेहते हुए भी कॉंग्रिस के शांथ प्रतिनिधी उस समय तक बैचे रहे जब तक कि सारे प्रस्ताफ पास नहीं हो गए ये प्रस्ताफ थे सत्याग्रे आंदोलन को मस्पूर बनाया जाए विदेशी वस्त्रों के बॉयकॉट की अपील देशवासियों से की गई थी गांधी जी को अंशन की सफलता के लिए बढ़ाई दी गई थी और स्वराज्य के लिए कराची अधिवेशन में स्वीकृत प्रस्ताफ की प्रती आस्था प्रगत की गई थी पुलिस के दमन ने अधिवेशन में काफी गड़बड़ी फैला दी तमाम प्रतिनिध्यों और श्रीमती सेन गुपता को गिरफ़तार करके जेल पीश दिया गया इतिहासकार लिखते हैं कि कॉंग्रेस का ये चौराहा अधिवेशन गिरफ़तारियों के लिए सदा याद किया जाएगा क्योंकि बिटिश सरकार ने भारत में आतन को फैलाने की पूरी कोशिश की और चाहा कि कॉंग्रेस छिन भिन हो जाए आच मई 1933 को गांधी जी ने आत्मशुद्धी और प्राहिश्चित करने के लिए 21 दिन का उपवास शुरू किया तब बिटिश सरकार ने उन्हें ये कह कर जेल से छोड़ दिया कि उनका उपवास अस्प्रिश्चता निवारन के लिए है जेल से छूट कर गांधी जी ने तुरंत एक वक्ता व्यजारी किया कि सविनाय अवग्या आंदूलन अस्थाई रूप से बंद कर दिया जाए इस पर देश भर में लोगों ने गांधी जी के इस निर्णे पर असंतोश साहिर किया क्रांती दल के नेता और कॉंग्रसी नेता दोनों ही गांधी जी के इस फैसले पर नाराज हुए उस समय वल्लब भाई पटेल के बड़े भाई विठल भाई पटेल आंदूलन स्थगित करने के विरोध में एक संयुक्त वक्तव्य जारी करके कहा था कांधी जी ने तो सत्यक्रस थगित कर दिया ये एक तरह से इस बात को सिद्ध करती है कि वे नेतित तो नहीं कर सकते के लिए नए तरीके तथा एक नए नेता का उन्भव जरूरी है गांधी जी ने सरकार से ये भी कहा वे इस अंदोलन को स्थखित कर सकते हैं किन्तु शर्त ये है कि राजेंद परसाद वल्लब भाई पटेल जवाहरला नहरू मदन मोहन मालविये खान अब्दुलगफार ख एक तरह से समाप्त हो गया उस समय कॉंग्रस के अध्यक्षपत पर म.स अने काम कर रहे थे उन्होंने पूना में प्रमुख नेताओं का एक सम्मिलन बुलाया और ये तह हुआ कि सारवजनिक रूप से सत्याग्रह ना किया जाए हां गांधी जी ने ये अनुमति दे दी है क व्यक्तिकज सत्याग्रह कर सकता है इधर गांधी जी ने फिर लार्ड विलिंग्डन से बात चीक करने का प्रयतन किया पर ल Åट विलें इसके लिए तैयार नहीं हुए तब कांधी जीने व्यक्तिक कर सत्याग्रह Cotton पहली अगस्ट से शरू करने की घोशना कर दी उन्ह तो सत्य अग्रह शुरू होने के पहले ही यानि 31 जुलाई की रात गांधी जी और उनके 34 आश्रमवासियों को गिरफ्तार कर लिया गया इदिहासकार लिखते हैं के इस समय ना सिर्फ कॉंग्रिस बल्कि पूरा स्वतंत्रता आंदूलन बड़े नासुप दोर से गुज़र रहा था क्योंकि बिटिश हुकूमत उसे प्रभाव हिन बनाने के लिए कठोर से कठोर कदम उठा रही थी सविनय अवग्या आंदूलन को व्यक्तिगत सविनय सत्याग्रह करूद देकर जब गांधी जी ने अपनी गिरफ्तारी दी तो सारे देश में उसके प्रतिक्रिया हुई चार अगस्त 1933 को गांधी जी को रिहाई के आदेश दे गए लेकिन साथ में ये हुप्म में देया गया कि वो यर्वदा ग्राम छोड़ दे और पूनर में जाकर रही गांधी जी ने ये आदेश मानने से इंकार कर दिया और तब उन्ही एक साल के सजा दे दी गई गांधी जी ने जेल में रहते हुए अस्प्रश्यता विरूधी आंदेलन चलाने की मांग की किन्तु उसे सरकार ने छुकरा दिया 16 अगस्त 1933 को गांधी जी ने अपनी मांग मनवाने के लिए अंशन शुरू कर दिया इस अंशन के कारण गांधी जी का स्वास्त है बड़े तेजी से किरने लगा लगा कि वो इस बार नहीं बचेंगे बिटिश सरकार गांधी जी की मौत की जिम्मेदारी अपने उपर नहीं लेना चाहती थी इसलिए 23 अगस्त को उन्हें बिना शर्ट रिहा कर दिया उधर 30 अगस्त 1933 को जवाहरलाल नहरू भी लंबी सजा भुगतने के बाद जेल से छूटे जेल से रिहा होते ही जवाहरलाल पहले लखनव गए जहां उनकी माँ बीमार थी कुछ दिने बाद जब माँ की हालत में सुधार होने लगा तो जवाहरलाल ने गांधी जी से मिलने का निश्य किया और पूना के लिए रवाना हो गए पूला में गांधी जी से अपनी इस मुलाकात के बारे में जवाहरलाल ने लिखा है हाला कि वो कमजोर थे लेकिन वो अच्छे रफटार से स्वास लाब ले रहे थे यह साथ जाहिर था कि जीवन राजनीती और अर्थशात्र के हमारे बिष्ठिकोनों में काफी फर्क था लेकिन मैं गांधी जी का क्रतक हूँ कि उनसे जहां तक बना उन्होंने उदार का पूरो मेरे बिष्ठिकोन के अधिक से अधिक नज़ीक आने की कुशिश की गानरी जी ने जब से जेल से अस्परश्यता विरोधी आंगोलन चलाया था तब से देश में इसकी व्यापक प्रतिक्रिया हुई थी देश के बहुत से नेता अपने-अपने क्षेतरों में कारे करने में जुड़ गए थि और बहुत से प्रसिद्ध मंदिर अस्पुष्य कहे जाने वालों के लिए खुल गए थे केरल के मनंतु पद्मनाभन की इस संबंध में विशेश भूमिकार ही है वो केरल के नायर परिवार में जन्द में थे बड़े होकर उन्हें ने एक वकील के रोप में ख्याती पाई परंतु वे अपने ही समाज में फेले अंधविश्वास, अध्याचार, पाखंड और आडंबर से दुखी है उन्हें इसे दूर करने के लिए सन 1914 में नायर सर्वेस सुसाइटी बनाई उन्हें कहा मैं नायर समाज की उन्नति के लिए निरंग करता रहूँगा इस प्रकार के प्रयत्नों में मैं ऐसा कुछ न करूँगा जिससे अन्य समाज के लोगों का अहित हो पद्मनाभन ने समाज सेवा के प्रती अपने को इस तरह समर्दिक कर दिया कि एक दिन भरी सभा में उन्होंने वकालत छोड़ने की घोशना करती समाज सेवा के दौरान पद्मनाभन ने देखा कि केरल में जातिगर्द भीरभाव अपने पूरे जोर पर है अस्प्रश्य कहे जाने वालों को वहाँ सडकों पर थी स्वतंत्रता पूर्वक चलने फिरने के अनुमती नहीं है मंदिरों में प्रवेश करने की बात तो दूर थी पद्मनाभन को गांधी जी के अस्प्रश्यता विरूधी आंदूलन से बड़ी प्रिवनाम लिए में अस्प्रश्यों के प्रवेश की अनुमती दी उन्होंने एक तथा कथित अस्प्रश्य को अपने घर में अपने साथ बिठा कर भोजन किया उनकी धर्म पराण माने उन्हें भोजन परोसा उसके बाद जूठी ठाली भी थोई इस प्रकार पद्मनाभन ने अस्प्रश्यता निवारण के दिशा में स्वयम पहल की महाद्मा गांधी के अनुरोग पर पद्मनाभन और अन्य निताओं ने वैककन के प्रसद्ध मंदर के सामने सत्यब्रे शुरू किया पदमनाभन के प्रयत्नों के कारण ही प्रावनकोर के तक्कालीन महराजा ने बाद में सभी हिंदू धर्मावलंबियों को मंदिरों में दर्शन करने की अनुमती दी केरल के इतिहास की ये एक महत्वपून घटना थी पदमनाभन अपनी ऐसी ही अनेक सेवाओं के कारण केरल के घीश में प्रितामा कहलाई आपको याद होगा कि 6 जनवरी 1933 को सत्या ग्रह के दौरान डॉक्टर राजेंदर प्रसाद को गिरफतार किया गया था और उन्हें 15 महीने की सजा हुई थी जेल में वो दमा से प्यूडित हुए और डॉक्टरों की सलहा पर 17 जनवरी 1934 को उन्हें रिहा कर दिया गया किन्तु उन्हें क्या मालूम था कि जेल से बाहर निकलने पर उन्हें एक दिल दहला देने वाली विभीशिका के दर्शन होंगे और अपनी बीमारी का ख्याल छोड़कर उन्हें रात दिन फिर से जनता की सेवा में चुटना होगा 15 जनवरी 1934 को बिहार में भयानत भुकम पाया ये दो इस भुकम के जट्पे कानपूर, इलहबाद और बनारस तक में महसूस किये गए थे किन्तु इसका सबसे ज्यादा प्रभाव पटना, मुजफरपुर, मुंगेर और दर्भंगा जिलों में हुआ था डॉक्टर राजंदर प्रसाद ने अपने दोरे में देखा कि हजारों खर बरबाद हो गए हैं चारों तरफ खंडर ही खंडर नजर आते हैं जहां तालाब, नदियां, जीले थी, वहां रेत के टीले बन रहे हैं अपनी बीमारी की परवाह ना करते हुए डॉक्टर राजंदर प्रसाद भुकंप पीड़ितों की सहायता के लिए निकल पड़े उन्हें बाद में कॉंग्रेस पार्टी की बिहार सहायता समिती का अध्यक्ष भी निक्त किया गया उध्यार जवाहलाल नहरू भी भुकंप पीड़ित क्षित्रों का दौरा करने आए उन्होंने दस दिन तक अकेले ही उन ध्वस्त और नश्ट भ्रष्ट इलागों का दौरा किया सुभा पांच बजे से आधी रात तक वो चलते रहते कभी दरारों वाली टूटी फूटी सर्गों से जाना पड़ता तो कभी उन नदियों को पार करना पड़ता जिनके बुल गिर पड़े थे और जमीन पानी में डूप चुकी थी नहरुजी के शब्दों में हमने आने खरदे विदारक दृष्ट देखे दोरा करते करते हम लोग बड़े पैमाने पर खंडार और विदवास देखने के आधी से हो चुके थे किन्तों मेर जैसे धन संपन नगर की विनाश पून हालत को देखा तो उसकी भेंकरता से हमासे चक्राने लगा और हमें कपकपी सी आने लगी मैं उस महा बहेंकर दृष्ट को कभी नहीं बुला सकता जवाहलान नहरू भूकंप प्रिड़त इलागों में जाने से पहले कलकत्ता भी गए थे वहां उन्होंने अपने भाशन में सरकार के आतंकवात की निंदा की उन्हें उस समय तो गिरफतार नहीं किया गया लेकिन जब वह बिहार का दौरा करके इलाबाद आये तो उन्हें गिरफतार कर लिया गया इस तरह पांच महीने तेरह दिन के बाद वह फिर जेल के अंदर बंद कर दिये गए इस बार उन्हें कलकत्ता के प्रेजिडेंसी जेल ले जाया गया 18 और 19 मई 1934 को पत्ने में अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमिटी की बैठक हुई जिसमें गांधी जी ने सत्याग्रेह स्थगित करने की घोशना की इससे बहुत से कॉंग्रेस जनों में असंतोष की भावना जागी ये वो लोग थे जिन्होंने जेल में रहकर समाजवादी सहित्य पढ़ा था और उससे प्रभावित भी हुए थे उन्होंने ये निश्कर्ष निकाला कि इस तरह सत्याग्रेह स्थगित करने का अर्थ है कि गांधी जी का नेत्रित्व देश को स्वतंत्रता के मार्क पर ले जाने में असमर्थ है इसी कारण कॉंग्रेस में ही समाजवादी दल का जन्म हुआ पटना में ही आचारे नरेंद्र देव के अध्यक्षता में एक बैठक हुई जिसमें समाजवादी विचारों वाले कॉंग्रेस चन्म ने एक नया दल बनाने का निर्णे लिया आचारे नरेंद्र देव में विद्यार्थी जीवन से ही राष्ट्रे भावना चागरित हो चुकी थी तब वो इलाबाद में पढ़ते थे उन दिनों बंग भंग विरोधी आंदोलन बड़े सोरों पर था नरेंद्र देव गरंदल के नेताओं विशेश कर बाल गंगादर तिलक से बहुत प्रभावित थे नरेंद्र देव ने सन 1913 में एमे और सन 1915 में वकालत की परिक्षाएं पास की उन दिनों एनिवेसंट और लोकमान्य तिलक ने देश भर में होम रूल लीग का आंदोलन चलाया था उससे प्रभावित होकर नरेंद्र देव ने फैज़ाबाद में होम रूल लीग की स्थापना की थी और वो उसके मंत्री भी चुने गए थे सन 1921 में जवाहरलाल नहरू की प्रेड़ना से नरेंद्र देव ने वकालत छोड़ दे और काशी विद्यापीच में आकर अध्यापन करने लगे सन 1924 में वो विद्यापीच के अध्यक्ष बने और तभी से उनके नाम के साथ आचार्य की उपाधी जोड़ गए काशी विद्यापीच उन दिनों राष्ट्री आंधूलन का अंग था विद्यापीच के सभी अध्यापक और छात्र अपने को राष्ट्री आंधूलन का सैनिक मानते थे आचार्य नरिंद्र देव के सहयोगियों में श्रीयूत श्रीप्रकाश, डॉक्टर संपूर्णानन्द और श्री बीर्बन सिंग प्रमुक्त थे आचार्य नरिंद्र देव कॉंग्रेस संगठन में बड़ी दिल्चस पी लेते थे उन्होंने असन्योग आंधूलन और सत्यागरह में सक्रिय रूप से भाग लिया था इस कारण वो सन 1930, 1931 और 1932 में तीन बार जेल गई उनके समाजवादी विचारों से प्रभावित होकर ही उन्हें सन 1934 में कॉंग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का सर्वमान में नेता चुना गया था कॉंग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संगठन में आचारे नरिंद्र देव के मुख्य सहयोगी बाबू संपून अनंद थे वो भी बंग भंग आंदोलन के समय ही विदेशी शासन के जुल्मों से परेशान होकर राष्ट्रिय आंदोलन में शामिल हो गए थे संपूना नंद जी आरंबु में हिंसात्मग धंग से स्वतंतरता आंदोलन चलाने के पक्षवे थे किन्तु गांधी जी के प्रभाव को स्विकार कर लेने के बाद वो पूरी तरह से अहिंसावादी हो गए थे और जेलों में अन्यक यातनाए सही थी दूसरी ओर उन्हें आर्थी कष्ट भी सेहने पड़े अपने परिवार की उपेक्षा करके वो देश सेवा में पूरी तरह तलीन हो चुके थी सन 1923 से वो काशी विद्या पीच में अध्धापन करने लगे थी उन्हें दिनों वो आचारे नरेंद्र देव के संपर्त में आए अपने समाजवादी विचारों के कारण वो आचारे नरेंद्र देव के अभीन मित्र बन गए कॉंग्रेस में सोशलिस्ट दल की स्थापना की वैचारिक भूमिका तयार करने में बाबु संपोनननंद का विशेश सहयोग था 26 से 28 अक्टूबर तक सन 1934 में कॉंग्रेस का 49वा अधिवेशन बंबई में हुआ इसी के साथ कॉंग्रेस सोशलिस्ट दल का भी अधिवेशन हुआ जिसकी अध्यक्षता बाबु संपोनननंद ने थी बंबई के इस कॉंग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष थी डॉक्टर राजंद्र प्रसाद वो गांधी जी के परमभक्त थे उन्होंने अपने भाषन में कहा हम एक बारा सफन हो सकते हैं दो बारा सफन हो सकते हैं पर किसी न किसी दिन हम अवश्य शकन होंगी उनका ये भाषण निश्चे ही उन लोगों के लिए था जो गांधी जी द्वारा सत्याग्रेस नगित करने के कारण परिशान थे इसी अधिवेशन में गांधी जी ने कॉंग्रेस छोड़ने की घूशना कर दी उन्होंने कहा मुझ में और बहुत से कॉंग्रेसियों में मदभेद है इसलिए मुझे कॉंग्रेस में नहीं रहना चाहिए किन्तु व्यभारिक तोर पर बाद में भी गांधी जी कॉंग्रेस नहीं बने रही कांधी जी से लोगों के मध्वेत का एक कारण ये भी था कि सत्याग्रहे बिना शर्त वापिस लिया गया था सत्याग्रहे बंध होते ही सरकार में कुछ राजनेतिक कैदी छोड़े किंदो उन में क्रांतिकारी कैदी नहीं छूटे और कुछ सत्याग्रही कैदियों को भी पूरी सजा काटने पड़ी अनेक क्रांटिकारी कैदी और सत्याग्रही लंबे समय तक जेलों में बंद पड़े रहे दूसरी और कलकत्ते की चीफ प्रेजिडेंसी मैजिस्ट्रेट की अदालत में पंडित जवाहलाल नहरू पर मुकद्मा चलाया गया था और 16 फरवरी को उन्हें दो वर्ष के कारवास की सजा सुना दी गई स्वतंतृता संग्राम के दौरान नहरू जी को दी गई कारवास की ये साथवी सजा थी जवाहलाल नहरू को कलकत्ते की प्रेजिडेंसी जेल से हटा कर अलिपूर जेल ले जाया गया था दो बरस की वो सजा उन्हें इसी जेल में भूगनी थी अंग्रेजी सरकार के अंधीन जुल्मों के विरोथ में उपचे अडिक संकल्प के फलसुरू बहुत से शहीदों ने स्वतंतृता की बली देवी को अपने खून से सींचा था और जेलों में ज्यातनाई सही थी प्राम दिये थी जतिंद्रोनात मुकरजी बंगाल के क्राम्तिकारी आंदोलन के प्रमुखने दा थे उनकी अद्भुत साहस और गतिविध्यों के कारण उन्हें बाधा जतिंद रहा जाता था अंग्रेजी सरकार के विरोथ में सशस्त्र क्राम्ति का आयोजन करने के लिए वो विदेशों से हतियार मंगाने के सिलसले में 9 सितंबर 1915 को उरीसा में बाला सोर के पास कापटी पोड़ा की एकांत जगा पर जर्मनी से आने वाले शस्त्र भंडार को लेने के लिए पहुँचे परंतु पुलिस को पता चल गया और वो मारे गए बंगाल के ख्राम्तिकारी शचिंद्रनाथ सान्याल ने ख्राम्तिकारी दल का फिर से संगठन दिया इस से पूले उन्हें विपलव की योजना बनाने के चुर्म में काले पानी के सजा हुई थी आन माफी दिये जाने कर उन्हें 20 परवरी 1920 को छोड़ दिया गया शचिंद्रनाथ सान्याल में उत्पर भारप ने अपना संगठन ख्यलाना शुवी किया योगेश जाज़जी उनके साथ इस संगठन का नाम था हिंदुस्तान रिपब्लिकन असुसियेशन उन्होंने कोई 23 नगरों में इसकी शाखाएं स्थापित ही इस संगठन के सिलसले में पंडित राम प्रसाथ पिसमिल उनके संपर्ख में आई पंडित राम प्रसाथ पिसमिल वश्पन से ही देश के लिए कुछ करने को बेचैन के यूँ आवस्था में जब अन्य क्रांतिकारियों की बाते सुनके तो कुछ करने को बेचैन भोगते आखिर उनकी इच्छब गुरी थी शचिंद्रनाज सान्याल के संपर्ख में आए राम प्रसाथ पिसमिल अपने कांतिकारे दल में उन्हीं लोगों को शामिल करते थी जो उनकी कठन परिक्षा में सफल थी चंद्रशेक पराजाद और अश्वाप उल्ला ऐसे ही सफल रखी थी जिन्हें दल में लिया गया था राम प्रसाद बिस्मिल अपने विचारों और नियमों के पक्ति थे उन्हें दल में अनुशासन बहुत दिले था वो एक अच्छे शायर गुप्ति सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में थे इस तरह के राश्ट्रिय घीत के रशनकार राम प्रसाद बिस्मिल तो इस घीत को घाते हूँ कितने ही नौजवान स्वतंत्रता की बलिदेवी पर जरग जिलने अश्वाक उल्ला शाह जहा पूरके रएखने वाले थे पंडित राम्त्रसाथ बिस्मिल के सच्छंग ने उनकी ग्राम्तिकारी भावनाओं को बढ़ावा दिया अश्वाख उल्लगी राश्ट्रिय भावनाओं से उत्फोर्थ कविताइं लिखा कर दिया कुछ आर्जू नहीं है, है आर्जू दिये, रख दे कोई जरा सी खाके बतन चपन में ग्राम्तिकारी दन यानि हिंदोस्तानी रिपब्लिकन एसोसियेशन के एक अन्य महत्वोन सदस्य बने थे चंग्रशेथर आजाद मध्यकदेश की एक छोटी सी रियासत अली राजपूर के एक गाउं में गत्तर ब्रहमर के खर वो जन्मे थे दस बारा वर्ष की उम्र में वो संस्कुत पढ़ने पाशी गए वो राश्ट्री आंदूलन का युद्धा सभी ओर राश्ट्रियता के रंग में दूदे लोग अंग्रेजी शासन के ग्रोथ में जल से जुलूस निकाल गिलते एक दिन राश्ट्री आंदूलन के कारेकरताओं ने जुलूस निकाला अंग्रेज पुलिस ने उन्ने हद्ध्य लोगों पर लाचने चलाई किशोर चंद्रशेखर ये सब देखकर तिल मिला उठा उसने एक पत्थर उठा कर एक सिपाही को मारा और भाग मिकला किन्तु बाद में पकड़े जाने पर चंद्रशेखर आजाद को अदालत में पेश किया गया उस समें माजिस्ट्रेट और किशोर चंदुशेधर के पीछ हुआ संपाथ भारतीय स्वतन्पुधा संग्राम की इतिहास में स्वाहनाक्षरों से लिपा गया है तुमारा राम आजार तुमारे पिदागा राम स्वाधिन तुमारा गुल जेल पाम बस तभी से किशोर चंदुशेधर के साथ आजाद नाम जुड़ता है उन्हें तब पंधरा बेंटों की सजा हूँ थी हर बेंट की मार पर उन्होंने कहा था बंदे मातरम भारत माता की जै राजेंद्रनाथ लाहरी वो थे तो बंगाल के पर बच्पन से ही बनारस आकर रहने लगी थे और बनारस के क्रांतिकारी दल के मुख्य संगठक थे राश्ट्री आंदोलन में सक्रिये कारे करने वाले लाहरी पर बिस्मिल को बड़ा भरोसा था और शचींद्रनाथ बक्षी भी बंगाली थे पर बनारस में रहते थे वो शुरू से ही स्वतंत्रता के लिए क्रांतिकारी कारियों में जुटे हुए थे इसलिए उन्हें हिंदुस्तान रिपब्लिकन एस्सियेशन का सदस्से बनाया गया था उन्हें जासी में संगठन चलाने के लिए भीजा गया था काकोरी यूजना के लिए बिस्मिल ने उन्हें खास तार पर बुलाया था 9 अगस्त 1925 को सहरंपूर लखनव पैसंजर ट्रेन जब काकोरी के पास पहुंची तो ट्रेन रोक कर क्रांतिकारियों ने सरकारी खाजाना लूप दिया और लखनों चले गए उनकी धर पकड में चंद्रशेखर आजाग को छोड़ कर बाती सभी लोग पकड़ेगा बाद में राजिंद्रुनाद पैंडी राम प्रसाद बिस्मिल रोशन सिंग और अश्वाक उल्ला को खासी पी शचिंद्रनाद पक्षी मुकंदिलाल केशब तथा मन्मत नाद गुप्त को जेल की सजा पी भगत सिंग को खारतिये स्वतन्थुता रान्थु की धारा के लिए मोर सूचक नील का बथ्थर गहा गया है उन्होंने समय और समाज को देखते हुए फ्रांतिकारियों को धारमिक भाबनाओं से उपर उठा कर समाज वात की और मुडा था लाला लाजपत राय की हत्या का बद्ला लेने के लिए 15 दिसंबर 1928 को फ्रांतिकारी दल ने अंग्रेज अपसर सैंडर्स की हत्या कर दिए इसमें शामिल वे भगत सिंग, चंदर्शेखराजाद और शिवराम राजगुरु अंग्रेज अपसर सैंडर्स की हत्या के बाद ये लोग लाहौर से वेश बदल कर भाग निकले दुर्गा भाबी के साथ उनके बच्चे को गोद में लेकर भगत सिंग चले राजगुरु उनके अर्दली बने थी और चंदर्शेखराजाद एक पंडे के वेश में पीर्थी आत्वियों की चोली के साथ निकल गए इसके बाद ख्रांपिकारी दल ने दिल्ली में असेंबली में बम थेकने की योजना बनाई इसके लिए भगत सिंग को भीजने का फैसला किया किन्ति राजगुरु और सुक्देव दोनों ही चाहते थे कि उन्हीं भीजा जाए प्रांपिकारी सुक्देव लुध्याना के रहने वाले थी पॉलिश में पढ़ते वे उनका चुकाव प्रांपिकी उन हो गया था फिर वो भगत सिंग के संपर्थ में आए इनके हाथ में इनका नाम गुदा हुआ था प्रांपिकारी होने का किसी को पता न लगे इसलिए एक दिन सुक्देव ने मुंबत्ती जला कर उस गुदे हुए ठाक को बड़े साहस से जला दिया साथ ही क्रांपिकारी उनके इस साहस को देखकर चकित रह गया थी दिल्ली में असेंबली में बंप फिखने का काम अंत में भगत सिंग और पठुकेशवर्दत को सौपा गया था पठुकेशवर्दत सन 1924 में भगत सिंग के संपर्थ में आई थी क्रांपिकी जिंगारी पठुकेशवर्दत में बच्छपन से ही सुलग रही थी भगत सिंग के साथ से उसे बल मिला आज एप्रुन 1929 को असेंबली में बंप फिखने के साथ देश को पहली बार इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया भगत सिंग और बटुकेशवर्दत में भागने की बजाए गिरफतारी थी सर्दार भगत सिंग में अपने बयान में कहा था क्रांती कारी दल का उदेश मजदूरों और किसानों को उनका हापति लाना है ताकि हम एक वर्गहीन समाज की स्थापना कर सके बाद में भगत सिंग, राजगुरु, सुक्तेव को हासी दी गई स्वतंत्रता की वलिदेवी पर चूल कर हमारे ये भाई अपनी यादें छोड़ है उधर चटगाओं में सूर्य सेन क्रांती के क्षेत्र में उतरने से पहले एक स्कूल में लोकफ्रिय अध्या पकती, सभी लोग उन्हें आदर से मास्टर दा किते थी राश्ट्रिय भावना ने सूर्य सेन को क्रांती कारी बना दिया और नौकरी छोड़कर वो स्वतंत्रता संग्राम में फूत पड़े थी सूर्य सेन के नेतरत्व में इंडियन रिपापलिकन आर्मी नामक एक नया क्रांतिकारी सैनिक संगठन तयार किया गया था इसमें पाट सो से अधिक युबक भग भती हो चुकी थी संगठन का उतेश था, संगठन, साहस और बलिदान सूरे सेन ने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी तयार उने पर चट्डाउं स्थित प्रिटिश शस्तगार लूटने की योजना बनाए 18 एप्रल 1930 को उन्होंने रात प्री पॉने 10 बचे आक्रमन का आदेश दिया अलग-अलग गलों को अलग-अलग काम सापे गए इस अचानक आप्रमन से बिटिश शासन धर्रा उठा था जलालाबाद की बहाड़ी पर क्रांथिकारियों और बिटिश सेनिकों की बीच जन कर योद्वा एक और शक्तिशाली बिटिश सेना थी दूसरी और 20 साल से थी कम उम्र के नौजवान क्रांथिकारी आखिर क्रांथिकारी दल की हाथ बीस नौजवान मारे गए बहुत से गिरफ़तार दिखे किन्तु सूरे सेन और कुछ अन्य क्रांथिकारी नहीं पखरे जा सकी सन 1930 में स्वतंत्रता क्रांथि व्यापक रूप से पहल गई थी जिसमें कलकत्ता में बिनोई बोस, बादल गुपता और दिनेश गुपता ने अंग्रेजी हुकोमत के खिलाफ क्रांथि की योशना बनाई ये बी-बी-डी ग्रुप के नाम से जाने जाते थे इन्होंने कारागारों के मुख्य अधिक शक कर्नल सिंपसं को आज दिसम्बर उन्नेस उत्तीस को कलकत्ता की राइटर्स बिल्डिंग में गोली मार थी उधर 27 फरवरी 1931 की बात है दिन के 10 बजे थे चंदर शेखर आजाद इलहबाद में चौक कट्रा की तरफ से जा रही थे उनके साथ सुकदेवराज भी था चंदर शेखर आजाद ने अचानक वीर भद्र तिवारी को देखा तो चौक उठे वीर भद्र तिवारी काकोरी शडियंत्र में गिरफतार हुआ था पर नजाने कैसे छूट गया था इस कारण दल के लोग उस पर शक करने लगे थे और उसे दल से निकाल दिया गया था चंदर शेखर आजाद और सुकदेवराज एल्फरिट पार्क में एक जगा बैठ गए इतने में पुलिस अफसर बिसेसर सिंग और डाल चन खुफिया पुलिस के सुप्रिंटेंडेंट नौट बावर को लेकर पार्क में पहुच गया दोनों दरफ से गोलिया चलने लगी सुकदेवराज मौकाबा कर भाग निकला अब एक दरफ चंदर शेखर आजाद अकेले और दूसरे दरफ तीन दोग मुकाबले में रह गए थी नौट बावर के हाथ में आजाद की गोली लगी और पिस्टॉल छुटकर गिर पड़ी परंतु पुसेसर सिंग लगादार गोली चला रहा थी आजाद की एक गोली उसके चबड़े पर लगी और वो खायल हो गया परंतु आजाद पैर में गोली लगने से खायल हो गए और उनकी गोली अभी खत्म हो रही थी आखर एक गोली बचने पर उसे उन्होंने अपने आप को मारे और सदा के लिए सो गए चंद्रशेखर आजाद क्रांतिकारियों के आदर्श निता थे उन्होंने अपने साथियों में ऐसी लोकप्रियता हासिल की थी कि वो आजाद के एक इशारे पर प्रांट देने को तयार रहते थे उधर सूरे सेन के दल की एक सक्रिये कारे करता थी कल्पनादत चटगाउं शस्त्रगार कांट के दिनों में ही वो चटगाउं आई थी और क्रांतिकारी मनुरंजन राय के घर ठहरी थी उन्होंने चटगाउं साइंस कॉलिज में दाखला ले लिया था वो पढ़ाई के साथ साथ बिटिश शासन के खिलाफ क्रांतिकारी योजनाओं पर कारे करती थी बिटिश पुलिस को सूरे सेन कल्पनादत आज़ी बहुत तलाश थी पर वो हाथ नहीं आदे थी चटगाउं के पास गोईराला गाउं के एक जमिदार को प्रिटिश पुलिस ने दस हजार रुप्यों का प्रलोगन दिया कि वो सूरे सेन और उनके साथियों को पकड़वा थी वो जमिदार सूरे सेन से परिचित था 16 फरवरी 1933 की राद सूरे सेन अपने साथियों के साथ उस जमिदार के निमंतरन पर पहुंचे उनके साथ कल्पना दत भी थी अभी पुलिस ने जमिदार का घर घेरना शुरू ही किया था कि सूरे सेन को पता चल गया दोनों और से गोलियां चलने लगी सूरे सेन पकड़ें किन्तु कल्पना दत और कुछ अन्य साथि पकड़े नहीं जा सके परंतु 19 मई 1933 को कल्पना दत और उनके साथी सागर तठ पर बसे गाहिरा नामक छोटे से गाउं से गिरफ्तार कर लिये गए बात में पुरुशों को तो फासी दे दी गई किन्तु कल्पना दत को आजीवन कारावास की सजा मिली उधर सूरे सेन पर मुकदमा चला उन्हें फासी के सजा दी गई 12 जन्वरी 1934 को जब आधी रात के समय उन्हें फासी के लिए ले जा रहे थे तो सूरे सेन में बड़ी जोर से बंदे मातरम का घोश गिया जेल के सारे कैड़ी जाग उठे वो समझ गए कि सूरे सेन को फासी के लिए ले जा रहे है उत्पर में जेल के सारे कैड़ियों ने बंदे मातरम कहा सूरे सेन में फिर बंदे मातरम कहा फिर वही उत्तर जेलर इससे चड़ गया उसने सूरे सेन के सिर पर दंडा मारा पर ना सूरे सेन चुपवे और ना जेल के खैदी दंडों की मार पढ़ती रही खांसी के तख्ते पर पहुँशने से पहले ही सूरे सेन का प्राणान भूगया जेल अधिकारियों ने अपनी घलती छिपाने के लिए उनके मिर्थ शरीर को खांसी पर लड़का कर कानूनी कारवाई पूरी कर दे स्वतंत्रता अंदोलन के दौरान अपना बलिदान देने वाले अमर शहीदों के अलावा उन लोगों का जीवन भी उतना ही कश्रदाई था जो देश की तमाम जेलों में तरह तरह की यात्माई भुगत रहे थे या उन्होंने प्रांद दे दिये किन्तु उन यात्माउं के सामने जुके नहीं है अने स्वतंत्रता सेनानियों को उस समय अंद्रमान की सेल्यूलर जेल में बंदी बना कर रखा गया था काले पानी की सजा का घिनोना संबोध उन्हें दिनों प्रचलित हुआ था क्योंकि cellular jail में बंद पैदियों की हालत नरक से भी बत कर दें विनायक दामूदर सावर कर दें cellular jail में स्वतंतरता सेनानियों के साथ कोई वैभार का बड़ा ही रुमान्चक और धिर्दय विदारक विवरण प्रस्तित दिया cellular jail का jailer Mr. बाली इन लोगों को राज ने ते खैदि नहीं मानता था अगर बोई इन लोगों को राज खैदी कहता तो वो आपने से बाहर हो जाता वो जी seni पुछता आँ, क्वाम राज खैदिहा, वो तुम्हारे माभित ममोली खैदिहा केटे नहीं इन पर बनमाश खैदियों का टी लिखा है खैदियों को बोलू पेदना पड़ता था उन्हें सिर्फ फोरी देर के लिए रोटी खाने के लिए खोला जाता पानी देने वाला इतना कम पानी देता था कि पीने के लिए भी पुरा नहीं पड़ता था अगर किसी चमादार से शिकायत करते कि पानी कम मिलता है तो वो कहता तुद कटोरी का हुकम है तुम तो तीन कटोरी पानी पी गया जब तुम्हारे बाप कहां से आएगा नहाने का तो सवाल ही नहीं था खाने का भी यही हाल था खाना देकर कोठ्री बंद कर दी जाती है पैदी ने खाया या नहीं इसकी कोई परवा नहीं करता बस जोर से यही आवाज लगाई जाती है अकुमा शाम का तेल पूरा निकाल देना नहीं तो पीते जाओगे वो दुस्दा मिलेगी सुवाला ऐसे में कई लोग मुँ में कौर रखते और कोल चलाते सौ में एकाधी ऐसे होते जो दिन भर में तीस पौंच देल निकाल पाते थे जो लोग देल में ही निकाल पाते उन पर जमादार नंबरदार गंडे बरसाते लाग भूसा और जूते मादे उस समय किसी की बीमारी वगएरा की भी परवाण नहीं की जाते सेलूलर जेल में राशने के खैदियों पर होने वाले जुल्मों की चरम सिमा ये थी कि सवेरे तो बहर और शाम के सिवा कोई शोचाले भी नहीं जा सकता था अगर चला गया तो हत कड़ी बंदबा कर आज घंटे खड़े रहने की सजा दी जाती स्वतंत्रता सेनानियों के साथ जेल की लंबी-लंबी सजाएं भूगने वाले पंडित जवारलाल नहरों के अनुभव भी बड़े रोमांचक और देशत भरे रहे हैं उन्होंने लिखा है काकोरी कान के कैड़ी जब जेलों में ले जाए गए तो उनके साथ भी साधारन कैडियों जैसा वहवार हुआ इस पर उन कैडियों ने अपने मांग मनवाने के लिए अन्शन शुरू कर दिया लाहुर जेल में भगत सिंग और बटुकेश्वर दत ने राजनेतिक कैडियों के विशेश वहवार की मांग की और अन्शन शुरू किया लेकिन ब्रिटिश सरकार ने एक ना सुनी उल्टे अन्शन करने वालों के साथ जबरदस्ती शुरू हुई एक अन्शन कारी के लिए साथ आच आदमी बुलाए जाती एक आदमी उसके सिर पर दूसरा उसकी च्छाती पर बैठ जाता और बाकी उसके हाथ पैर पकड़ लेते फिर रबर की लंबी नालियों के जरीए उनकी नाप के रास्ते पेट तक दूद पहुँचाया जाता इस अत्याचार के कारण 13 जुलाई 1927 को लाहर जेल के गैदियों ने अन्शन शुरू कर दिया इन में यतिंद्रदास पिते बैठ के हालत पहले से ही खराब थी अन्शन के कारण और भी ज्यादा खराब होने लगी लोगों को यतिंद्रदास के बारे में चिंता होने लगी और सभी और चर्चा प्हल गई जवाहर लाल नहरू ने जेल में जाकर अन्शन करने वालों से मुलाकात की उनों ने देखा कि ये अन्शन अपने लिए नहीं बलके तमाम दूसरे कैदियों पर हो रहे जुल्मों के खिलाफ किया गया है नहरू जी ने अखबारों में बयान दी जेतिंद्र की हालत बहुत खराब होई गुत पमजोर हो गए उनमें करवट लेन की ताकत नहीं वो खुद धीरे धीरे बोलते हैं मालुम होता है वो अपने प्राणों की बाजी लगा था लड़ाई में शामील धीरे धीरे यतिंद्र दास मित्व्यों की और बढ़ने लगी डॉक्टरों ने कहीं दिया कि उनके जीने की कोई आशा नहीं है सारा शरीर सुन बढ़ता जा रहा था आखिर तेहा सितंबर उन्ने सो उनक्तिस की दुपहर यतिंद्र दास ने सामराज जवाद के विरुद्व त्रे सच दिन तक लड़तों हुए अपना बलिदान दे दिया लेकिन ऐसे कई शहीद हुए जिन्होंने अपने हूँ से स्वतंत्रता की बलिदेवी को सीचा था फतेगाड सेंट्रल जेल में मनींद्रनाद बेनरजी ने भी सामराज जवाद के अत्याचारों के विरुद्व कई लोगों के साथ अंशन गिया था मनींद्रनाद की हालत बिगर्दी चली है परन्तु प्रिटिश शासन दस से मस नहीं हुआ किन्तु स्वतंत्ता सेनानियों की शहादत उसे कमजूर तो बना रही है आखिर 20 जूर 1935 को मनींद्रनाथ मुगर्ची 66 दिन की भूपर्दाल के बाद अत्यन करुण अवस्था में शहीत हो गए एहमद नगर जेल में मौलाना अबुल कलाम आजाद, जवाह लाल नहरी, सर्दार पठेल, आसफली, गोविंद वल्लब बंद, बट्ताभी सीता रमय्या, आचारे पुद्दानी आदि, कई बड़े मेता बंदी बनाता रखी गए थे बंबई से आये जेलों के इंस्पेक्चर जनर्नल ने उन्हीं बताया कि वो न तो अपने रिष्टिदारों को चिठ्थियां लिख सकते हैं, ना ही उनकी चिठ्थियां मिलेंगी, अख्वार भी नहीं मिलेंगी, ये हुक्म बहुत सक्थ है, जिसका पालन करता ही होगा इस तरह ये सब बाहर की दुनिया से बिल्कुल कट चुके थी, परन्ति चन्म पुमी को अंग्रीजों के कबजे से मुक्ट कराने के लिए अडिक संकल्प, शक्ति और साहस का उदय हो चुका था अलिपुर जेल में रहते हुए जवाहलाल नहरू का स्वास्ती खराब हो चला था, उनका वजन घटने लगा था, तब उन्हें वहां से हटाने का निश्च्चय किया गया इस तरह एक बार फिर वो देरादून जेल पहुँच गया सन 1935 में कॉंग्रेस का पचासवा अधिवेशन होना था, पर वो नहीं हो सका वर्ष के आरंभ से ही कॉंग्रेस के सदस से विधान मंदलों के चुनाव लड़ने में व्यस्त हो गए थे सरकार ने कॉंग्रेस से पाबंधी उठा ली थी, चुनावों में कॉंग्रेस की भारी विजय हुई पंजाब को छोड़कर सभी प्रांतों में कॉंग्रेस ने अपनी लोकप्रियता सिध्ध कर दी इस स्पीच 4 सितंबर 1935 को जवाहलाल नहरू को रिहा कर दिया गया उनकी पत्नी कमला नियू का इलाज उस समय यौरप में हो रहा था, इसलिए वो सीधे यौरप जले गए 28 दिसंबर 1935 को बंबई में कॉंग्रेस का स्वाण जैन्ती कारिक्रम आयोजद किया गया सुर्योदय के साथ ही प्रभात फिर यानिक लिए फिर आठ बजे जन्दा रोहन कारिक्रम हुआ सुर्यान जैन्ती कारिक्रम के सभ़ा बंबई के उसी हॉल में आयोजद की गई थी जहां सन 1885 में इसका पहला अधिवेशन हुआ था अध्यक्षपत से बोलते हुए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद में कहा था जन्दा की स्वतंत्रता इस कॉंग्रेस का निश्यत उद्दिश्य था लेकिन तब स्वतंत्रता परिभाशा रहित शब्त था अग उसने पूर्ण अर्थ पा लिया है आज के दिन को हम स्मृति का और पूर्ण स्वराजे लेने के अपने संकल्प दोराने का दिन बनावे फिर सन 1936 में 12 से 14 एप्रिल तक कॉंग्रेस का 51 अधिवेशन लखनव में आयो जित हुआ इसकी अध्यक्षता जवाहलाल नहरू ने की थी नहरू जी ने इस अफसर पर बड़ी महत्वपूर्ण बात रही मैं संबंद में निश्चित हूँ कि संसार की तता भारत की समस्याओं का समाधान केवल समाजवाग से ही हो सकता है समाजवाग के मामिलें में हालां कि गांधी जी नहरू और जैप्रकाश नारायन में मद्धित था फिर भी नहरूजी और जयप्रकाश नारायन एक दूसरे के काफे निकट थी जयप्रकाश नारायन अपने राजनितिक जीवन के आरंद से ही गांधी जी से प्रभावित थी कॉंग्रेस के एक करमच कारेकर्दा के रूप में उन्होंने गांधी जी के आदर्शों को जीवन में उतारा था जब कॉंग्रेस में समाजवादी विचारधारा का जन्म हुआ तो जैप्रकाश नारायन उसके समर्थक बने उनके अंदर पहले से ही समाजवादी चिंतन चल रहा था आचारे नरिंद्र देव के संपर्क में आने पर उनके इन विचारों को अधिक अभिव्यक्ति में दी बिहार में जब आचारे नरिंद्रदेग की अध्यक्षिता में समाजवादी सोशलिस्ट पार्टी का गठन कॉंग्रिस के अंदर ही हुआ तो जैप्रकाश उस समय प्रमुख विचारकों में से थी उन्हें इस पार्टी का संगठन मंत्री बनाया गया था संगठन मंत्री के रूप में जैप्रकाश नारायन ने पूरे तेश का दोरा किया और सभी प्रमुख व्रांतों ने पार्टी की शाखाए स्थाबित की इसके बाद कॉंग्रिस समाजवादी दल का गेंद्रिय कार्याले बनारस में रखा गया प्रधान मंत्री के रूप में जय प्रकाश नारायन ने आचारे नरिंद्र देव के साथ इस पार्टी का सफलता पूर्वक संचालन शुरू किया एप्रिल 1935 में लॉड विलिंडन का कारेकाल समाप्त हुआ और उनकी जगा लॉड लिनलित को भारत के वोई सुराय बन कर आए लॉड लिनलित को भारत से काफी परिचित थे वो इससे पहले कृशी आयोग के अध्यक्ष बन कर आये थे और उन्होंने यहां की समस्याओं से परिचय प्राप्त किया था इसी बीच इंडिया एक्ट 1935 लाया गया जिसमें बिटिश कालीन भारत को ग्यारह प्रांतों में बाटा गया था ये प्रांत थे मद्रास, बंबई, बंगाल, सहित प्रांथ, पंजाब, बिहार, मध्यकांथ, असम, सरहदिकांथ, औरिसा और सिन्थ इस एक्ट के तहट विटिश सरकार ने भारत की स्वराज्य की मांगत नहीं स्विकार की थी पर शासन व्यवस्था में भारतियों की भागीदारी को स्विकार किया था किन्टु इस एक्ट का सबसे आपत पिचनक अंश साम्प्रताइक बंधवारा था इसके फलसुरू मुस्लिम भी को बढ़ावा मिला जिसके नेता मुहम्मद अली जिन्ना थे अंग्रेस चाहते थे कि इस तरह पूद डालने से ये लोग कमजोर पर जाएंगी लेकिन अनेक मुस्लिम नेता कॉंग्रेस के साथ थी और वो देश में एक्टा बनाए रखना चाहते थी इनमें मौलाना अबुन कलाम आजाद की पूमक होने का थी मौलाना आजाद का सारवजनिक जीवन 1909 में उनके पिता की मृत्यों के बाद शुरूप हो चुका था तब वो अपने पिता की तरह लोगों को मुस्लिम धर्म की शिक्षा दीक्षा देते थी उसी दरान मौलाना आजाद को लगा कि देश की राशनितिक स्वाधिनिता की लड़ाई में हिंदुस्तान के मुसल्मानों को पूरा-पूरा सहुग देना चाहिए इसके लिए जन्मत तयार करना चाहिए और इसके लिए एक पत्रिका का होना बहुत जरूरी है इसी विचार से प्रिद्ध होकर उन्हीं ने जून 1912 में कलकत्य से अल्हिलाल पत्रिका का पहला अंक प्रकाशक किया अल्हिलाल बड़ी जल्डी लोकप्रिय हो गया और बिटिश सरकार भी बेचैन हो उथी सरकार ने 2000 रुपए की जमानत मांगी ताकि अल्हिलाल के आवास थीनी पर जाए पर ऐसा नहीं हुआ अल्हिलाल में जन साधारण में एक नई ग्रांतिकारी हलचल बैदा कर दी आखिर सन 1915 में बिटिश सरकार ने अल्हिलाल चापे खाने पर कब्जा कर लिया और प्रताशन बंद हो गया सन 1916 में मौलाना आजाद में अल्बाग नाम से एक नया अख़बार शुरू किया पर बिटिश हुकूमत में उसे भी बंद करा दिया और मौलाना आजाद को कलकत्ता छोड़ने पर मजबूर कर दिया पंचाब दिल्ली उत्तरपदेश और बंबई में भी मौलाना आजाद के प्रवेश पर रोक लगा दी गई थी मजबूर होकर वो पिहार गए और राची में रहने लगे राची में उन्हें सरकार ने नजर्बंद कर दिया और छे महीने तक वो खैट रहे नजर्बंदी के समय में मौलाना आजाद थी दो बहत्वकूर्ण पुस्तकों की रचना थी भुबारे खातर में उन्हें अपने जीवन के सर्स्परान लिखे दूसरी पुस्तक कुरान शरीत पर लिखी टिपने थी जो मौलाना आजाद थी भार्मिक और दाशनिक विद्वत्वता का परिचैना थी सन 1920 में नजर्बंदी से रिहा होने पर मौलाना आजाद कॉंग्रिस में आ थे उन्होंने महात्मा गांधी के सत्या ग्रह संदेश को देश के कौने कौने में पहुँचाया मौलाना आजाद भाषण कला में इतने निपुन थे कि उसके फलसुरूप देश के शेहरों और गाउं की मुस्लिम जनता के दिल में आजादी के प्रती जबरदस्थ चेतना पैदा हुई सन 1921 में अन्ने कांग्रिसी नेताओं के साथ मौलाना आजाद को भी दिरफदार किया गया उन्हें एक साल की सजा दी गई लेकिन उस वक्त अदालत में उन्होंने जो बयान दिया था वो आज भी उनके राश्ट प्रेम और विद्वता की मिसाल है उन्होंने बयान के अंत में कहा था मेरा यकीन है के आजादी इनसान का खुदादात हक है गुलामी की जंजीनों के लिए चाहे जितने खुबसूरत अलफास दिये जाएं फिर भी गुलामी तो गुलामी है और वो खुदा वा खुदरत के कानून के खिलाफ है अपने मुख को गुलामी से नजाद दिलाना मेरा फर्ज है सन 1923 में कॉंग्रेस के दिल्ली अधिवेशन में उन्हें अध्यक्ष बनाया गया था उस समय उन्होंने कॉंग्रेस को संधशत करने में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिकाने भाई थी सन 1930 में कॉंग्रेस अध्यक्ष जवाहला नहरू की गिरफ़तारी पर मौलाना आजाद को अध्यक्ष नामज़त किया गया पर कुछी समय में उन्हें भी गिरफ़तार कर लिया गया था मौलाना आजाद जहां गांधी जी के अनुयाई थे वहीं उनकी राष्ट्रिता खरे सोने की तरह जगमगाती थी यही कारण था कि मुस्लिम लीग के लाग प्रलोगनों के बावजूद थी वो अपने राष्ट्रिय विचारों को छोड़ नहीं सके सन 1937 के चुनावों में कॉंग्रेस की जीत थी और मुस्लिम लीग को विशेश सफलता नहीं दी हाला कि मुस्लिम लीग भारत के मुसल्मानों का प्रतिनिध्व करने वादी एक मात्र संस्ता होने का दावा नहीं कर सकती थी पर उसके कत्टर लेता पीछे हटने वाले नहीं थी इन नेताओं में मुहम्मद अली जिन्ना कमुख थे जो ये कहते थे कि भारत में लोकतंथ नहीं होना चाहिए जवाहलाल नहरू ने इस मामले में जिन्ना साथ से मुलाकाद और लीग के साथ समझाता करने का प्रहत ने किया पर उससे कोई नपीजा नहीं उतला इस समय अंतरराष्ट्री परिस्थिती बड़ी तेजी से बदल रही थी दूसरे विश्वयुद्ध के बादल मंडरा नहीं लेगे थी इधर जापान ने चीन पर हमला कर दिया था उधर अबिसीनिया और स्पेन में युद्ध जारी था भारतियों की साहनुपूती गगती शीर शक्तियों के साथ थी इसलिए कलकत्य में कॉंग्रस कमिटी की मीटिंग में जापानी हमले की मिंदा की जई 19 जन्वरी 1938 को बार्दोली के निकट हरीपुरा ग्राम में सुभाष चंद्र बोस के सभापतित्व में कॉंग्रस का अधिवेशन शुरू हुआ सुभाष चंद्र बोस कुछी दिन पहले जेल से छूटे थे उन्हेंने अपने भाषन में चेतावने दी के विश्वयुद का खत्रा नजदीखी है सुभाष चंद्र बोस अब तक एक स्वतंथ और सहसी नेता के रूप में उभर कर आ चुके थे नवयुवकों, मस्दूरों और किसानों ने फृदय से उन्हें अपना नेता मान दिया था यही कारण था कि कॉंग्रेस की सदस्यता में भी नौ गुनी वृद्धी हुई सुभाष चंद्र बोस ने भरसक प्रत्न किया कि जिन्ना साब से सुला हो जाए और सारा राष्ट्र एक हो जाए उन्होंने जिन्ना को विश्वास दिलाया कि वो मुसल्मानों के हितों के प्रती उसी प्रकार सजग और साफधान है जिस तरह दूसरों के लिए कॉंग्रेस हिंदू का नहीं सारे देश का विचार मंज है लेकिन जिन्ना ने अनेक जूटे दावों और आरोपों द्वारा यही सिद्ध किया कि कॉंग्रेस हिंदूओं की और मुसलिम लीग मुसल्मानों की संस्था है सुभाष चंद्र बोस के लाख प्रैपनों के बावजूद भी जिन्ना अपने इरादों से टस से मस नहीं हुए जब सुभाष चंद्र बोस चटकाओं के दौरे पर गए तो मुसलिम लीग के समर्थकों ने उन पर पत्थराव किया उन्हें नामूली चोटे आई फिर भी उन्होंने चनता से यही अपील की कि वो धैर और आत्मसायन का परिचाय दे घृणा को इसी तरह दूर किया जा सकता है किन्तो इसके उत्तर में मुसलिम लीग ने घृणा और भेदभाव की दिवार ही खड़ी की सन 1949 में त्रिपुरी में कॉंग्रिस अधिवेशन के अध्यक्षपत के लिए सर्वसम्मती से निर्णे नहीं हो सका और सुभाष चंद्रबोस तथा पट्टाभी सीता रमयय के बीच चुना हुआ पट्टाभी सीता रमयय को गांधी जी का समर्थन प्राप्त था पट्टाभी सीता रमयय ने विद्यार्थी जीवन से ही उच आदर्शों का पालन किया और राष्ट्रिता के गुणों को अपनाया सन 1907 में बंबई के कॉंग्रिस अधिवेशन में उन्होंने स्वदेशी आंदोलन के बारे में भाषन दिया तो उससे कॉंग्रेस के सभी निता बहुत प्रभावित हुई फिर वो कॉंग्रेस के सभी अधिवेशनों में भाग लेने लगे आंध्रप्रदेश में कॉंग्रेस का प्रचार करने में पट्टाभी सीता रमयय ने महत्वपूर्ण भूमिकाने भाई हिंदू मुस्लिम एक्ता के लिए भी वो बराबर प्रेट अगरते रहे डॉक्टर पट्टाभी सीता रमयय कॉंग्रेस के सर्व प्रथम इतिहास कार माने जाते हैं 1935 में कॉंग्रेस की स्वर्ण जैंति के अफसर पर कॉंग्रेस के इतिहास का महान घ्रंथ उन्होंने कॉंग्रेस अध्वक्ष को भीच किया उस घ्रंथ के प्रकाशित होने पर न केवल 10,000 प्रथियां हाथों हाथ बिग गई बलकि हिंदी, पुर्दू, मराथी, पोडिया, तेलुगू, कन्नर और मल्यालम भाषाओं में उसका अनुवाद भी हुआ सन 1949 की त्रिपुरी कॉंग्रिस में अध्यक्षपत के चुनाव में पट्था भी सीता रमय्या को 1376 मत मिले, जबकि सुभाष चंद्र बोष को 1575 मत मिले, पट्था भी हार गए और सुभाष जीत गए इस समय हालांकि गांधी जी कॉंग्रिस से अलग थे, लेकिन उस पर अपना प्रभाव वो बराबर बनाये हुए थे यही कारण था कि पट्थावी की हार पर उन्होंने कहा था यह पट्थावी की नहीं, मेरी हार है त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष बोस को तेज बुखार था उन्हें स्ट्रेचर पर लाया गया था और अधिवेशन की कारवाई इसी तरह चलाई गए किन्तु अधिवेशन में सुभाष समर्थक और गांधी समर्थक दल खुल कर सामने आ गए सुभाष बोस की चय किनारे लगी इससे गांधी समर्थक दल को बड़ी मिराशा हुई गांधी जी ने पर्थाभी की हार से यहां तक कह दिया कॉंग्रेस अब भैष्ट संगठन हो गया है अब मुझे जरा भी संदे नहीं है कि कॉंग्रेस के लोग उन सिध्धानतों और नीतियों को नहीं मानते हैं जिनका मैं समर्थन करता हूँ कारे कारणी के 15 सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया सुभाष चंद्रबोस ने मध्भेद दूर करने और स्थिती स्पष्ट करने के इरादे से गांधी, जवाहर, कृपलाने आदी अनेग मेताओं को पत्र लिखे लेकिन उससे कोई लाब नहीं हुआ अंत में सुभाष चंद्रबोस ने अध्यक्षपत से इस्तीफा दे दिया और कॉंग्रेस के अंदर ही एक नया बल बना लिया फॉर्वर्ट ब्लॉक उन्हेंने स्पष्ट कहा इस प्रकार फॉर्वर्ट ब्लॉक बड़ी प्रेजी से काम करने लगा किन्तु कॉंग्रेस में एक बार फिर चक्राव की स्थित्या उत्पन नहों गई 14 सितंबर 1949 को कॉंग्रेस कारेसमिती की बैठट में जिन्ना साथ को भी आमंत्रत किया गया था लेकिन वो नहीं आये कारेसमिती की इस बैठट में जहां फासिस्ट वाद और नाजीवाद के निंदा की गई वहीं भारत के वोयसरोय और प्रिटिश सरकार द्वारा उठाये कए कद्मों के प्रती भी विरोत प्रगट किया गया कॉंग्रेस ने सहयोग देना स्वीकार किया लेकिन पुछ शर्तें भी रखी ये कहा गया कि भारत ऐसे युद्ध में सहयोग नहीं दे सकता जिसका उद्देश्य तो लोकतंत्र और स्वतंतता बताया जा रहा है पर स्वयम भारत में मामूली नागरिक स्वतंतता तक छीन ली गई है कॉंग्रेस के इस रवये के कारण प्रांतों के गवर्नरों और मंत्रियों में खीजा तानी बढ़ने लगी थी 22 अक्टूबर को कॉंग्रेस कार्य समिति ने सभी मंत्री मंडलों को त्याक पत्र देने की हिदायत दी और नवंबर के पहले हफ़ते में सभी ने इस्तीफे दे दिये मंत्री मंडलों के इस्तीफे के तुरंत बाद ही ब्रिटिश शासन ने फिर से अपना दमन चक्र शुरू कर दिया गिरफ्तारियां शुरू हो गई और जुलूसों पर गोलियां और लाठियां बरसने लगी एक ओर जबकि कॉंग्रेस ब्रिटिश नीतियों का विरोत कर रही थी और स्वतंतुरता की मांग कर रही थी लाहौर में मार्च 1940 में आयोजित मुस्लिम लीग के अधिवेशन में मुहम्मद अली जिना ने स्पर्ष्ट शब्दों में कहा मुसल्मान माइनरिटी नहीं है वे पौम है उन्हें घर चाहिए एक इलाका चाहिए और एक मुल्क चाहिए वो एक तरह से पाकिस्तान की मांग कर रहे थे जिनना चाहते थे कि कॉंग्रेस पाकिस्तान और हिंदुस्तान की बात को सिध्धान्थ तहा स्वीकार कर ले बाखी बातें बात में तैकी जा सकेंगी इधर 19 और 20 मार्च 1940 को बिहार में रामगड़ में कॉंग्रेस का अधिवेशन मौलाना अबुल कलाम आजाद की अध्यक्षता में हुआ इस अधिवेशन में पर्चे बाटे जा रहे थे कि हमारा कर्तव वे है ना एक पाई ना एक भाई ना कोई माल यानि ना हम युद्ध के लिए एक पाई देंगे, फौच में भरती होने के लिए ना एक भाई देंगे और ना सेना के लिए सामान देंगे इस फैसले से ब्रिटिश सरकार घबरा उठी थी, वो चाहती थी कि खुद बच निकले और भारत को युद्ध में जूपते उसने मुस्लिम लीग को अपनी और मिलाना चाहा, पर सफलता नहीं मिली रामगर अधिवेशन में चार महत्वपूर निर्नलिये गए हर रोज खदर कातें और पहने, छुआ छूट की भावना खत्म कर दे कॉंग्रेस समिती अपने को सत्या ग्रह समिती में बदल ले और पूर्ण स्वतंत्रता ही कॉंग्रेस का उद्देश्य है अपने अध्धक्षिये भाशन में मौलाना आजाद ने कहा था हमारी काम्याबी का इहिसार तीन बातों पर है इतिहाद, डिसिप्लिन और महत्मा गांधी की रहनुमाई में मुकम्मल यकीन हमें इस वक्त का सही इस्तिमाल करना है अपने आपको हिंदुस्तानियों के लाइख साबित करना है दूसरी और भारत की स्वतमत्ता के कटर विरोधी और पक के सामराज जिवादी विंस्टिन चर्चिल ने ब्रटन के प्रधानमंत्री का पर्द संभाद लिया था चर्चिल की दुरभावना का नुमान इसी से लगाया जा सकता है कि उसने भारतिये मामलों का मंत्री एमरी को बनाया था जो चर्चिल का पक्का शिश्य था और भारत का कट्टर विरोधी भी चर्चिल ने एमरी से कहा था जल्दी या देर से तुम्हें कांधी, इंडिन कॉंग्रेस और उनके विचारों को पैर से कुचलना ही होगा कॉंग्रेस में कुछ ऐसी नेता भी थे जो सरकार के दमन्चक्र को देखकर समझोधा वादी रुख अपनाना चाहते थे चक्रवर्ती राजकोपलाचारी इस विचार के प्रमुख नेता थे उनका कहना था कि अभी ब्रिजिश सरकार इतना करे कि सिध्धांत रूप में पूर्न स्वतंतरता को मांद ली पर कारे रूप में 1935 के इंडिया एक्च के अंदर ही केंद्र में विभिन्न दलों की राष्टी सरकार बनाई जाए वोईसुराय रहे पर शक्ती इस सरकार के हाथ में रहे तो कॉंग्रेस सरकार को लड़ाई चलाने में मदद देगी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी महान कूर्ट नितिग्य और कुशल राशनीता थे महात्मा गांधी के आवाहन पर सन 1919 में सत्याग्रह आंदोलन में और 1920 में असहयोग आंदोलन में उन्होंने सक्रिय रूप से भाग लिया था जिन दिनों गांधी जी जेल में थे उनके पत्र यंग इंडिया का सम्पादन चक्रवर्ती राजगोपालाचारी नहीं किया था सन 1937 में मदरास राज्य की अंतरिम कॉंग्रेस सरकार के प्रधान मंत्री भी राजगोपालाचारी ही बने थे किन्तु नवंबर 1949 में कॉंग्रेस के निर्णे के अनुसार इन्होंने भी प्रधान मंत्री पत्से त्याकपत्र दे दिया था राजगोपालाचारी कॉंग्रेस के महासचिफ और कार्य समिती के सदस्य के रूप में भी कई वर्षों तक काम कर चुके थी सन 1940 में अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमिटी की मीटिंग पूना में हुई वहां उन्होंने द्वितिये महायुद्ध के दौरान ब्रिटिश सरकार की भूमी का संबंधी अपना प्रस्ताव रखा किन्तु गांधी जी ने इस प्रस्ताव का विरूद किया उनका कहना था कि इस प्रकार युद्ध के कारे में शिरकत करने से अहिंसा की नीधी तूट चाएगी दौरान ब्रिटिये महायुद्ध में भारत की भूमिका के बारे में उस समय नेताओं में काफी मतभीद था मौलाना आजाद ने लिखा है कि कॉंग्रेस के इतिहास में ये बहुत ही काटे का समय था पर इससे भी अधिक खतरनाक बात ये थी कि हम लोगों में इस संबंध में मतभीद थे मैंने कॉंग्रेस के प्रधान की हैसियत से स्पष्ट रूप से खोशना कर दी थी कि भारतीय राष्ट्री कॉंग्रेस शांतिवादी संगठन नहीं है बलकि भारत की स्वतंतरता प्राप्त करने के लिए बनाई कई संस्था है गांधी जी के लिए ये प्रश्ण शांतिवाद का था नकी भारत की स्वतंतरता का पर गांधी जी की बात सब को मानने नहीं थी आरंब में जवाहरलाल महरू, सरदार पटेल, राजकुपालाचारी तथा खान अब्दुलगफार खान सभी मौलाना आजाद के विचारों से सहमत थी राजेंद्र प्रसाद, आचारे कृपलानी और शंकरदेव पूरी तरह से गांधी जी के साथ थे किंतु बात में एक दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का एक पत्र मौलाना आजाद को मिला जिसमें लिखा था कि वे युद्ध के संबंध में गांधी जी के विचारों में द्रड़ता के साथ विश्वास रखते हैं और चाहते हैं कि कॉंग्रेस उसी पर बनी रहे यदि आप इस स्थिती से सहमत न हूँ तो इस पत्र को कारे समिती की सदस्यता से उनका इस्तीफा समझें पत्र को पढ़कर मौलाना आजाद स्तब्द रह गए क्यूंकि उसमें नीचे जवाहलाल नहरू, राजकुपालाचारी, आसफ अली, सेद महमूद, अब्दुलगफार खान तक के दस्तखत दे मौलाना आजाद को इससे बड़ी ठेस लगी कि जो लोग अब तक उनके समर्थक थे, अब ऐसा पत्र लिख रहे हैं बस उन्होंने फोरण लिख दिया कि मैं आप लोगों से सहमत हूँ इस बीच एक रोचक घटना हुई गांधी जी जब लॉड लिलिद को से मिले तोनुने कहा अंग्रेजों को हतियार छोड़ कर आध्यात्मिक शांती से हिटलर का मुगाबला करना चाहिए लॉड लिलिद कोको ये सुझाव बढ़ा असाधारन और आश्चरे चनक लगा वो चकित रह गए आमतोर से वो घंटी बजा कर ADC को बुलाते थे और उसे कहते थे कि गांधी जी को उनकी कार्टक छोड़ाए पर इस बार ना उन्होंने घंटी बजाई ना ADC को बुलाया नतीजा ये हुआ कि गांधी जी चले तो वोईसराय एक दम मौन जड़वत से खड़े थे गांधी जी को अकेले ही अपने आप अपनी कार्टक आना पड़ा जब अंग्रेजों ने कॉंग्रेस का सहयोग प्रस्ताव अस्विकार कर दिया तो गांधी जी ने सीमित रूप से सविनाय अवग्या आंदोलन की बात सूची कारण ये था कि उस समय लड़ने का इससे बेहतर तरीका और कोई नहीं था गांधी जी ने सुझाव दिया कि हिंदुस्तान के लड़ाई में घसीटे जाने का प्रतेक नर्नारी को व्यक्तिकत विरोध प्रदर्शित करना चाहिए वे खुले आम कहें कि युद्ध से हमारा कोई सरोकार नहीं है और अपने आपको गिरफतार करा दें इस आंदोलन में प्रतम वयक्तिक सत्याग्रही जवारलाल नहरू होने वाले थे लेकिन सत्याग्रही करने से पहले ही एक भाषण के कारण बुझ जेल भेश दिये गए तब प्रतम वयक्तिक सत्याग्रही विनोबा भावे को चुना गया सत्रा अक्टूबर 1940 को वर्धा से आज किलोमीटर दूर पवनार गाउं में विनोबा भावे ने युद्ध विरोधी भाषण दिया और सत्याग्रह आरंभ किया आखिर 21 अक्टूबर को उन्हें गिरफतार करके जेल में बंद कर दिया गया इसके बाद देश भर में लोग गिरफतारियां देने लगी वो गिरफतार होते हुए कहते थे कि इस लड़ाई में मदद देना हराम है गांधी जी स्वैम उसूची को देखते थे जो सविनाय अवग्या आंदोलन में भाग लेना चाहते थे वो उन नामों को तैय करते थे और पुलिस को वो सूचना भिजवा देते थे कि वो कब और कहां युद्ध विरूधी सांकेतिक आंदोलन करने आ रहे हैं 17 नवंबर को सरदार पटेल को गिरफतार किया गया चार दिसंबर को चक्रवर्ती राजगुपालाचारी ने अपने गिरफतारी दी और उन्हें एक वर्ष कैद के सजा दी गई 30 दिसंबर को मौलाना आज़ाद इलहबाद में जब सवेरे सवेरे एक चाय घर में चाय पिने जा रहे थे कि तभी पुलिस सुप्रिंटेंडन्ट में उन्हें वारंट दिखाया और आदा बर्ष किया मौलाना ने कहा मौलाना आज़ाद को दो साल कैद की सजा दी गई थी सविनए अवग्या आंदोलन में गिरफतार होकर सजा पाने वाले अन्य लोगों में पंडित गोविन वल्लपंत आचारे नरेंद्र देव एस सत्यमूर्ति रविशंकर शुक्ला आदी नेता थे उधर मौलाना आज़ाद के गिरफतार हो जाने के कारण गांधी जी ने कॉंग्रेस में न होते हुए भी कॉंग्रेस अध्यक्ष का काम संभाल लिया था उन्होंने अपनी सहायता के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाथ और आचारे कृपलानी को वर्धा बुला लिया था उस समय के उग्र राष्ट्रवादी नेताओं ने सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में अखिल भारतिय समझोता विरोधी सम्मेलन किया जिसमें उन्होंने ब्रिटिश सरकार से समझोता ना करने की मांग की सुभाष चंद्र बोस के युद्ध विरोधी विचारों के कारण ब्रिटिश सरकार ने उन्हें गिरफतार करके जेल भीश दिया उत्तर प्रदेश में वयक्तिक सत्यागरी ने जन आंदोलन का रूप ले लिया था और इस कारण वहां ब्रिटिश शासन का दमन चक्र जोरों से चला था बिहार में मुस्लिम लीग के प्रभाव से साम्प्रदायक तनाव बढ़ गया गांधी जी चाहते थी कि देश स्वतंत्र हो जाए शेश समस्याएं अपने घर की हैं और इन्हें घर की लोग मिलकर सुलचा लेंगे परन्तु अंग्रेश नहीं चाहते थी कि भारत एक हो सके सरतेश भादूर सप्रू के अध्यक्षुता में एक निर्दलिय सम्मेलन बुलाया किया इसका उद्देश ये था कि साम्प्रदायक सदभाव पैदा हो सके कुछ सुचाफ पेश किये गए पर सरकार भाला उन्हें क्यों स्वीकार करने लगी इससे वातावरण और बिगड़ने लगा उधर ब्रिटन और अमरीका ने एक चार्टर जारी किया जिसमें कहा गया था कि वे इस बात का वचन देते हैं कि इसका पालन किया जाएगा चार्टर में कहा गया था कि वे समस्त जनों के इस अधिकार का सम्मान करते हैं कि वे स्वेच्छा से ऐसी सरकार का गठन करें जिसके अधीन वे रहना पसंद करते हैं और प्रिटिश तथा अमरीकी सरकारें आकांक्षा करती हैं कि उन जनों को सार्वभौम सत्ता और स्वशासन का अधिकार पुना दे दिया जाए जिन्हें जबरदस्ती उनसे अलग किया हुआ है इस चार्टर से भारतियों को आशा के किरन दिखाई दी किन्तु चर्चिल ने एक बक्तव विदे कर वो आशा धूमिल कर दी उसने कहा कि ये चार्टर भारत पर लागों नहीं होता है चर्चिल के इस बयान से लोग समझ गए कि वो कभी भारत को आजादी नहीं देगा भारतिये नेताओं ने चर्चिल के बयान पर विचार विमर्ष करके निर्णे किया कि उन्हें स्वतंतुरता आंदोलन तेजी से चलाना होगा दूसरी ओर भारतिये ब्रिटिश शासक ने चर्चिल के बयान का यही अर्थ लगाया कि चर्चिल चाहते हैं कि भारत के आंदोलनों को बुरी तरह कुचल दिया जाए तो भारतियों का आजादी का जूश काफी हद तक ठंडा पढ़ जाएका इस कारण ब्रिटिश सरकार ने अपने दमन चक्र को तीवर गती से चला दिया 14 सितंबर 1949 को कॉंग्रेस कारेसमिती की बैठट में जिन्ना साब को भी आमंत्रत किया गया था लेकिन वो नहीं आये कारेसमिती की इस पैठट में जहां फासिस्ट वाद और नाजी वाद की निंदा की गई वहें भारत के वोईसुराय और प्रिटिश सरकार द्वारा उठाए कए अद्मों के प्रती भी विरोत प्रगट किया गया कॉंग्रेस ने सहयोग देना स्वीकार किया लेकिन कुछ शर्ते भी रखी ये कहा गया कि भारत ऐसे युद्ध में सहयोग नहीं दे सकता जिसका उद्देश्य तो लोकतंत्र और स्वतंत्ता बताया जा रहा है पर स्वयम भारत में मामूली नागरिक स्वतंतता तक छीन भी गई है कॉंग्रेस के इस रवये के कारण प्रांतों के गवर्नरों और मंत्रियों में खीचा तानी बढ़ने लगी थी 22 अक्टूबर को कॉंग्रेस कारे समिति ने सभी मंत्रि मंडलों को ट्याक पत्र देने की हिदायत दी और नवंबर के पहले हफ़ते में सभी ने इस्तीफे दे दिये मंत्री मंडलों के स्तीफे के तुरंत बाद ही ब्रिटिश शासिन ने फिर से अपना दमन चक्र शुरू कर दिया गिरफ्तारियां शुरू हो गई और जुलूसों पर गोनियां और लाठियां बरसने लगी एक और जबकि कॉंग्रेस ब्रिटिश नीतियों का विरोत कर रही थी और स्वतंत्रता की मांग कर रही थी लाहॉर में मार्च 1940 में आयोजित मुस्लिम लीग के अधिवेशन में मुहम्मद अले जिना ने स्पष्ट शब्दों में कहा मुसल्मान माइनरिटी नहीं है वे पौम है उन्हें घर चाहिए एक इलाका चाहिए और एक मुल्क चाहिए वो एक तरह से पाकिस्तान की मांग कर रहे थे जिनना चाहते थे कि कॉंग्रेस पाकिस्तान और हिंदुस्तान की बात को सिध्धान्त तहा स्विकार कर ले बाखी बातें बाद में तैकी जा सकेंगी इधर 19 और 20 मार्च 1940 को बिहार में रामगड़ में कॉंगर्स का अधिवेशन मौलाना अबुल कलाम आजाद के अध्यक्षता में हुआ इस अधिवेशन में पर्चे बाड़े जा रहे थे कि हमारा कर्दव्य है ना एक पाई ना एक भाई ना कोई माल यानि ना हम युद्ध के लिए एक पाई देंगे, फौच में भरती होने के लिए ना एक भाई देंगे और ना सेना के लिए सामान देंगे इस फैसले से ब्रिटिश सरकार घबरा उठी थी, वो चाहती थी कि खुद बच निकले और भारत को युद्ध में छूंगते उसने मुस्लिम लीग को अपनी और मिलाना चाहा, पर सफलता नहीं मिली रामगर अधिवेशन में चार महत्वपूर निर्ने लिये गए हर रोज खदर कातें और पहने, छुआ छूत की भावना खत्म कर दे कॉंग्रेस समिती अपने को सत्या ग्रह समिती में बदल ले और उन स्वतंत्रता ही कॉंग्रेस का उद्देश्य है अपने अध्यक्षिये भाशन में मौलाना आजाद ने कहा था हमारी काम्यावी का इहिसार तीन बात उपर है इतिहार, डिसिप्लिन और महत्मा गांधी की रहनुमाई में मुकम्मल यकीन हमें इस वक्त का सही इस्तिमाल करना है अपने आपको हिंदुस्तानियों के लायक साबित करना है दूसरी और भारत की स्वतंत्ता के कट्टर विरोधी और पक्के सामराज़ जिवादी विंस्टिन चर्चिल ने ब्रटिन के प्रधानमंत्री का पद संभाल लिया था चर्चिल की दुर्भावना का नुमान इसी से लगाया जा सकता है कि उसने भारतीय मामलों का मंत्री एमरी को बनाया था जो चर्चिल का पक्का शिश्य था और भारत का कट्टर विरोधी भी चर्चिल ने एमरी से कहा था जल्दी या देर से तुम्हें कांधी, इंजिन कॉंग्रेस और उनके विचारों को पैर से कुचलना ही होगा कॉंग्रेस में कुछ ऐसी नेता भी थे, जो सरकार के दमन्चक्र को देखकर समझादा वादी रुख अपनाना चाहते थे चक्रवर्ती राजकुपलाचारी इस विचार के प्रमुख नेता थे उनका कहना था कि अभी ब्रिजिश सरकार इतना करे कि सिध्धान्त रूप में पूर्न स्वतंतरता को मांद ली पर कारे रूप में 1935 के इंडिया एक्ट के अंदर ही केंद्र में विभिन्न दलों की राष्टी सरकार बनाई जाए वो इस वराय रहे पर शक्ती इस सरकार के हाथ में रहे तो कॉंग्रेस सरकार को लड़ाई चलाने में मदद देगी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी महान कूर्ट नितिग्य और कुशल राशनीता थे महात्मा गांधी के आवाहन पर सन 1919 में सत्याग्रह आंदोलन में और 1920 में असहयोग आंदोलन में उन्होंने सक्रिय रूप से भाग लिया था जिन दिनों गांधी जी जेल में थे उनके पत्र यंग इंडिया का सम्पादन चक्रवर्ती राजगोपालाचारी नहीं किया था सन 1937 में मदरास राज्य की अंतरम कॉंग्रेस सरकार के प्रधान मंत्री भी राजगोपालाचारी ही बने थे किन्तु नवंबर 1949 में कॉंग्रेस के निर्णे के अनुसार इन्होंने भी प्रधान मंत्री पत्से त्यागपत्र दे दिया था राजगोपालाचारी कॉंग्रेस के महासचिफ और कारे समिती के सदस्य के रूप में भी कई वर्षों तक काम कर चुके थे सन 1940 में अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमिटी की मीटिंग पूना में हुई वहां उन्होंने द्वितिये महायुद्ध के दौरान ब्रिटिश सरकार की भूमिका संबंधी अपना प्रस्ताव रखा किन्तु गांधी जी ने इस प्रस्ताव का विरोध किया उनका कहना था कि इस प्रकार युद्ध के कारे में शिरकत करने से अहिंसा की नीधी तूट जाएगी दौरान ब्रिटिये महायुद्ध में भारत की भूमिका के बारे में उस समय नेताओं में काफी मतभित था मौलाना आजाद ने लिखा है कि कॉंग्रेस के इतिहास में ये बहुत ही कांटे का समय था पर इससे भी अधिक खतरनाक बात ये थी कि हम लोगों में इस संबंध में मतभित थे मैंने कॉंग्रेस के प्रधान की हैसियत से स्पष्ट रूप से घोशना कर दी थी कि भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस शांतिवादी संगठन नहीं है बलकि भारत की स्वतंतरता प्राप्त करने के लिए बनाई कई संस्था है गांधी जी के लिए ये प्रश्ण शांतिवाद का था ना कि भारत की स्वतंतरता का पर गांधी जी की बात सब को मानने नहीं थी आरंब में जवाहरलाल नहरू, सरदार पटेल, राजकुपलाचारी तथा खान अब्दिलगफार खान सभी मौलाना आजाद के विचारों से सहमत थी राजेंद्र प्रसाद, आचारे कृपलानी और शंकरदेव पूरे तरह से गांधी जी के साथ थे किन्तु बात में एक दिन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का एक पत्र मौलाना आजाद को मिला जिसमें लिखा था कि वे युद्ध के संबंध में गांधी जी के विचारों में दृड़ता के साथ विश्वास रखते हैं और चाहते हैं कि कॉंग्रेस उसी पर बनी रहे यदि आप इस स्थिती से सहमत न हूँ तो इस पत्र को कारे समिते की सदस्यता से उनका इस्तीफा समझें पत्र को पढ़कर मौलाना आजाद स्तब्द रह गए क्यूंकि उसमें नीचे जवाहलाल नहरू, राजकुपालाचारी, आसफ अली, सेयद महमूद, अब्दुलगफार खान तक के दस्तखत दे मौलाना आजाद को इससे बड़ी ठेस लगी कि जो लोग अब तक उनके समर्थक थे, अब ऐसा पत्र लिख रहे हैं बस उन्होंने फोरण लिख दिया कि मैं आप लोगों से सहमत हूँ इस बीच एक रोचक घटना हुई, गांधी जी जब लौड लिलिट को से मिले तो उन्होंने कहा अंग्रेजों को हतियार छोड़ कर आध्यात्मिक शांती से हिटलर का मुगाबला करना चाहिए लौड लिलिट को को ये सुझाव बढ़ा असाधारण और आश्चर्य चनक लगा वो चकित रह गए, आमतर से वो घंटी बजा कर ADC को बुलाते थे और उसे कहते थे कि गांधी जी को उनकी कार्थक छोड़ाए पर इस बार ना उन्होंने घंटी बजाई ना ADC को बुलाया नतीजा ये हुआ कि गांधी जी चले तो वोईस राय एक दम मौन जड़वत से खड़े थे गांधी जी को अकेले ही अपने आप अपने कार्थक आना पड़ा जब अंग्रेजों ने कॉंग्रेस का सहयोग प्रस्ताव अस्विकार कर दिया तो गांधी जी ने सीमित रूप से सविनाय अवग्या आंदोलन की बात सूची कारण ये था कि उस समय लड़ने का इस से बेहतर तरीका और कोई नहीं था गांधी जी ने सुझाव दिया कि हिंदुस्तान के लड़ाई में घसीटे जाने का प्रतेक नर्नारी को व्यक्तिकत विरोध प्रदर्शित करना चाहिए वे खुले आम कहें कि युद्ध से हमारा कोई सरोकार नहीं है और अपने आपको गिरफतार करा दें इस आंदोलन में प्रतम वयक्तिक सत्याग्रही जवारलाल महरू होने वाले थे लेकिन सत्याग्रही करने से पहले ही एक भाषण के कारण बुझ जेल फेच दिये गए तब प्रतम वयक्तिक सत्याग्रही विनोबा भावे को चुना गया 17 अक्टूबर 1940 को वर्धा से 8 किलोमीटर दूर पवनार गाउं में विनोबा भावे ने युद्ध विरोधी भाषण दिया और सत्याग्रह आरंभ किया आखिर 21 अक्टूबर को उन्हें गिरफतार करके जेल में बंद कर दिया गया इसके बाद देश भर में लोग गिरफतारियां देने लगे वो गिरफतार होते हुए कहते थे कि इस लड़ाई में मदद देना हराम है गांधी जी स्वयम उसूची को देखती थे जो सविनाए अवग्या आंदोलन ने भाग लेना चाहते थे वो उन नामों को तैय करते थे और पुलिस को वुसूचना भिजवा देते थे कि वो कब और कहां युद्ध विरोधी सांकेतिक आंदोलन करने आ रहे हैं 17 नवंबर को सरदार पटेल को गिरफतार किया गया चार दिसंबर को चक्रवर्ती राजगुपालाचारी ने अपनी गिरफतारी दी और उन्हें एक वर्ष के सजा दी गई 30 दिसंबर को मौलाना आजाद इलहबाद में जब सवेरे सवेरे एक चाए घर में चाए पीने जा रहे थे कि तभी पुलिस सुपरिंटेंडन्ट ने उन्हें वर्ष दिखाया और आदा बर्ष किया मौलाना ने कहा मौलाना आजाद को दो साल कैट की सजा दी गई थी सविना अवग्या आंदोलन में गिरफतार होकर सजा पाने वाले अन्य लोगों में पंडित गोविन वल्लपंत आचार्य नरंद्र देफ एस सत्यमूर्ती रवी शंकर शुकला आदी नेता थे उधर मौलाना आजाद के गिरफतार हो जाने के कारण गांधी जी ने कॉंग्रेस में न होते हुए भी कॉंग्रेस अध्धिक्ष का काम संभाल लिया था उन्होंने अपनी सहायता के लिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाथ और आचार्य कृपलानी को वर्धा बुला लिया था उस समय के उग्र राष्ट्रवादी नेताउं ने सुभाष चंद्र बोस की अध्धक्षता में अखिल भारतिय समझोता विरोधी सम्मेलन किया जिसमें उन्होंने ब्रिटिश सरकार से समझोता ना करने की मांग की सुभाष चंद्र बोस के युद्ध विरोधी विचारों के कारण ब्रिटिश सरकार ने उन्हें गिरफतार करके जेल भीश दिया उत्तर प्रदेश में वयक्तिक सत्याग्रही ने जन आंदोलन का रूप ले लिया था और इस कारण वहां प्रिटिश श्रासन का दमन चक्र जोरों से चला था बिहार में मुस्लिम लीग के प्रभाव से साम्दुदायक तनाफ बढ़ गया गांधी जी चाहते थी कि देश स्वतंत्र हो जाए शेश समस्याएं अपने घर की हैं और इन्हें घर की लोग मिलकर सुलचा लेंगे परन्तु अंग्रेश नहीं चाहते थी कि भारत एक हो सके सरतेश बहादुर सप्रू के अध्यक्षुता में एक निर्दलिय सम्मेलन बुलाया गया इसका उद्देश ये था कि साम्दुदायक सदभाव पैदा हो सके कुछ सुझाफ पेश किये गए पर सरकार भला उन्हें क्यों स्वीकार करने लगी इससे वातावरण और बिगड़ने लगा उधर ब्रिटन और अमरीका ने एक चार्टर जारी किया जिसमें कहा गया था कि वे इस बात का वचन देते हैं कि इसका पालन किया जाएगा चार्टर में कहा गया था कि वे समस्त जनों के इस अधिकार का सम्मान करते हैं कि वे स्वेच्छा से ऐसी सरकार का गठन करें जिसके अधीन वे रहना पसंद करते हैं और प्रिटिश तथा अमरीकी सरकारें आगांक्षा करती हैं कि उन जनों को सार्वभौम सक्ता और स्वशासन का अधिकार पना दे दिया जाए जिन्हें जबरदस्ती उनसे अलग किया हुआ है इस चार्टर से भारतियों को आशा के किरन दिखाई दी किन्तु चर्चिल ने एक बक्तव विदे कर वो आशा धूमिल कर दी उसने कहा कि ये चार्टर भारत पर लागों नहीं होता है चर्चिल के इस बयान से लोग समझ गए कि वो कभी भारत को आशादी नहीं देगा भारतिये नेताओं ने चर्चिल के बयान पर विचार विमर्ष करके निर्णे किया क्यों है स्वतंतृता आंदोलन तेजी से चलाना होगा दूसरी ओर भारतिये ब्रिटिश शासक ने चर्चिल के बयान का यही अर्थ लगाया कि चर्चिल चाहते हैं कि भारत के आंदोलनों को बुरी तरह कुचल दिया जाए तो भारतियों का आजादी का चूश काफी हद तक ठंडा पड़ जाएका इस कारण ब्रिटिश सरकार ने अपने दमन चक्र को तीव रुगती से चला दिया दूसरे विश्वयुद्ध के विभीशिका बढ़ती जा रही थी हिटलर ने यॉर्प जीतने के बाद रूस पर हमला कर दिया दूसरी ओर जापान ने अमरीका के पर्ल हार्बर पर हमला किया इससे युद्ध सच्चे अर्थों में विश्वयुद्ध में बदल गया जर्मनी की हमले ने युद्ध की सीमाई पूल्व की ओर पढ़ा दिया उधर अमरीका अब तक प्रिटन का मददकार था पर अब उसे स्वयम युद्ध में उतरना पड़ा जापान जितनी तेजी से बढ़कर सिंगापूर तक आ गया था उससे अमरीकी राश्चुकती रूस्विल्ट और प्रिटिश प्रधानमंतरी चर्चिल दोनों ही सहम गए थे अमरीका के प्रिजिनन्ट ने ब्रिटिश प्रधानमंतरी से कहा कि हिंदुस्तानी नेताओं से सुलेह कर लेनी चाहिए ब्रिटिश सरकार भी उस समय अमरीका की इस सलह की एक दम उपेक्षा नहीं कर सकती थी उसने कुछ हद तक अपनी नीती बदलने का फैसला भी कर लिया आखिर ब्रटन ने भारत के प्रती अपना रुख बदला पहले जवाहरलाल नहरू और मौलाना आजाद को जेल से रिहा किया गया दरसल सरकार जानना चाहती थी कि बदलेवे हालात में कॉंग्रेस का रुख कैसा है बाद में धीरे धीरे अन्ने नेताओं को भी छोड़ दिया गया उधर सुभाश चंद्र बोस ने जेल में अंशन कर दिया था उनकी हालत बिगड़ने लेगी तो सरकार को उन्हें बिना शर्त रिहा करना पड़ा किन्तु अब उन्हें अपने ही घर में नजर बंद कर दिया गया था उनके घर पर कड़ा पहरा रहने लगा क्योंकि बिटिश सरकार उनकी उग्रवादी गतिविधियों की प्रती सतर्क थी 27 जन्वरी 1941 की रात लगभग एक बचे सुभाश चंद्र बोस कलकत्ता में अपने एलगिन रोड़ वाले मकान से एक मौलाना की वेश में निकल गए वो इसी वेश में सीधे पेशावर पहुँचे पेशावर से एक कुंगे पठान की वेश में वो अफगानिस्तान पहुँचे जहां से जर्मन दूतावास की मदद से वो जर्मनी की राज़्थानी बरलिन पहुँच गए उनके पास्पोर्ट का नाम ओर्लैंदो माजोटा था जर्मनी में जब हिटलर से मिले तूस ने इनका स्वागत किया और इनकी उजनाओं पर विचार किया हिटलर ने सुभाश चंद्रबोस को पूरी सहायता देने का आश्वासन दिया इसके बाद सुभाश चंद्रबोस इटली भी गए और मुसोलिनी से भीट की जर्मनी वापस लोट कर उन्होंने आजाद हिंद संग और आजाद हिंद फौच की स्थापना की नवंबर 1941 में उन्होंने आजाद हिंद रेडियो की स्थापना की और उसके जरीए धुआ धार प्रचार कार्य आरंब कर दिया भारती नेताओं और ब्रेटिश सरकार को नेताजी सुभाश चंद्रबोस की बारे में अब तक कुछ पता नहीं था इंतु जर्मिनी से आजाद हिंद रेडियो के प्रसार्णों को सुनने के बाद ही उन्हें पता लगा कि वो कहा है मौलाना आजाद लिखते हैं इस बीच जर्मिनी और जापान से जो परचार शुरू हुआ था उसका हिंदुस्तान में बहुत लोगों पर असर पड़ा जापानी वायदों से बहुत लोग आकरशित हुए उन्हें लगा कि जापान हिंदुस्तान की आजादी और एश्याई एक्ता के लिए काम कर रहा है मौलाना आजाद ने सुभाश चंद्र बोस के विदेश चले जाने पर महात्मा गांधी की प्रतिक्रिया के बारे में भी लिखा है उनका कहना है कि मैंने ये भी पाया कि सुभाश चंद्र बोस के रहस्यमय तरीके से जर्मनी चले जाने का गांधी जी के मन पर बड़ा भारी असर पड़ा है पहले बोस के कई काम उन्हें पसंद नहीं आये थे पर अब तो मुझे उनका दृष्टी कोण बदला हुआ लगा उनकी कई बातों से मुझे लगा कि सुभाश चंद्र बोस ने हिंदुस्तान से निकल जाने में जिस साहस और चतुराय का परिचय दिया उसके प्रती उनके मन में प्रशंसा का भाव था सुभाश चंद्र बोस के लिए इस प्रशंसभाव ने अंजा नहीं समूची युद्ध स्थिति के प्रती उनके दृष्टी कोण को प्रभावित किया था उधर जापान में रास बिहारी बोस प्रवासी भारतियों को संगठित कर चुके थे दक्षण पूर्व एशिया में इंडियन इंडिपेंडेंडेंस लीग आजाद हिंद संग के स्थापना हो चुकी थे और स्वयम रास बिहारी उसके अध्यक्ष थे सिंगापर विजय के बाद कैप्टन मोहन सिंग के नित्रत्रो में आजाद हिंद फोश के स्थापना हुई और भारतिय युद्ध बंदियों को उन्हें सौप दिया गया प्रवासी भारतिये तो आजाद हिंद फोश में भड़ती हो रहे थी युद्ध बंदियों के शामिल हो जाने से आजाद हिंद फोज की शक्ति और भी बढ़ गई इसके बाद बैंकोक में आजाद हिंद संग का सम्मेलन हुआ जिसके अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की इस सम्मेलन में आजाद हिंद फोज की स्थापना को विदिवद रूप दिया गया इसी सम्मेलन में विदिवद एक प्रस्ताव की पास किया गया उसमें कहा गया प्रभाव का उप्योग करें रंगोन के पतन से ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल के हाथ पैर फूल गए उसने दतकाल घोशना की कि ब्रिटिश सरकार कॉंग्रिस का सहयोग प्राप्त करने को तयार है वो भारत की राशनेतिक और वैधानिक रुकावटों को दूर करने के लिए सर्स्टेफोर्ट क्रिप्स को भारत फेज रहे हैं सर्स्टेफोर्ट क्रिप्स ब्रिटन में युद्ध कालीन मंत्री मंदल के सदस्य थे उन्हें भारत के शुप्चिंतकों में समझा जाता था और ऐसा विचार था कि भारत की आजादी के प्रती उनकी पूरी सदभावनाय है सर्स्टेफोर्ट क्रिप्स 22 मार्च 1942 को भारत पहुँचे और 20 दिनों तक उन्होंने भारतिये नेताओं से बातचीत की वो समाजवादी थे और भारत के कई बड़े राश्चवादी नेताओं से उनकी दोस्ती थी इसलिए भारत ये जनता को आशा बंधी कि क्रिप्स के आने से समस्याओं के अच्छे समाधान प्राप्त होंगे किन्तो गांधी जी ने क्रिप्स के विचारों, सुझावों पर दूसरी ही प्रतिक्रिया व्यक्त की थी उन्होंने कहा गांधी जी ने क्रिप्स के साथ वारता में भाग लेने से पहलے ही इनकार कर दिया था लेकिन क्रिप्स ने गांधी जी से अपने पूर्व परिचय का इस्तिमाल किया और वार्दा में शामिल होने के लिए उन्हें मना भी लिया क्रिप्स के सुझाव किसी को पसंद नहीं आए उनका कहना था कि राश्ट्री सरकार अलप संख्यकों की रक्षा के लिए ब्रिटिश शासन के वादों के खिलाफ हो सकती है इसलिए ब्रिटिश शासन ये कभी नहीं चाहेगा कि बहु संख्यक दल सत्ता पर अपना संपून प्रभुत्व स्थापित कर ले क्रिप्स ये भी चाहते थे कि नई सरकार में सभी पूर्वादिकार वोई सुराय के पास सुरक्षित रहे जवाहरलाल नहरू ने इन प्रस्तावों को स्वीकार नहीं किया उन्होंने कहा मेरे पुनाने मित्र क्रिप्स शेटान के वकील बन कर आए है और उनकी योजना को लागू करने का मतलब है देश के अंगिनित विभाजनों के संभावना के दरवाजे खोल दिये जा क्रिप्स योजना को मुस्लिम लीग ने भी ये कहकर अस्विकार कर दिया कि इसमें सामप्रदाइक आधार पर देश के विभाजन की मांग नहीं मानी गई गांधी जी ऐसे किसी सुझाव को मानने को तैयार नहीं थे जिसका मतलब ये था कि हिंदोस्तान लडाई में भाग ले फिर चाहे वो प्रस्ताव हिंदोस्तान की राजनीती के लिए कितना ही अनुकूल क्यों ना हो आखिर स्टेफोर्ट क्रिप्स के प्रस्ताव सभी ने नामन्जूर कर दिये और उन्हें असभल होकर वापिस जाना पड़ा मौलाना अजाद ने कॉंग्रिस अध्यक्ष की हैसियत से घूशना की कि ऐसा लगता है कि ब्रिटिश सरकार भारत की ठीक ठीक रक्षा नहीं करना जाती है उसे बस इसी बात का फिक्र है कि सामराज्य कायम रही उधर बरलिन रेडियो से सुभाष चंद्र बोस के प्रसारण जनता में नई चेतना जगा रहे थे भारत ये जनता अब यहीं चाहती थी कि युद्ध में अंग्रेजों की कोई मदद न की जाए सुभाष चंद्र बोस अपने प्रसारणों में कह रहे थे हमें युद्ध की स्तिती से लाव उठा कर देश की स्वाधीनता चल्दी ही प्राप्त करनी चाहिए इस काम में ब्रिटिन के शत्रों से मदद लेना कोई बुरी बात नहीं है इस समय तक गांधी जी के विचारों में भी उग्रता आने लगी थी वो कहने लगे थी कि भारत में ब्रिटिश सामराज्य को तुरंत समाप्त होना चाहिए ब्रिटिश सरकार के वाधों से उनका विश्वास उठ चुका था क्रिप्स मिशन की असभलता से सारे देश में निराशा और क्रोध की लहर दोड़ गई थी जनता भी ये चाहती थी कि अंग्रेजों को भारत से चले जाने के लिए मचबूर किया जाना चाहिए ताकि भारत अपनी समस्याएं स्वयम सुलझा सके और अपनी रक्षा स्वयम कर सके 29 एप्रुल से 2 मई तक इलहाबाद में कॉंग्रेस महासमिती की बैठक हुई इसमें गांधी जी ने तो भाग नहीं लिया पर उनका मसौदा मीरा बहन ने पढ़कर सुनाया था इस बैठक में एक संक्षिप्थ प्रस्ताफ पास किया गया उसमें कहा गया भारत अपनी शक्ति से स्वतंतरता प्राप्त करेगा और उसी तह़ा उसे बनाई भी रखेगा न के बल भारत के हित में बलकि बृटेन की सुरक्षा और विश्वशान्ती तथा स्वतंतरता के लिए ये जरूरी है कि ब्रिटेन भारत पर से अपना कब्जा हटा ले गांधी जी ने दुर्ण निश्चे कर लिया था कि अब वो समय आचुका है जिसकी उन्हें प्रतीक्षा थी वो अब युद्ध का नेत्रित्व करने को तैयार थे जिन लोगों ने उस समय गांधी जी को शांत रहनी का सुझाव दिया उनसे गांधी जी ने स्पष्ट कह दिया यदि मैं आपकी बात माल लूँ तो मुझे अपने अंदर की आवाज को दबा देना होगा मेरी अंतर आत्मा कहती है कि मुझे अकेले ही संसार से लोहा लेना पड़ेगा उनका ये अटूट विश्वास था कि इस बार जो लडाई होगी वो व्यक्तिगत स्तर से नहीं सामोहिक रूप से होगी ये खुली चुनौती थी गांधी जी के इन विचारों को सुनकर सारा संसार आश्चर रिचकित रह गया था तब कॉंगरस कमेटी ने जो प्रस्ताव पारित करके सारे देश में प्रचारित किया वो भी अत्यंत महत्रपोह न था प्रस्ताव में कहा गया था ये कमेटी भारक की स्वाधीनता के अटल अधिकार का समर्थन करने की उद्देश से अहिसात्मक पुराली से और देश्व्यापी पैमाने पर विशार संगर्ष चालू करने की सिल्कृति देती है जिससे देश में गत 22 वर्षों के शांतिकूर संगराम में संचित की गई समस् नहीं सात्मक शक्ति को उप्योग हो सके ये संगराम गानी जी के नित्रत्व में होगा ये कमेटी उनसे प्रस्तावित कारवाईयों में राष्ट का नित्रत्व करने की प्राठना करती है